Hello my dear students, I welcome you all on engineers wallah platform. और चलिए आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस लाइव सेशन को। Fluid mechanics शुरू कर रहे हैं for the civil engineering students as well as mechanical engineering students, specially for the SSC JE examination. Hopefully आप सभी लोग तैयार होंगे। फाइनली नोटिफिकेशन आ चुका है और बच्चों के अंदर जो मुझे एनर्जी दिख रही है that is unbelievable. मतलब जिस एनर्जी के साथ आपने यहाँ पर जो फॉर्म पकड़ा है ना, इसको पकड़े रखना, नेक्स्ट टू मंथ एकदम जी जान लगा दो और बहुत ही बेहतरीन तरीके से तैयारी करो ताकि आप सिलेक्शन ले पाओ। तो आज हम लोग fluid mechanics को शुरू करेंगे। मैं सारी डिटेल्स आपको बता दूंगी। आज से fluid mechanics आपकी शुरू होगी, सात बजे से लेकर दस बजे तक चलने वाली है और ये जो क्लासेस हैं आठ अगस्त तक चलेंगी। मतलब टोटल हमारे पास कितने दिन हैं? आठ दिन हैं। और ये जो आठ दिन है ना बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं क्योंकि यहां पर मैं आपको पूरा कंप्लीट सब्जेक्ट पढ़ाने वाली हूं। ये engineers wallah प्लेटफॉर्म पर स्पेशली यूट्यूब पर पहली बार होने वाला है कि मैं अपना fluid mechanics का सब्जेक्ट पूरा कंप्लीट डिटेल में आप सभी लोगों के साथ शेयर करूंगी। आप आठ दिन मुझे अपनी जिंदगी के दे दो, मैं आपका फेवरेट सब्जेक्ट fluid mechanics बना दूंगी, इस बात की गारंटी है। तो तैयार हो सभी? जल्दी से बता दो, ऑटोग्राफ प्लीज। हम आपका ऑटोग्राफ लेंगे आफ्टर this selection, ठीक है। वेरी गुड इवनिंग। शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बात कर लेती हूँ किस तरीके से हम लोग सब्जेक्ट को कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो आज सिलेबस को जान लेते हैं, थोड़ा इंट्रोडक्टरी पार्ट कवर करेंगे और फ्लूइड प्रॉपर्टी चैप्टर आज हमारा पूरा एकदम डिटेल में खत्म होने वाला है, ठीक है। क्लास की टाइमिंग मेरी तो चेंज नहीं होने वाली, मैं छोटी सी बेसिक डिटेल्स आप लोगों के साथ तुरंत फटाफट शेयर कर देती हूँ। सबसे पहली डिटेल मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ कि क्लास की टाइमिंग आपकी सेवन पी एम से लेकर टेन पी एम तक रहने वाली है। दूसरी पॉइंट क्या शेयर करना चाहती हूँ कि आपका ये सब्जेक्ट मैं एट अगस्त को खत्म करा दूंगी, खत्म करा दूंगी डिटेल में, और आपको हर एक चीज समझ भी आएगी। आपका ये सब्जेक्ट बहुत इजी सब्जेक्ट बनने वाला है। जो आपके अंदर डर है ना, वो पूरा का पूरा डर आपका निकल जाएगा। इस सब्जेक्ट में आप एकदम बेहतरीन तरीके से खेल पाओगे सारे ही exam में, स्पेशली SSC JE तो हमारा रहेगा। इसी के साथ आपको डाउट का भी सपोर्ट मिल जाएगा, नोट्स का भी सपोर्ट मिल जाएगा। आपको नोट्स के लिए पीडब्ल्यू की एप्लीकेशन पर चले जाना है और अगर कोई भी समस्या आती है, कोई भी प्रॉब्लम आती है, कुछ भी डिस्कशन मेरे से करना है, वो आप इस टेलीग्राम ग्रुप पर कर पाओगे। कैपिटल एल रखना, लामिया मैम लिख देना, पी कैपिटल डब्ल्यू कैपिटल। इस टेलीग्राम ग्रुप पर आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी, क्लासेस भी मिल जाएंगी।
और आपको डिस्कशन भी मिल जाएगा। क्लास के बाद आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है, कोई भी डाउट आता है, कोई भी समस्या आती है, यहाँ पर चले आइएगा, आपके सारे डाउट्स, आपकी समस्या सब सॉल्व करा दी जाएगी। ठीक है जी, तो ये कुछ डिटेल्स हैं, इसके अलावा कुछ पूछना है तो पूछ लो। इसका पीडीएफ जो है वो कहाँ पर मिलेगा? पीडब्ल्यू की ऐप पर मिल जाएगा। अगर ऐप पर ना ढूंढ पाना तो मैं यहाँ पर इस पीडीएफ का लिंक भी प्रोवाइड करवा दूंगी, ताकि आप लिंक के थ्रू पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओ। तो पीडब्ल्यू एप्लीकेशन पर आपको इसकी पीडीएफ देखने को मिलने वाली है। ठीक है जी, क्लियर हो गया? नहीं, हाइड्रोलिक मशीन हम बाद में करेंगे, पहले हमारा टारगेट है fluid mechanics को कवर करना, क्योंकि fluid mechanics का अगर आप SSC JE में वेटेज देखोगे, सब कुछ बता देते हैं, ताकि जब क्लास शुरू करें ना एकदम स्मूथ क्लास चलनी चाहिए, कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए मन में। सबसे पहले बात कर लेते हैं mechanical engineering स्टूडेंट्स की। बेटा आपको 22 से लेकर 26 क्वेश्चन तक देखने को मिलेंगे, आपके लिए तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वरदान है ये सब्जेक्ट। ठीक है, अगर मैं बात करूं civil engineering स्टूडेंट्स की, तो civil engineering स्टूडेंट्स में आपको 10 टू 12 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, 10 से 12 नंबर आप मिस नहीं कर सकते। If you want to crack the SSC JE examination, fluid mechanics is mandatory, क्योंकि fluid mechanics से ही हाइड्रोलिक मशीन समझ आएगा, fluid mechanics से ही ओपन चैनल फ्लो समझ आएगा, और आपके Civil के जो इंडिविजुअल सब्जेक्ट हैं उसमें भी fluid mechanics के काफी सारे कंसेप्ट यूज होते हैं, तो आप इसे छोड़ नहीं सकते। ठीक है, तो यहां पर 5 से 7 Civil की क्लासेस आपकी चलेंगी, but fluid mechanics civil mechanical common चलेगी, तो उसका टाइमिंग मैंने 7 बजे से लेकर 10 बजे तक रखा है। इसके अलावा जितने भी Civil के सब्जेक्ट इवनिंग में चलेंगे वो सब 5 बजे से लेकर 7 बजे तक आपके चलने वाले हैं। ठीक है, तो I think मैंने सारी डिटेल आपके साथ शेयर कर दी है, होपफुली। ठीक है, सिलेबस की बात कर लेते हैं। Fluid mechanics का सिलेबस काफी वास्ट है, इसी वजह से बच्चों को डर लगता है। प्रॉपर्टी तक तो चीजें ठीक रहती हैं, मगर काइनेमेटिक्स के बाद से हालात जज्बात सब बदल जाते हैं, तो यहां पर बदलने नहीं देंगे। फ्लूइड प्रॉपर्टी से आज शुरुआत होगी, फिर फ्लूइड स्टैटिक को डिस्कस करेंगे, बॉयंसी एंड फ्लोटेशन में खेलेंगे, फ्लूइड काइनेमेटिक्स के परफेक्शन बनेंगे। ठीक है, एनर्जी एंड एनर्जी इक्वेशन की बात करेंगे, मोमेंटम इक्वेशन के बारे में भी मैं थोड़ा आइडिया आपको देने वाली हूं। फिर लैमिनार फ्लो हो गया, टर्बुलेंट फ्लो हो गया। इससे क्वेश्चन बहुत आसान बनते हैं, बस आपको चीजें समझ लेनी है। फॉर्मूला याद करने की ट्रिक बता दूंगी, उस ट्रिक को अप्लाई करोगे तो सारे फॉर्मूला भी ध्यान रहेंगे और क्वेश्चन भी बन जाएंगे। देन बाउंड्री लेयर कंसेप्ट हो गया, बाउंड्री लेयर कंसेप्ट के बाद ही मैं फ्लो थ्रू पाइप हो गया, मैग्नस इफेक्ट हो गया, टर्मिनल वेलोसिटी हो गई, ठीक है ना, इसी के साथ साथ ड्रैग का पोर्शन हो गया, लिफ्ट का पोर्शन हो गया, ये सब मैं यहीं पर कवर करा दूंगी क्योंकि बाउंड्री लेयर से ही सब कनेक्टेड है। ठीक है जी, उसके बाद नॉच एंड वेयर को भी पढ़ेंगे, क्योंकि नॉच एंड वेयर क्या है पता है, ये टॉपर बनने का एक चैप्टर है, क्योंकि जनरली तो बच्चे नॉच एंड वेयर को छोड़ देते हैं, तो वो एक दो नंबर तो ऐसे ही लूज कर देते हैं। अब टॉपर इसे पढ़ के जाते हैं, तो जो टॉपर्स के एक्स्ट्रा नंबर्स आते हैं ना, वो इन्हीं चैप्टर से आते हैं। डायमेंशनल एंड मॉडल एनालिसिस मैंने यहाँ पर ऐड नहीं करा है क्योंकि आपको सिर्फ नंबर्स याद रखने हैं।
वो मैं लास्ट में आपको ट्रिक देके बता दूंगी, आपको लाइफ टाइम सारे नंबर्स को ध्यान रह जाएंगे, ठीक है। Thank you very much for your love, for your appreciation. अभी हम सेशन को शुरू करते हैं, ठीक है। डीडीए, JE, वेई कुछ भी, मैं कभी भी एग्जाम ओरिएंटेड नहीं पढ़ाती, एक सिंगल लेक्चर दूंगी फ्लूइड प्रॉपर्टी का, सारे क्वेश्चंस बनेंगे, ठीक है। बस इस तरीके से आपको पढ़ना है। अगर मैं एप्लीकेशन पार्ट की बात करूं कि मैम क्यों ऐप, क्यों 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 fluid mechanics पढ़ना जरूरी है, मैं नहीं पढ़ूंगा जाओ, ठीक है, मैं नहीं पढ़ूंगा जाओ, fluid mechanics क्यों पढ़ना जरूरी है, आप पहले ये बताओ मुझे। तो याद रखो पूरी दुनिया में हर जगह फ्लूइड है। इवन हमारी बॉडीज को ऑब्जर्व करोगे, जो ब्लड सर्कुलेट हो रहा है वो भी क्या है, फ्लूइड है। अगर मैं यहां पर खड़ी हूं ना, मेरे चारों ओर क्या है, फ्लूइड है। एयरप्लेन उड़ रहा है तो वो एयर के अगेंस्ट उड़ रहा है, फ्लूइड है। शिप अगर चल रही है तो पानी के ऊपर चल रही है, फ्लूइड है। सबमरीन अगर पानी के, समुद्र के अंदर जा रही है, फ्लूइड है। आप कोई स्ट्रक्चर बना रहे हो, कोई ब्रिज बना रहे हो, कोई बिल्डिंग बना रहे हो, उसको भी एयर के रेजिस्टेंस का सामना करना है, फ्लूइड है, ठीक है। तो चाहे आप नेचुरल फ्लोज की बात कर लो, आपको डैम्स बनाने हैं या आपको कोई भी कंस्ट्रक्शन का काम करना है, या तो आपको किसी नदी या किसी समुद्र या फिर एयर के फ्लो से सामना करना है। फ्लूइड की इंपॉर्टेंस आपको समझ आ गई कि fluid mechanics पढ़ना क्यों जरूरी है। इसी के साथ शिप की बात हो गई, fluid mechanics है, एयरक्राफ्ट हो गया, स्पेसक्राफ्ट हो गया, कार्स। जब भी कभी बेटा कार की डिजाइनिंग होती है ना, तो एयर को ध्यान में रख के होती है कि हम ज्यादा से ज्यादा स्पीड मेंटेन कर पाएं। कैसे ज्यादा से ज्यादा स्पीड मेंटेन कर पाएंगे? जब हम एयर का सामना कर पाएंगे, जब हम इस ड्रैग फोर्स को कम कर पाएंगे, जब हम प्रेशर फोर्स को कम कर पाएंगे। स्टेबिलिटी भी यहां पर हमें देखनी पड़ेगी कि हमारी जो भी व्हीकल है वो जमीन से चिपकी हुई चले, ऐसा ना हो कि आप चला रहे हो, सामने से एयर आई, उसने पूरी जो गाड़ी है उसको हवा में ले गई, ठीक है। ऐसे बहुत सारे इंसिडेंट्स आपने सुने होंगे, चलती हुई गाड़ी हवा में चली जाती है because of drag, because of lift, because of fluid. ये सारे रीजंस हैं fluid mechanics पढ़ने के। इसके अलावा अगर आप पावर प्लांट में देखोगे, यहाँ पर भी फ्लूइड है। ह्यूमन बॉडीज में देखोगे, यहाँ पर भी फ्लूइड है। इवन फ्लूइड की मदद से हम बहुत सारी पावर भी जनरेट करते हैं, बहुत सारी पावर जनरेट करते हैं हम fluid mechanics की मदद से। चाहे आप वाटर पावर की बात करो, चाहे आप विंड टरबाइंस की बात करो, यहां पर भी तो फ्लूइड की मदद से ही पावर डेवलप हो रही है, है कि नहीं है? समझ आया कि नहीं आया? तो यहां पर ये हो गया। इसी के साथ आप देखते होगे एचपीसीएल हो गया, ओएनजीसी हो गया, ठीक है ना। यहाँ पाइप की लाइंस, पाइपलाइंस बिछाई जाती हैं, ऑयल की, गैस की पाइपलाइंस बिछाई जाती हैं। तो ये सारा क्या है, फ्लूइड है। किसी पाइप में अगर फ्लूइड फ्लो हो रहा है तो उसके अंदर प्रेशर होगा, तो आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि अगर आप फ्लूइड को फ्लो करा रहे हो कितना प्रेशर डेवलप होगा, वेलोसिटी प्रोफाइल क्या होगी, कितनी स्ट्रेसेस डेवलप होंगी, उसके हिसाब से आप पाइप लगाओगे, उसके हिसाब से आप डिजाइनिंग करने वाले हो। Everywhere fluid is everywhere and the mechanics of fluid is mandatory for the engineer. Mechanics जो है फ्लूइड की वो किसी भी इंजीनियर के लिए मैंडेटरी है, उसको समझना ही पड़ेगा।
ठीक है जी, आगे चलते हैं। आपको रीजन समझ आ गया कि हम क्यों fluid mechanics पढ़ने वाले हैं। ठीक है, अब बात करते हैं सबसे पहले मैटर की। फ्लूइड तो गया साइड में, पहले मैटर समझ लो। मैटर क्या होता है? वो सारी दुनिया की चीजें जिसके पास खुद का मास है और जो कुछ ना कुछ वॉल्यूम ऑक्यूपाई करते हैं, सब मैटर है। मैम ये क्या कह दिया, ये क्या कह दिया, मतलब मैटर क्या हो गया फिर? मतलब क्या मैम ये पेन मैटर हो गया? हाँ जी, इसका अपना मास है, है भाई। ये क्या वॉल्यूम ऑक्यूपाई कर रहा है? हाँ, यहां पर अगर ये पेन है तो यहां के आसपास की एयर इसने हटा के अपने आप को एडजस्ट करा है। क्या ये प्रेजेंटर एक मैटर है? बिल्कुल। मैम क्या हम लोग भी सब मैटर हैं? जी हाँ, हम लोग भी मैटर हैं, हम लोगों का भी मास है, हम लोग भी वॉल्यूम ऑक्यूपाई करते हैं। ये पानी की बॉटल क्या मैटर है? बिल्कुल, ये प्लास्टिक की बॉटल भी मैटर है, इसके अंदर रहने वाला फ्लूइड भी मैटर है। मैम क्या ये सिर्फ लिक्विड लिक्विड मैटर है? इसके अंदर जो गैस ऊपर भरी है, क्योंकि पानी की बॉटल पूरी तो भरी नहीं है, थोड़ी भरी है, थोड़ी खाली है, तो खाली जगह पर कौन है? एयर है। तो हमेशा ध्यान रखो, खाली जगह पर अगर आप देखोगे तो हमेशा आपको एयर देखने को मिलेगी। एयर भी क्या है? मैटर है। लिक्विड्स भी क्या है? मैटर है। सॉलिड भी क्या है? मैटर है। दुनिया की वो सारी चीजें, anything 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 that has mass, that has mass, that has mass and occupy space, बहुत ही बढ़िया, एंड ऑक्यूपाई स्पेस, इसको क्या बोलेंगे? मैटर बोलेंगे। वो दुनिया की सारी चीजें जिसके पास मास है, जो वॉल्यूम को ऑक्यूपाई करता है, वो हमारा मैटर कहलाता है। ठीक है, लड़ाई झगड़ा भी मैटर है, सही बात है, लड़ाई झगड़ा में दो लोग इन्वॉल्व होंगे तो मैटर के बीच में ही लड़ाई झगड़ा हो रहा होता है। ठीक है, अब जैसे कि मैटर का अगर आप बेसिक क्लासिफिकेशन देखोगे तो हम बोल सकते हैं सॉलिड और दूसरा बोल सकते हैं फ्लूइड। अगर आप मैटर को इन जनरल क्लासिफाई करो तो सॉलिड में और फ्लूइड में आप इसे आसानी से क्लासिफाई कर सकते हो। ठीक है, we can classify matter in two part, solid as well as fluid. तो सॉलिड क्या है? कुछ कुछ भी कुछ भी चीज जो सॉलिड के फॉर्म में है वो आपका सॉलिड कहलाएगा। फ्लूइड के दो एग्जांपल्स आप लिख सकते हो। पहला आपका होता है लिक्विड्स, लिक्विड्स को भी हम क्या बोलते हैं? फ्लूइड्स बोलते हैं। और इसी के साथ साथ गैसेस को भी हम बेटा क्या बोलते हैं? फ्लूइड्स बोलते हैं। तो लिक्विड्स और गैसेस को फ्लूइड्स बोलते हैं। और फ्लूइड की स्टडी, फ्लूइड के फ्लो की स्टडी, फ्लूइड पे लगने वाले फोर्सेस की स्टडी, फ्लूइड की प्रॉपर्टी की स्टडी क्या कहलाती है? Fluid mechanics. क्या कहलाती है? Fluid mechanics. तो मैम सॉलिड की स्टडी क्या कहलाएगी? देखो, अगर आप सॉलिड को ऑब्जर्व करोगे तो सॉलिड दो तरीके के आपको देखने को मिलेंगे। एक तो आपका होता है रिजिड सॉलिड और दूसरा आपका क्या होता है? डिफॉर्मेबल सॉलिड। पहला आपका रिजिड सॉलिड, दूसरा आपका डिफॉर्मेबल सॉलिड। ठीक है, तो रिजिड सॉलिड की अगर हम बात करें तो इंजीनियरिंग मैकेनिक्स, अगर आप इंजीनियरिंग मैकेनिक्स सब्जेक्ट को देखोगे तो वहां पर हम कभी भी डिफॉर्मेशन की बात नहीं करते हैं।
कि बॉडी की लेंथ चेंज हो गई, बॉडी का डाया चेंज हो गया, ना, कभी भी इसकी बात नहीं करेंगे। हमेशा किसकी बात करेंगे? बॉडी पर कितना फोर्स हमने अप्लाई करा, उसने कितना डिस्प्लेसमेंट करा, उसके पास कितना मोमेंटम है, उसके पास कितनी एनर्जी है, उसने कितना इंपैक्ट फोर्स डेवलप करा। बात समझ आ रही है? तो हमेशा ध्यान रखो, सॉलिड में जब भी कभी हम रिजिड सॉलिड की बात करेंगे तो एक सब्जेक्ट निकल के आता है इंजीनियरिंग मैकेनिक्स, ठीक है। और सॉलिड में जब भी कभी हम डिफॉर्मेबल सॉलिड की बात करेंगे, जैसे कि ये सॉलिड है, फोर्स लगाया लेंथ चेंज हो गई, यहां पर फोर्स लगाया बेंड हो गया, तो यहां पर क्या चल रहा है? डिफॉर्मेशन चल रहा है, इलोंगेशन चल रहा है, बेंडिंग चल रही है, कंप्रेशन चल रहा है। अगर डिफॉर्मेबल सॉलिड है तो उसका एक सब्जेक्ट बन के आता है हमारे सामने स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल। तो यहां पर आपको साइंस का पूरा क्लासिफिकेशन एकदम बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा। पहला क्लासिफिकेशन क्या है? फ्लूइड का, और फ्लूइड की स्टडी को fluid mechanics बोलेंगे। दूसरा क्लासिफिकेशन है सॉलिड्स का। सॉलिड में दो तरीके के सॉलिड होते हैं, as well as like rigid solid as well as आपका डिफॉर्मेबल सॉलिड। रिजिड सॉलिड की study engineering mechanics and deformable solid की स्टडी स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल। आया समझ में? जल्दी से बताइए, जल्दी से मुझे यहां पर बताइए, ठीक है। ये तो बेसिक चीजें हो गई। इसके बाद आपको अलग स्टेट्स भी देखने को मिलेंगी, जैसे एक बच्चा लिख रहा है प्लाज्मा, ठीक है, this is the another state of the कह सकते हैं मैटर। वो हम यहाँ पर डिस्कस नहीं करते हैं because it's it's not a normal state. हम नॉर्मल स्टेट्स में या तो सॉलिड की बात करेंगे या तो फिर फ्लूइड्स की बात करेंगे, ठीक है जी। तो ये चीज आपको यहाँ पर समझ में आ गई होगी। अगर आप सॉलिड को ऑब्जर्व करोगे ना, सॉलिड का एक बहुत ही प्यारा सा नेचर है। हम स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम बनाते हैं, बहुत ही प्यारा सा नेचर है सॉलिड का कि सॉलिड अपनी ओरिजिनल पोजीशन पर जाने की कोशिश करता है। जैसे कि जैसे कि यहां पर मान लो हमारे पास कोई बॉडी है, ठीक है, हमारे पास कोई बढ़िया सी बॉडी है इस तरीके से, इस पे हमने अपन लोगों ने क्या करा, एक फोर्स अप्लाई करा, छोटा सा फोर्स अप्लाई करा, मान लो एफ फोर्स अप्लाई करा, ठीक है। तो क्या आप यहां पर बहुत ही नेग्लिजिबल फोर्स लगाओगे तो क्या सॉलिड डिफॉर्म हो जाएगा? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी डिफॉर्म नहीं होगा। आपको क्या करना पड़ेगा, इसको इनफ अमाउंट ऑफ लोडिंग देनी पड़ेगी। जब तक आप इसको इनफ अमाउंट ऑफ लोडिंग नहीं दोगे ये डिफॉर्म नहीं करने वाला। तो सॉलिड की दो खास बात है, एक तो आपको यहां पर इनफ अमाउंट ऑफ लोडिंग करनी पड़ेगी, इनफ अमाउंट ऑफ लोडिंग करनी पड़ेगी। अगर आप थोड़ी बहुत लोडिंग करोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ये मेरे पास एक पेन है, इस पेन पर मैं लोड लगाऊं, भाई डिफॉर्म नहीं हुआ, लेंथ चेंज नहीं हुई, मैं फोर्स लगा रही हूं, डिफॉर्म नहीं हो रहा है। ये क्या है? ये क्या है? सॉलिड है। थोड़े बहुत फोर्स से चेंज नहीं होगी इसकी डायमेंशन, आपको इनफ अमाउंट ऑफ लोडिंग करनी पड़ेगी। दूसरी चीज क्या है, मान लो आपने यहां पर इनफ अमाउंट ऑफ लोडिंग कर दी तो ये डिफॉर्म हो जाएगा, बॉडी कुछ इधर की तरफ आपकी क्या होगी, बॉडी कुछ इधर की तरफ बेटा मूव कर जाएगी इस एफ फोर्स की वजह से, होगा कि नहीं होगा? बॉडी इधर की तरफ मूव कर जाएगी।
मगर जैसे ही आप फोर्स हटाओगे, मान लो आपने इलास्टिक पॉइंट तक लोडिंग करी थी, इलास्टिक पॉइंट तक लोडिंग करी थी, जैसे ही फोर्स हटाया गेट बैक होगा, ओरिजिनल पोजीशन को बॉडी रीगेन करेगी, वापस से अपनी इनिशियल अवस्था में जाएगी जो उसकी पहले की अवस्था थी। पहले ये स्क्वायर शेप का दिख रहा था, it will try to regain its original position. मैंने क्या बोला, after removal of the loading it will try to regain its original position. Simple कह सकते हैं it will try to regain, it will try to regain its original position, regain its original position. जबकि फ्लूइड ऐसा नहीं करता है, फ्लूइड ऐसा नहीं करता है। फ्लूइड को आप डिफॉर्म करोगे, इसको याद भी नहीं रहेगा ये पहले के शेप का था। दिखाऊं लाइव एग्जांपल दिखाऊं, अभी ये फ्लूइड किसमें है, बॉटल में है। मैं पी गई, मैं पी गई। अब क्या इसको याद है कि मैं पहले बॉटल की शेप की थी तो मेरे अंदर जाके ये बॉटल के शेप का ही बना रहेगा? नहीं बना रहेगा ना, ये डिफॉर्म हो गया। अब ये डिफॉर्म हो गया तो अपनी ओरिजिनल अवस्था में भी वापस आने की बिल्कुल भी कोशिश नहीं करेगा। थोड़ा सा भी फोर्स लगाएँगे तो फ्लूइड में डिफॉर्मेशन देखने को मिलेगा, थोड़ा भी फोर्स लगाएँगे फ्लूइड में डिफॉर्मेशन देखने को मिलेगा। सॉलिड में मैंने फोर्स लगाया था तो डिफॉर्मेशन देखने को नहीं मिला था, फ्लूइड में मैंने फोर्स लगाया थोड़ा सा डिफॉर्मेशन देखने को मिला। कुल मिला के मतलब क्या है, <laughs> कुल मिला के मतलब क्या है कि fluid does not even try to regain its original position. सीधी बात, <laughs> सीधी बात, fluid does not even try to regain its original position, अपनी पोजीशन पर वापस आएँगे ही नहीं। दूसरी बात क्या है, नेग्लिजिबल अमाउंट ऑफ लोडिंग से भी बहुत ही इमोशनल है, सॉफ्ट हार्टेड है, ठीक है, थोड़ा सा भी लोड लगाओगे तो डिस्टर्ब हो जाएँगे, ठीक है। तो यहाँ पर याद रखो, दो चीजें याद रखो, negligible, negligible amount of loading भी काम करती है, अमाउंट ऑफ लोडिंग भी यहां पर काम कर जाती है, कोई दिक्कत नहीं है। And does not even, does not even try to regain its original position, does not even try to regain its original position. बात एकदम बढ़िया तरीके से समझ आ जानी चाहिए। आठ दिन चाहिए, आठ दिन में एफएम ना आए डिसलाइक करके चले जाना, कोई दिक्कत नहीं है, बट ठीक है, मगर उससे पहले आठ दिन अच्छे से देखना है। तो मैटर समझ आ गया, सॉलिड है, फ्लूइड है, फ्लूइड को हमें आज डिस्कस करना है। आगे बढ़ते हैं, सॉलिड क्या है? सॉलिड एक ऐसा सब्सटेंस है जिसके पास फाइनाइट डिफॉर्मेशन देखने को मिलेगा, फाइनाइट डिफॉर्मेशन, जबकि यहां पर आपको क्या देखने को मिल रहा है? इनफाइनाइट डिफॉर्मेशन। यहां पर क्या मिलेगा? इनफाइनाइट डिफॉर्मेशन, इनफाइनाइट डिफॉर्मेशन मतलब क्या है, आप फोर्स लगाओगे भर भर के डिफॉर्मेशन देगा, जबकि यहां पर क्या है, जैसा लोड वैसा डिफॉर्मेशन। थोड़ा लोड लगाया, इलास्टिक पॉइंट तक लगाया तो थोड़ा डिफॉर्मेशन मिला, और लोड बढ़ाते चले जाओगे और डिफॉर्म होता जाएगा। आगे जाके अगर ये डक्टाइल मटेरियल होगा तो कप एंड कोन अरेंजमेंट में टूट जाएगा। एल्युमिनियम का वायर ले लीजिए, सबके घर में है, सब लोग बिजली बिजली का काम करते रहते हैं, उस पर फोर्स लगाइए, उसके लेंथ को आप बढ़ा सकते हो बहुत ही आसानी से। तो याद रखियो यहां पर आपको फाइनाइट डिफॉर्मेशन मिलेगा, ठीक है जी, फाइनाइट डिफॉर्मेशन। तो ये कुछ चीजें हैं जो आपकी टिप पर होनी चाहिए, फ्लूइड और सॉलिड के बीच में बिल्कुल क्लैरिटी आपकी बनी रहनी चाहिए, ठीक है। तो यहां पर मैंने क्या लिखा, फाइनाइट डिफॉर्मेशन देंगे जब हम उस पर शेयर फोर्स लगाएंगे और अपनी ओरिजिनल अवस्था को रीगेन करने की कोशिश करेंगे। कब? जब हम लोड हटा देंगे, after removal of the load, ठीक है। डायग्राम क्या बनाया भाई देख लो, ये था डब्बा, फोर्स लगाया तो क्या हो गया, अब्बा डब्बा जब्बा हो गया, ठीक है। फोर्स लगाया तो क्या हो गया, याद रखना अब्बा डब्बा जब्बा हो गया, ठीक है। डिफॉर्म कर जाएगा, बहुत ही बेहतरीन डिफॉर्म कर जाएगा, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हो आपको शेयर डिफॉर्मेशन देखने को मिल गया है, ठीक है। वेरी गुड इवनिंग, चलो बहुत ही बढ़िया। <laughs> फ्लूइड का हाथ हमारी तरह है ना, जैसे हम लोग हैं छोटी छोटी बातों पिघल जाते हैं, ऐसे ही फ्लूइड है बेचारा, ठीक है, बहुत ही सॉफ्ट हार्टेड है। Fluid are the substance, fluid कैसे सब्सटेंस है, that deform continuously under the action of shear force, no matter how small it is. फर्क नहीं पड़ता आपने उसको कितना दर्द दिया, थोड़ा भी दर्द दोगे तो दिल टूट जाएगा, ठीक है। तो याद रखियो फ्लूइड एक ऐसा सब्सटेंस है जो कंटिन्यूअसली डिफॉर्म करता है जब आप उस पर शीयर स्ट्रेस लगाते हो। याद रखियो फ्लूइड के डिफॉर्मेशन के लिए शेयर स्ट्रेस चलेगी, शेयर स्ट्रेस लगाओगे तभी वो डिफॉर्म होगा। अगर ये कंटेनर में पानी है, अगर ये कंटेनर में पानी है, मैं यहां पर पिस्टन लगा के इस पे कंप्रेशन लगाऊं तो ये कंप्रेस हो जाएगा। अगर कंप्रेसिबल फ्लूइड हुआ तो, गैसेस होंगी तो कंप्रेस हो जाएगा। लिक्विड्स को जनरली इनकम्प्रेसिबल मान लेते हैं, लिक्विड का वॉल्यूम चेंज नहीं होता है। क्या मैं ऐसा कर सकती हूं कि यहां पर एक धागा बांधूं या कोई डोरी बांधूं और पानी को ऐसे एकदम खींच के टेंसाइल फोर्स लगा के बाहर निकाल लूं? क्या ऐसा पॉसिबल है? नहीं है। ऐसा कभी देखा है क्या कि आपने एक डोरी बनाई, अंदर डाला पानी के, बाहर खींचा, पानी बाहर निकलता आ रहा है, टेंसाइल फोर्स पर काम कर रहा है? नो, आप फ्लूइड पर टेंसाइल फोर्सेस अप्लाई नहीं कर सकते। कंप्रेशन करोगे तो कंप्रेशन होगा, इसके अलावा शीयर फोर्स लगाना पड़ेगा। अब समझ ही नहीं आता है ये शीयर फोर्स है क्या। देखो क्रॉस सेक्शन के अलोंग लगने वाला फोर्स जो होता है वो आपका शीयर फोर्स कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल मान लो ये कोई बॉडी है, ठीक है, फोन का प्रचार नहीं कर रही हूँ <laughs> फोन का प्रचार नहीं कर रही हूँ। मान लो ये कोई बॉडी है और ये इसकी सरफेस है, सभी लोगों को दिख रही है, देख लो ये इसकी सरफेस है, मैं बहुत गरीब हूँ <laughs> ठीक है, ये एक सरफेस है और ये फोर्स है। अगर आपने इस पे इधर की डायरेक्शन में फोर्स लगाया तो टेंसाइल फोर्स है, क्रॉस सेक्शन के परपेंडिकुलर डायरेक्शन। खींच रहे हो तो टेंसाइल है, दबा रहे हो, ऐसे दबा रहे हो कंप्रेसिव है, मगर क्रॉस सेक्शन के अलोंग अगर फोर्स लगा दो, क्रॉस सेक्शन के अलोंग अगर फोर्स लगा दो तो शियर फोर्स कहलाता है। ठीक है, घर में सब्जी काटते हो शियर फोर्स लगाते हो, कैंची से पेपर काटते हो शियर फोर्स लगाते हो। यहां पर मैं ऐसे along the direction, along the cross section force लगा रही हूं, शियर फोर्स लगा रही हूं। जब भी कोई शिप, जब भी कोई शिप पानी की सतह पर चलती है तो वो क्या लगाती है, शियर फोर्स लगाती है। ठीक है, तो कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, shear force, tensile force, compressive force कौन से फोर्सेस होते हैं। ठीक है, आगे बात समझ में क्लियर हो गया। अब आगे देखो, liquids and gases are the example of fluids. जैसे कि अभी मैंने दिखाया था, पानी पिया, फ्लूइड भूल गया कि वो पहले बॉटल की शेप का था, अब किसकी शेप का हो गया है, इंटेस्टाइन की शेप का हो गया है। ठीक है, तो याद रखो फ्लूइड्स को हम लोग क्या बोलते हैं, fluids are called as zero memory substance. Fluids are called as zero memory substance, called as zero memory substance. क्यों? क्योंकि भाई इसको याद ही नहीं रहता है, एकदम गजनी हो रखा है, जीरो मेमोरी सब्सटेंस एकदम गजनी हो रखा है। ठीक है, एकदम गजनी हो रखा है, कुछ याद ही नहीं रहता है, सब भूल जाता है। पी लिया तो इंटेस्टाइन शेप का हो गया, अभी यहां से मैं नीचे गिरा देती तो जमीन के शेप का हो जाता। इसको कछु याद नहीं रहता है, बहुत ही सुखद जिंदगी जी रहा है, कुछ याद नहीं रहता तो कुछ टेंशन भी नहीं होती। ठीक है, तो सॉलिड समझ आ गया, फ्लूइड समझ आ गया। अब फ्लूइड का मैंने क्या बताया, दो एग्जाम्पल हैं, एक आपका लिक्विड है, दूसरा आपका गैसेस है। दोनों में क्या डिफरेंस है, चलो अच्छे से समझते हैं। ठीक है <laughs> इधर सुनो, दोनों में क्या डिफरेंस है इसको समझने की कोशिश करते हैं। लिक्विड्स के पास फ्री सरफेस होती है, जैसे कि, जैसे कि आओ बनाए पानी, आओ बनाए पानी। ठीक है, देखो भाई लिक्विड के पास क्या है, फ्री सरफेस है। क्या आप इस बॉटल से पानी निकाल के क्या आप देख पा रहे हो ये पानी कहाँ तक भरा है? क्या आप देख पा रहे हो ये पानी कहाँ तक भरा है? हाँ मैम देख पा रहे हैं, हाँ मैम देख पा रहे हैं, पानी यहाँ से लेकर यहाँ तक भरा हुआ है। तो इसका मतलब है इसके पास फ्री सरफेस है, है कि नहीं? इसके पास फ्री सरफेस है। तो याद रखो लिक्विड्स हैव फ्री सरफेस। बहुत ही सिंपल सी बात है, बहुत ही सिंपल सी बात है, लिक्विड्स हैव फ्री सरफेस।
Liquids have free surface. क्या गैसेस के पास फ्री सरफेस है? क्या गैसेस के पास फ्री सरफेस है? बिल्कुल भी नहीं है। जब मैंने पानी नहीं भरा था तो इस ग्लास में गैस ही थी, ठीक है, मगर वो आपको दिख नहीं रही थी कितनी भरी है और कितनी खाली है। तो हमेशा ध्यान रखियो, gases does not have free surface, gases के पास फ्री सरफेस नहीं होती है, does not have free surface. ये क्या करते हैं, इनको कंटेनर में डालो फैल जाते हैं। वही चीज है ना, थोड़ा भी सपोर्ट दे दो एकदम फैल जाएंगे, थोड़ी भी गैस के पार्टिकल डाल दो एकदम फैल जाएंगे, पूरा सिलेंडर ही, पूरा सिलेंडर ही ऑक्यूपाई कर लेंगे। जबकि लिक्विड ऐसा नहीं है, बहुत सभ्य लिक्विड है। लिक्विड ऐसा नहीं है, जितना भरोगे उतना ही रहेगा, उतना ही रहेगा, ज्यादा जगह देख के फैल नहीं जाएगा, ठीक है ना, ज्यादा जगह देख के फैल नहीं जाएगा। तो अगर आपने इसको स्मॉल हाइट एच तक भरा है ना, तो ये स्मॉल हाइट एच तक ही रहेगा। ये क्या होगी, कंटेनर की हाइट हो जाएगी। लेट अस कंसिडर ये कैपिटल एच है, ये स्मॉल एच है। जरा इसको देखियो, जरा इसको देखियो, फैल गया। थोड़ी भी जगह, थोड़ा सा भी इनको छूट दे दो, तुरंत निकल लेते हैं। पूरा कंटेनर का कंसीडर कर लेते हैं। ये डायमीटर ऑफ द कंटेनर हो गया, ये डायमीटर ऑफ द कंटेनर हो गया। <laughs> ठीक है, समझ आ गया? ठीक है, चलो बना के डाल देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अभी यहां पर फोकस कर लो। अगर मैं यहां पर कंटेनर के वॉल्यूम की बात करूं तो फॉर्मूला आएगा pi by four D square capital H. ये पूरा वॉल्यूम है कंटेनर का। मगर क्या लिक्विड का वॉल्यूम भी उतना ही होगा? ना जी, लिक्विड का वॉल्यूम होगा pi by four D square, कितनी हाइट तक भरा है? एच तक। ठीक है, इसी तरीके से इसको देखिए जरा, यहां पर चाहे कंटेनर की बात कर लो चाहे गैस के वॉल्यूम की बात कर लो, एक ही बात पता चलेगी कि ma'am pi by four D square, pi by four D square capital H है। इसका मतलब बताऊं क्या है? इसका मतलब है कि लिक्विड का अपना साइज होता है। क्या बोला मैंने? लिक्विड का अपना साइज होता है, मगर गैसेस का अपना साइज भी नहीं होता है। ये किसके साइज को ऑक्यूपाई करते हैं? कंटेनर के साइज को। तो हमेशा ध्यान रखो, एक दूसरी पॉइंट पता चला, liquids have size, liquids have size, liquids के पास अपना साइज होगा, होगा। Gases, gases don't have size, don't have size, इनके पास अपना खुद का कोई भी साइज नहीं होता है। अगर मैं शेप की बात करूं ना, शेप तो दोनों के पास ही नहीं है, ठीक है। अब मैंने बॉटल में पानी रखा, फिर ग्लास में पानी रखा, फिर अपनी इंटेस्टाइन में पानी रखा, गैसेस का भी सेम ही हाल है, कहीं पर भी रख दो, जैसा शेप आप उसको प्रोवाइड करोगे उसी शेप को वो ऑक्यूपाई कर लेगा। तो याद रखियो, शेप दोनों के पास ही नहीं है। इस मामले में दोनों ही गरीब हैं, दोनों के पास ही शेप नहीं है, नो शेप। और यहां पर भी लिख दियो नो शेप। बताओ चमका के नहीं चमका, बताओ भाई, चमक गया यहां तक?
ठीक है, यहाँ तक चमक गया, यहाँ तक चमक गया, चमक गया, जल्दी बताओ फिर। ये डायामीटर हो गया pi by D square, capital H pi by four. एक बच्चा बहुत परेशान था, कह रहा था ये स्मॉल एच कैसे हो गया कैपिटल लेने के बाद। ठीक है, पीडीएफ ऐप पर मिल जाएगा पीडब्ल्यू की, और बाकी टेलीग्राम ग्रुप से आप डिस्कस कर सकते हो मेरे साथ सारी की सारी चीजें। ठीक है, आगे चलते हैं और अब बात करते हैं सॉलिड की। तो मैंने आपको बताया दो तरह के सॉलिड होंगे, एक हमारे होंगे रिजिड सॉलिड, ये एक हाइपोथेटिकल कंसेप्ट है, एक्चुअली में ऐसा सॉलिड कहीं होता नहीं है जिसमें आप फोर्सेस लगा दो और वो डिफॉर्म ना हो। ठीक है, तो मान लो दो मॉलिक्यूल्स हैं, एक अल्फा है और एक बीटा है, दोनों के बीच में क्या है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स है, दोनों के बीच में क्या है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस से बंधे हैं। आपने फोर्स लगाया, दोनों बोले कि नहीं जाएँगे एक दूसरे को छोड़ के, जहाँ हैं वहीं रहेंगे, पूरी दुनिया एक तरफ, इन दोनों का बॉन्ड एक तरफ, पूरी दुनिया एक तरफ, इन दोनों का बॉन्ड एक तरफ, चाहे कुछ कर लो, आंधी ले आओ, तूफान ले आओ, इनफाइनाइट फोर्सेस लगाओ, कोनो फर्क नहीं पड़ेगा। रिजिड सॉलिड, आई बात समझ में? रिजिड सॉलिड। अब यहां पर देख लियो जरा, यहां पर देख लियो, कच्चा वाला बॉन्ड, कच्चा वाला बॉन्ड, ठीक है, कच्चा वाला बॉन्ड, फोर्स लगाया हमने, यहां पर फोर्स लगाया हमने, दो मॉलिक्यूल्स हैं, एक अल्फा भाई साहब हैं, एक बीटा भाई साहब हैं, दोनों के बीच में क्या है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से दोनों बंधे हैं। आपने फोर्स लगाया, क्या करें बेचारे, बहक गए, डर गए फोर्स से। ठीक है, तो एफ फोर्स जैसे ही लगाया तो अल्फा कहीं यहां पहुंच गए, बीटा कहीं यहां पहुंच गए, इन दोनों की डिस्टेंस जो है वो चेंज हो गई। अब टेंसाइल फोर्सेस लगाओगे तो बेटा डिस्टेंसेस बढ़ जाएंगी, कॉम्प्रेसिव फोर्सेस लगाओगे डिस्टेंसेस घट जाएंगी, बेंडिंग भी कर सकते हैं, दोनों साइड पर कपल लगा दो तब भी ये डिफॉर्म हो जाएगा, पूरा सेक्शन जो है वो आपका बेंड हो जाने वाला है। ठीक है, <laughs> हाँ, कच्चा वाला प्यार यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो रिजिड क्या है, एकदम पक्का वाला मामला है, और डिफॉर्मेबल क्या है, कच्चा वाला। आपका क्या चल रहा है, पक्का वाला या कच्चा वाला, जरा बताना मुझे। ठीक है, आगे चलते हैं, अब बात करते हैं फ्लूइड्स की। मैटर समझ आ गए, क्लासिफिकेशन समझ आ गया, ठीक है, मैटर समझ आ गया, क्लासिफिकेशन समझ आ गया। अब बात करते हैं फ्लूइड की। फ्लूइड क्या है? फ्लूइड एक ऐसा सब्सटेंस है जो कंटिन्यूअसली डिफॉर्म करता है। फ्लूइड एक ऐसा सब्सटेंस है जो कंटिन्यूअसली डिफॉर्म करता है। ध्यान से सुनते जाना मेरी बात, ऐसा नोट्स दूंगी जो 10 मिनट में रिवाइज भी हो जाएगा। कंटिन्यूअसली डिफॉर्म करता है, ठीक है, किसके एक्शन में? Under the action of shear force, under the under the action of shear force. अगर आप इस पे shear force लगाओगे, एक्शन ऑफ shear force, ठीक है, शीयर फोर्स। अब यहां पर एक चीज ये भी ध्यान रखो, no matter how small it is, कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, no matter how small it is, ठीक है जी, फर्क नहीं पड़ता कि ये कितना छोटा है, नेग्लिजिबल अमाउंट ऑफ लोडिंग से भी फ्लूइड जो है वो डिफॉर्म कर जाता है। फिर मैंने क्या बताया, फ्लूइड क्या है, जीरो मेमोरी सब्सटेंस है। देखो बस इतना ही ध्यान रखना, जो तीन चार लाइनें लिख के दे रही हूँ। फ्लूइड्स क्या है, जीरो मेमोरी सब्सटेंस आपके कहलाते हैं। इसी के साथ फ्लूइड का एग्जाम्पल क्या देख लिया, लिक्विड्स हो गए मैम एंड गैसेस हो गई, लिक्विड्स हो गए मैम एंड गैसेस हो गई। प्लाज्मा वगैरह की बात ना करियो, वो एक स्पेशल दूसरा फेज आपको देखने को मिलता है, वो यहाँ पर अपन लोग डिस्कस नहीं करेंगे, तो क्यूरियोसिटी को कंट्रोल करा जाए, ठीक है। तो ये लिक्विड्स हो गए। अब देखो जरा एक चीज समझो, मान लो अपन लोग फ्लूइड को देख रहे हैं कि फ्लूइड किस तरीके से फ्लो करता है, ठीक है। तो यहां पर हमने क्या करे, फ्लूइड के पार्टिकल्स ले लिए। इनिशियली कंसीडर कर लेते हैं कि फ्लूइड के जो पार्टिकल्स हैं वो किसी वेलोसिटी से चले हैं, किसी समान वेलोसिटी से चले हैं। लेट अस कंसीडर ये वेलोसिटी क्या है, you infinity है। कुछ भी ले लो, वी ले लो, एक्स ले लो, जो भी मन करे वो ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। आपने क्या कंसीडर कर लिया कि फ्लूइड के पार्टिकल्स you infinity से चले थे। ये you infinity से जब चले थे तब इनके रास्ते में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं था। जैसे कि जब भी किसी सॉलिड को आप मूव कराते हो तो सॉलिड सरफेस और जिस सरफेस पर वो मूव कर रहा होता है उनके बीच में क्या होता है, फ्रिक्शन होता है, ठीक है, उनके बीच में क्या होता है, फ्रिक्शन होता है। इसी प्रकार से लिक्विड्स की या फिर गैसेस की जो लेयर्स बनती हैं, जब फ्लूइड हमारा फ्लो होता है तो फ्लूइड के बीच में भी आपको रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा। फ्लूइड के बीच में क्या देखने को मिलेगा, रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा, ठीक है। ध्यान से समझना, समझना इस बात को, ठीक है। ये बेटा ऑलमोस्ट हिंदी ही लिखी हुई है, कोई डेफिनेशन मैंने कुछ लिखा ही नहीं है। कंटिन्यूअसली डिफॉर्म, लगातार डिफॉर्म होगा। Under the action of shear force, shear force लगाने पर डिफॉर्म होगा। जीरो मेमोरी सब्सटेंस को जीरो मेमोरी सब्सटेंस ही बोलेंगे, ठीक है। तो ये ऑलमोस्ट आपकी हिंदी ही मैंने लिखी है, इंग्लिश में कोई भी डेफिनेशन नहीं लिखी है। तो मान लेते हैं जब यहां पर फ्लूइड आएगा तो फ्लूइड किस तरीके से बिहेव करने वाला है, ठीक है। तो याद रखो पहली फ्लूइड की लेयर, जब ये पहली फ्लूइड की लेयर इस स्टेशनरी प्लेट के कांटेक्ट में आएगी ना तो चपक जाएगी। क्यों? रेजिस्टेंस। सबसे ज्यादा रेजिस्टेंस उसको कहां पर देखने को मिलेगा, जहां पर वॉल नजदीक है। फ्लूइड आया, वॉल से टकराया, एक लेयर इससे ही चिपक गई। वाई? Because of resistance, ठीक है, बिकॉज ऑफ रेजिस्टेंस। इसी रेजिस्टेंस को आगे जाके हम क्या बोलते हैं, viscosity. जैसे वो, अ, फ्रिक्शन वाला होता है ना, कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन, इसी तरीके से यहां पर आता है viscosity.
क्योंकि ये कौन सा, ये कौन सा फ्रिक्शन है, ये, ये लिक्विड्स के बीच में आने वाला फ्रिक्शन है। लिक्विड्स के बीच में आने वाले फ्रिक्शन को viscosity बोलते हैं। तो पहली लेयर तो इससे चपक जाएगी, है कि नहीं है? पहली लेयर इससे चपक गई। अब ये स्टेशनरी है तो यहां पर वेलोसिटी क्या मिली, जीरो मिल गई। इसी को ही क्या बोलते हैं, नो स्लिप कंडीशन। इसी का नाम क्या रखा हमने, नो स्लिप कंडीशन। इसी को क्या बोलेंगे, नो स्लिप कंडीशन बोलेंगे। आगे बात समझ में। अब इसके ऊपर वाला जो फ्लूइड पार्टिकल होगा वो भी तो इफेक्टेड होगा। आना तो इनको ऐसे चाहिए था, सारे फ्लूइड पार्टिकल की समान वेलोसिटी से इन सबको चले आना चाहिए था, है कि नहीं है? सारे फ्लूइड पार्टिकल की जितनी भी समान वेलोसिटी थी इसी वेलोसिटी से इनको बेटा चले आना चाहिए था, मगर ये नहीं आ पाए, नहीं आ पाए। आना इनको ऐसे था सारे वेलोसिटी पार्टिकल्स। अब ये वाला जीरो हो गया। आपको भी पता है जीवन में जब कोई रुकता है तो वो साथ वाले को भी रोकने की कोशिश करता है। ऐसा होता है कि नहीं होता है? आप अगर किसी ऐसे दोस्त के साथ रह रहे हो जो पढ़ाई लिखाई नहीं करता है, वो क्या कहे, भाई यार तू क्यों पढ़ाई कर रहा है, चला तुझे घुमा के लाते हैं, है कि नहीं है? तो अगर ये रुकेगा तो अपने बाजू वाले से क्या कहेगा, क्यों जा रहे हो आगे, रेजिस्टेंस क्रिएट करेगा, आराम से बैठो, क्या समस्या है। तो ये इसकी वेलोसिटी को क्या करेगा, थोड़ा कम कर देगा। जाना तो आगे तक था मगर जा नहीं पाए, जाना तो आगे तक था मगर क्या जा पाए, नहीं जा पाए भैया, यहीं पर रुक गए। ये अपने वाले से कहेगा अरे भाई क्या समस्या है, आराम से रहो जीवन में, मजे करो, ठीक है, मजे करो, ये अपने वाले से कहेगा। और धीमे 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 आपको ये रेजिस्टेंस कम होता हुआ नजर आने वाला है। जब आप ये सारे पॉइंट्स को मिला देते हो तो एक प्रोफाइल बन के आती है जिसे हम बोलते हैं वेलोसिटी प्रोफाइल। ये वेलोसिटी प्रोफाइल किसकी वजह से बनी है? viscosity की वजह से बनी है, रेजिस्टेंस की वजह से बनी है। रेजिस्टेंस अगर ना होता तो ऐसी प्रोफाइल ना बनती, फिर प्रोफाइल आपकी ऐसी बनती जैसी यहां पर बनी हुई है, ठीक है। फिर प्रोफाइल आपकी ऐसी बनती, सारे फ्लूइड्स की जो वेलोसिटी है समान होती, कांस्टेंट वेलोसिटी आपको मिलती। तो होता क्या है, यहां पर हम कुछ वेलोसिटी लूज करते हैं, मगर धीमे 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 जैसे जैसे हम इस प्लेट की सरफेस से दूर जाते हैं, हम निन्यानवे प्रति-, प्रतिशत, 99.9% तक वही वेलोसिटी गेन कर लेते हैं, ठीक है, वही वेलोसिटी हम गेन कर लेते हैं। आया समझ में? तो इसको हम क्या बोलते हैं, velocity profile. This is known as the velocity profile. तो फ्लूइड की वेलोसिटी प्रोफाइल कुछ इस तरीके से आपको बनती हुई नजर आने वाली है, ठीक है। कंटिन्यूअसली डिफॉर्म होगा, कंटिन्यूअसली डिफॉर्म। अगर डिफॉर्मेशन शुरू हुआ है तो कंटिन्यूअस डिफॉर्मेशन आपको आगे तक देखने को मिलने वाला है। यहां पर भी वेलोसिटी प्रोफाइल बना सकते हैं, यहां पर भी और यहां पर भी। क्लियर है? चमक गया इतना <laughs> पूरा mechanical engineering. हाँ, 70 नंबर का तो मैं खुद ही करवा दूंगी, ठीक है, टेंशन ना लो। आगे चलते हैं, अब बात करते हैं Fluid Properties के बारे में, ठीक है। चलो ठीक है, फ्लूइड तो एक साथ रहता है, ऐसा आपको लगता है कि फ्लूइड एक साथ रहता है। फ्लूइड हमेशा लेयर वाइज फ्लो होता है, एक लेयर दूसरी लेयर के ऊपर क्या लगाती है, रेजिस्टेंस लगाती है, ठीक है। तो हमेशा ध्यान रखो, फ्लूइड हमेशा लेयर बाय लेयर आपका फ्लो होने वाला है। फ्लूइड प्रॉपर्टी में जो सबसे पहली प्रॉपर्टी होती है दैट इज योर density, ठीक है। density को समझते हैं। density के बारे में कोई जानता है? क्या कह रहे हो? मेरी मौसी की लड़की है density. अरे मौसी की लड़की है density, रो, ठीक है, रो से density को रिप्रेजेंट करते हैं। बहुत अच्छी अच्छी बातें आपको density के बारे में बताती हूँ, ध्यान से सुनते जाना। सबसे पहले याद रखो density क्या होती है, मास पर यूनिट वॉल्यूम। एक यूनिट वॉल्यूम में कितना मास आएगा, दैट इज योर density. Unit याद रखियो, पूछेगा किलोग्राम मास की यूनिट होती है, मीटर क्यूब वॉल्यूम की यूनिट होती है। इसी के साथ साथ आपसे क्या पूछेगा, आपसे पूछेगा डायमेंशनल फॉर्मूला बताओ, तो किलोग्राम को एम से लिखेंगे और मीटर क्यूब को एल की पावर माइनस थ्री से अपन लोग लिखने वाले, ठीक है। density बराबर मास बटे वॉल्यूम, बहुत ही बेहतरीन, ठीक है, मास बाई वॉल्यूम, बहुत ही बढ़िया, समझ आ गया यहां तक, किसी को कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। इसी के साथ ध्यान रखियो, अगर हम लिक्विड्स की बात करते हैं, ठीक है, तो लिक्विड्स के केस में बेटा जनरली density जो होती है वो आपकी ऑलमोस्ट कांस्टेंट होती है। लिक्विड्स के केस में जो density होती है वो ऑलमोस्ट कांस्टेंट होती है, क्योंकि लिक्विड्स जनरली क्या है, इनकम्प्रेसिबल है, इनकम्प्रेसिबल है, तो आप जितना भी मास लोगे उसका वॉल्यूम तो चेंज होगा नहीं, क्योंकि लिक्विड्स क्या है, इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड्स कहलाते हैं, तो ये density इसकी जनरली कांस्टेंट होती है, ठीक है। आगे सुनो भाई, अगर हम गैसेस की बात करें, गैसेस की बात करें तो गैसेस के केस में आप ऐसा पाओगे कि density जो है वो फंक्शन होती है प्रेशर और टेम्परेचर का। जैसे जैसे प्रेशर टेम्परेचर चेंज होगा वैसे वैसे आपकी density चेंज होगी। अब सवाल ये उठता है कि मैम कैसे चेंज होगी, इसके बारे में थोड़ा सा प्रकाश डालिए। देखो जरा ध्यान से कैसे चेंज होती है। मान लो अपन लोगों के पास क्या है, एक कंटेनर है। मान लो अपन लोगों के पास क्या है, एक कंटेनर है, ठीक है। यहां पर इसमें हमने क्या लगा दिया, एक पिस्टन लगा दिया, ठीक है मैम, कोई दिक्कत नहीं है, आप बोल रहे हो तो पिस्टन भी लगा देंगे। इसके अंदर क्या है, इसके अंदर गैस के मॉलिक्यूल्स हैं, क्योंकि हम तो गैस को देख रहे हैं। आप जरा ध्यान से देखियो, अगर मैं इसके टेम्परेचर को बढ़ाना चाहूं तो मुझे कुछ नहीं करना है, नीचे लगा देनी है आग, नीचे लगा देनी है आग, वो भी किससे, दुल्हन माचिस से। एक दुल्हन माचिस माचिस आती है ना, तो मैंने दुल्हन माचिस को लिया और नीचे लगा दी आग। अब बताओ हीट अंदर जाएगी, हीट जाएगी तो क्या इसका टेम्परेचर बढ़ेगा? बिल्कुल बढ़ेगा। अब जैसे जैसे इसका टेम्परेचर बढ़ेगा, हम इसको क्या दे रहे हैं, इसको एनर्जी दे रहे हैं।
गैसेस के पास क्या होता है? मोमेंटम होता है। मोमेंटम क्या है? मास इनटू वेलोसिटी, क्योंकि गैस के मॉलिक्यूल्स तो रैंडम मोशन करते रहते हैं ना। अब ये रैंडम मोशन अगर कर रहे हैं, आपने इनको हीट दे दी, और ज्यादा रैंडम मोशन करेंगे, और ज्यादा रैंडम मोशन अगर ये करेंगे तो ये पिस्टन क्या होगा, क्या ये ऊपर भागेगा? पहले ये मॉलिक्यूल्स क्या थे बेटा, पहले ये मॉलिक्यूल्स किसी वेलोसिटी से इस पे टकरा रहे थे, धक्का मार रहे थे। प्रेशर है क्या? ये धक्का मुक्की ही तो प्रेशर है। मॉलिक्यूल्स की दीवार के ऊपर ये जो धक्का मुक्की चलती रहती है, इसी को ही तो भैया जी प्रेशर बोलते हैं। और प्रेशर क्या है? प्रेशर कुछ नहीं है, ये मॉलिक्यूल्स की धक्का मुक्की को ही प्रेशर बोलते हैं। आप इनको एनर्जी ज्यादा दे दोगे, ज्यादा धक्का मुक्की करने लगेंगे, और जैसे ही ज्यादा धक्का मुक्की करेंगे तो पिस्टन को धक्का मार मार के मार मार के कहाँ पहुंचा देंगे? ऊपर पहुंचा देंगे। तो आपको देखने को मिलेगा थोड़ी ही देर के बाद जैसे ही आपने इनको हीट दे दी, हीट की वजह से इनका टेम्परेचर क्या हुआ, बढ़ गया। थोड़ी ही देर के बाद ये पिस्टन भाई साहब जो हैं ऊपर पहुंच चुके होंगे, ये पिस्टन भाई साहब जो हैं ऊपर पहुंच चुके होंगे। इसका मतलब है अगर हम यहां से यहां टेम्परेचर को बढ़ाए रहे हैं, अगर हम यहां से यहां टेम्परेचर को बढ़ा रहे हैं तो बताओ वॉल्यूम बढ़ा के नहीं बढ़ा? काइनेटिक एनर्जी बढ़ गई। काइनेटिक एनर्जी बढ़ने की वजह से ही ज्यादा धक्का मुक्की करने लगे। अब क्या होगा, पिस्टन ऊपर भागेगा, जैसे ही पिस्टन ऊपर भागेगा इसका वॉल्यूम बढ़ जाएगा। अब एक चीज समझियो, अगर टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो वॉल्यूम बढ़ता है, अगर वॉल्यूम बढ़ेगा, देखो क्लोज्ड सिस्टम है, मास तो कांस्टेंट है, मास चेंज हो नहीं रहा है, टेम्परेचर बढ़ाने से वॉल्यूम बढ़ गया, बताओ density बढ़ेगी कि घटेगी? <laughs> हाँ, यहाँ धक्का मुक्की कोई नहीं करेगा, गैसेस कर रही है चलता है, ठीक है, यहाँ धक्का मुक्की कोई नहीं करेगा। एंड I know mechanical में वैकेंसीज कम है, बट आप उसको लेके कुछ नहीं कर सकते। जिस दिन मैं कुछ बन जाऊंगी, देश चलाऊंगी, उस दिन मैं मैकेनिकल की सबसे ज्यादा वैकेंसीज निकालूंगी, Civil की भी कम कर दूंगी। Civil वाले बहुत मौज काट रहे हैं, ठीक है, Civil वालों की वैकेंसी थोड़ी कम करके पचास साठ वैकेंसी मैकेनिकल की और बढ़वा दूंगी, ठीक है। अगर Civil की चौदह सौ है तो मैकेनिकल की अट्ठारह सौ आएगी। इसके अलावा मैं बहुत छोटा छोटी सी इंसान हूँ, मैं कुछ नहीं कर सकती। हाँ, आपके दुख में मैं साथ खड़ी हूँ, क्योंकि आप दुखी हो तो मैं भी मैकेनिकल की ही फैकल्टी हूँ, मैं भी उतना ही दुखी हूँ जितना आप दुखी हो, ठीक है। डिक्रीज कर जाएगा, बहुत ही बढ़िया। तो यहाँ पर एक चीज अपन लोगों को पता चल गई, एक चीज अपन लोगों को पता चल गई कि मैम टेम्परेचर बढ़ाओगे ना तो density जो है घट जाएगी, टेम्परेचर बढ़ाओगे ना तो density घट जाएगी। अब यहीं पर समझियो जरा, ठीक है, यहीं पर समझियो जरा, ये तो पहला केस अपन लोगों ने डिस्कस करा। अब जरा दूसरा केस बनाते हैं, प्रेशर को बढ़ाते हैं।
ठीक है, प्रेशर को बढ़ाते हैं। अब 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 Civil वाले लड़ाई नहीं करेंगे, ठीक है, Civil वाले बिल्कुल लड़ाइयाँ नहीं करेंगे कमेंट सेक्शन में, कैसा कैसे बोल दिया मैम, आप हमारी वैकेंसीज कैसे कम कर दोगे। <laughs> ये Civil वाले समझदारी दिखाएँ थोड़ी और एकदम शांत बैठे, ठीक है, वरना पता चला मैकेनिकल तो ठीक है, सही हो गया, गुस्सा नहीं है, Civil वाले झगड़ा कर रहे हैं, धक्का मुक्की चालू हो गई है। देखो भाई ये आपका क्या आ गया, पिस्टन आ गया। हमको इसका क्या करना है, प्रेशर बढ़ाना है। मैं क्या करूंगी, एक फोर्स लगाऊंगी इस तरीके से, इसको कंप्रेस करूंगी, कंप्रेस करूंगी तो मॉलिक्यूल पास पास आ जाएंगे, पास पास आएंगे तो प्रेशर आपका बढ़ने वाला है। फिर उतना ही फोर्स लगेगा मगर वॉल्यूम कम हो जाएगा। इस तरीके से पिस्टन क्या आ गया, नीचे आ गया। आपने क्या करा, प्रेशर बढ़ा दिया, प्रेशर को क्या कर दिया, बढ़ा दिया। जैसे ही प्रेशर बेटा यहां पर बढ़ेगा, आपने एक चीज देखी कि यहां से यहां तक हमने प्रेशर तो बढ़ाया, मगर प्रेशर बढ़ाते ही वॉल्यूम क्या हो गया, कम हो गया। प्रेशर बढ़ाते ही वॉल्यूम क्या हो गया, कम हो गया। वॉल्यूम जैसे ही कम होगा तो आपको भी पता है कि क्या होने वाला है, प्रेशर बढ़ता है तो आपका density क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। प्रेशर बढ़ेगा तो density बढ़ेगी, टेम्परेचर बढ़ेगा तो density घटेगी, ठीक है। टेम्परेचर बढ़ेगा तो density आपकी क्या होने वाली है, घटने वाली है। बात समझ आ गई। इसी के साथ अगर हमको कभी भी density निकालनी है, हम स्प्रिंग बैलेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं, स्प्रिंग बैलेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं, वेइंग मशीन से मास density को निकाला जा सकता है। इसी के साथ जो हमारा बेसिकली कह सकते हैं फिजिकल बैलेंस होता है, फिजिकल बैलेंस की मदद से भी हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर density को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो स्प्रिंग बैलेंस हो गया, फिजिकल बैलेंस हो गया, वेइंग मशीन हो गई, ये सबसे आप आसानी से density निकाल सकते हो, क्योंकि इससे मास निकालना आसान है। एक बार मास निकल आया, पर यूनिट वॉल्यूम आपकी density हो जाएगी, ठीक है। इसी के साथ साथ कुछ थोड़ी बहुत चीजें आपको और पता होनी चाहिए, जैसे कि डेंसिटीज के बारे में। अगर मैं यहाँ पर H2O की density की बात करूं तो ये होती है एक हजार, एक हजार किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब, ठीक है। ये जो density बेटा होती है, this is the maximum density, ठीक है। ये कौन सी density होगी, मैक्सिमम density आपकी होगी, मैक्सिमम density होगी, और ये मैक्सिमम density आपको चार डिग्री सेंटीग्रेड पर मिलती है। ऐसा वाटर का बिहेवियर देखा गया कि जब माइनस तीस डिग्री पर सपोज कर लो आपके पास आइस है, आप जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाते हो density आपकी उतनी नहीं होती है। चार डिग्री पर जैसे ही पहुंचते हो उस चार डिग्री पर वॉल्यूम आपको मिनिमम मिलता है। उसके बाद जैसे ही आप टेम्परेचर बढ़ाओगे फिर से मॉलिक्यूल्स दूर दूर जाएंगे, density फिर से घट जाएगी। तो चार डिग्री से पहले भी density कम मिलेगी, चार डिग्री के बाद भी density कम मिलेगी, एग्जैक्टली चार डिग्री सेंटीग्रेड पर मैक्सिमम density मिल जाएगी।
हम्म, दे दूंगी, दे दूंगी, कोई दिक्कत नहीं है, नोट्स मिल जाएंगे सभी लोगों को, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आगे देखो बेटा, कभी कोई ऑयल के बारे में पूछ ले तो बता देना भाई, 860 के आसपास ले लेते हैं। और ये ऑयल कौन सा होता है? मोटर ऑयल होता है, लाइट वर्जन होता है, मोटर ऑयल होता है। कोई पूछ ले कि भैया जी ग्लिसरीन का बता दीजिए जरा, 1260 फेंक के मार देना, ठीक है। कोई पूछ ले मरकरी का बता दो भैया जी, तो मरकरी तो एकदम जोर से फेंक के मारना, किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब, ठीक है। कोई पूछता है कि एयर की भी बता दो, तो एयर की density तो चेंज होती रहती है प्रेशर टेम्परेचर के साथ, तो एयर की density हम एसटीपी पर बता सकते हैं, स्टैंडर्ड प्रेशर टेम्परेचर पर बढ़ा सक-, बता सकते हैं, कितनी मिलती है, 1.26 किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब। यही चुन्ने चुन्ने चवन्नी चवन्नी सवाल आपसे पूछे जाएंगे, यही पूछा जाएगा, इसी को पढ़ाना है मुझे और इसी से exam निकलवा देना है, बस इससे पढ़ते रहो, जब exam होगा इन्हीं स्लाइड से क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। अब ये एसटीपी क्या होता है? एसटीपी स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर है, जिसको हम बोलते हैं 273 kelvin and 1 atmospheric pressure, 1 atmospheric pressure, ठीक है। तो एसटीपी की कंडीशन भी पूछ सकता है, एनटीपी की कंडीशन पूछता है 293, 293 केल्विन एंड 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर आपका क्या हो जाएगा, एनटीपी हो जाएगा। ऑयल की जो viscosity है 800 से 860 तक आपको देखने को मिलेगी, 800 से 860 आप ले सकते हो, चाहे 800 ले लो चाहे 860 ले लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो ये बात किसकी हो गई, density की हो गई। इसके अलावा कौन सा हमारे पास देखने को मिलता है, पहला हमारा density हो गया, दूसरा आपका होता है स्पेसिफिक वेट, ठीक है जी, ध्यान से देखो, बहुत तेजी से चलेंगे अभी आगे। Specific weight, specific weight, specific weight, ठीक है। स्पेसिफिक वेट को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, देखो W से भी रिप्रेजेंट करा जाता है, मोस्ट ऑफ द टाइम हम इसको गामा से रिप्रेजेंट कर देते हैं। स्पेसिफिक वेट जो है ये basically under the influence of gravity हम चेक करते हैं कि भाई एक यूनिट वॉल्यूम में कितना वेट आपको देखने को मिल रहा है। कुल मिला के सीधा सीधा ये बोल सकते हैं कि स्पेसिफिक वेट क्या होता है, वेट बाय वॉल्यूम होता है। अगर density को देखोगे, मास density को, तो वो क्या था, मास बाई वॉल्यूम था। ये अगर आप देखोगे तो under the influence of gravity हम इसे डील करते हैं। वेट की यूनिट होती है न्यूटन, इसकी यूनिट हो जाती है मीटर क्यूब, ठीक है। अब आपको भी पता है कि वेट होता है एम इंटू जी और डिवाइडेड बाय वॉल्यूम हो जाएगा, तो स्पेसिफिक वेट हो जाता है density इंटू ग्रेविटी। अब आपको भी पता है कि density किसका फंक्शन है गैसेस के केस में, प्रेशर टेम्परेचर, तो स्पेसिफिक वेट किसका फंक्शन होगा, प्रेशर टेम्परेचर ग्रेविटी।
मतलब क्या है, अगर चंद्रयान थ्री के साथ आपको भेज दिया जाता चंद्रमा पर तो density तो आप सेम निकाल के लेके आते, मगर स्पेसिफिक वेट बढ़ जाता, चेंज हो जाता, सॉरी, क्योंकि मून की जो ग्रेविटी होती है वो एक वन बाई सिक्स होती है जी ऑफ अर्थ। ठीक है, तो अगर मैं आपको विक्रम लैंडर पर भेज देती, ठीक है, लॉन्च करा देती, एक चुन्नू लाल को मैं लॉन्च करा देती, वो फ्लूइड लेके जाता, वहां पर मास density निकालता, इसी के साथ साथ स्पेसिफिक वेट निकालता, तो उसको मास density तो सेम मिल जाती, मगर स्पेसिफिक वेट सेम नहीं मिलता, क्योंकि वहां पर जी चेंज हो चुका होता। ठीक है, इसी के साथ अगर आप देखोगे तो यहां पर हम डायमेंशनल फॉर्मूला भी डिफाइन कर सकते हैं। बताऊं कैसे, देखना जरा। ये क्या है, ये है किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब, सॉरी किलोग्राम है, ठीक है। जी क्या है, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर है, और नीचे क्या रखा है, वॉल्यूम रखा है, तो मीटर क्यूब हो जाएगा। ठीक है, अब इसको जरा सॉल्व कर लो, तो एक मीटर से एक मीटर कट गया, तो किलोग्राम से एम मिल गया। ये क्या बच गया, एल स्क्वायर, एल की पावर माइनस टू। ये क्या बच गया, टी स्क्वायर, टी की power minus two. This is the dimensional formula, this is the dimensional formula of specific weight. कितना आसान है, ठीक है, कितना आसान है बेटा, ये हिंदी ही है, इससे ज्यादा हिंदी मुझे आती नहीं है। स्पेसिफिक वेट यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो ये आप देख पा रहे होगे जो मून की ग्रेविटी है वो वन एर्थ आप वन सिक्स्थ आपको देखने को मिलती है अर्थ की ग्रेविटी से। आ गई बात समझ में? बीटेक मैकेनिकल किया है और मेरी एज बत्तीस साल जनरल है, क्या मैं फॉर्म भर सकता हूँ? भाई आप एज क्राइटेरिया देख लो, मुझे एग्जैक्टली इस समय याद नहीं है, ठीक है, उससे आप पता कर लो। क्लियर हो गया, यहां तक चमक गया? एकदम जल्दी से बताओ, सभी को चमक गया कि नहीं चमक गया? झमाझम चमक गया, <laughs> चलो बस सही है, ठीक है। हाँ, स्पेसिफिक वेट को हम लोग यूनिट वेट भी बोलते हैं। अच्छा, density को भी हम लोग कई बार यूनिट density भी बोलते हैं, ठीक है। इसका कई सारे नाम हैं, अगर आप देखोगे इसको हम मास density भी बोल सकते हैं, इसको हम यूनिट density भी बोल सकते हैं, इसको हम एब्सोल्यूट density भी बोल सकते हैं, इसको हम स्पेसिफिक मास भी बोल सकते हैं। काफी सारे नाम आपको देखने को मिल जाएंगे। इसी तरीके से चाहे इसको स्पेसिफिक, इसको जो है स्पेसिफिक वेट बोलो, चाहे यूनिट वेट बोलो, चाहे वेट density बोलो, तीनों नाम ले सकते हो। Unit weight, weight density, all are same, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया, बहुत तगड़ा चमक रहा है। तो यहां पर आप देख सकते हो जो स्पेसिफिक वेट है that is the function of pressure, temperature as well as gravity, ठीक है। कई बार न्यूटन और डाइन में यूनिट पूछ लेता है, है ही ऐसा, ऐसा exam, एकदम चवन्नी चवन्नी क्वेश्चन पूछता है। तो याद रखियो एक न्यूटन जो होता है वो दस की घात पांच डाइन के बराबर होता है। ये वो डाइन नहीं है जिससे आपको बचपन में डराया जाता था, ये डाइन है न्यूटन वाला, ठीक है। इससे डरने का नहीं है, इसको एक्सेप्ट कर लेने का है। आगे चलते हैं भाई, आगे चलते हैं। अभी अच्छा, वाटर की अगर आपसे स्पेसिफिक वेट पूछता है, छोटी छोटी चीजें हैं जो लिखवा दे रही हूँ। वाटर का स्पेसिफिक वेट पूछेगा तो density 9.81 है, सॉरी ग्रेविटी 9.81 है, density 1000 है, तो यहाँ पर आप 1000 इंटू 9.81 कंसिडर कर सकते हो। तो I think direct लिख देते हैं nine eight one zero one zero newton प्रति मीटर क्यूब, ठीक है। तो ये चीज समझ आ गई होगी, गामा वेट बाई वॉल्यूम हो गया। इसके बाद हमने रोजी के फॉर्म में फॉर्मूला निकाल लिया, क्योंकि यही फॉर्मूला हमारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आगे हम इसको ही सॉल्व करने वाले हैं। फिर बाकी मैंने आपको यहाँ पर क्या करा है, अलग-अलग, अ, बेसिकली कह सकते हैं चीजें बता दी हैं। अब दो चीजें हैं वो मैं एक ही स्लाइड पर आपको देने वाली हूँ। एक आपका हो गया स्पेसिफिक वॉल्यूम और दूसरा आपका हो गया स्पेसिफिक ग्रेविटी, ठीक है। तीसरा आपका क्या कहलाता है, स्पेसिफिक वॉल्यूम। ध्यान से समझियो, स्पेसिफिक, स्पेसिफिक वॉल्यूम। मजा आने वाली है, एक चैप्टर एक लेक्चर में इतना बेहतरीन आप सीख जाओगे कि उसके बाद सिर्फ क्वेश्चन वगैरह करने रहेंगे, बाकी किसी चीज की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। स्पेसिफिक, स्पेसिफिक ग्रेविटी, इसको बेटा रिलेटिव density भी बोलते हैं, ठीक है ना, याद रखियो, स्पेसिफिक ग्रेविटी को रिलेटिव density भी बोलते हैं। स्पेसिफिक वॉल्यूम का क्या मतलब होता है, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इसको हम लोग न्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। ये होता है volume by mass. Volume by mass का मतलब क्या है, एक बटे density. अगर एक बटे density आपको देखने को मिल रहा है तो आपको भी पता है इसकी यूनिट उल्टी हो जाएगी। उसकी किलोग्राम पर मीटर क्यूब थी, इसका मीटर क्यूब प्रति किलोग्राम हो जाएगा। इसका डायमेंशनल फॉर्मूला कितना हो जाएगा, एम की पावर माइनस वन एल का क्यूब, ठीक है। बहुत ही सिंपल। यहाँ, यहाँ पर ध्यान दो, स्पेसिफिक ग्रेविटी को स्मॉल एस से रिप्रेजेंट करते हैं, ये होता है density ऑफ the fluid. अच्छा, स्पेसिफिक ग्रेविटी बताती क्या है? स्पेसिफिक ग्रेविटी बताती है कि तुम डूब जाओगे कि तुम तैरोगे, तुम डूब जाओगे कि तुम तैरोगे। तुम का मतलब कोई भी बॉडी अगर फ्लूइड में सबमर्ज्ड है, ठीक है, या फ्लूइड से रिलेटेड है, तो वो डूब जाएगी कि वो तैरेगी, ये बात रिलेटिव density आपको आसानी से बता देती है। और यहाँ पर स्टैंडर्ड फ्लूइड हम कंसिडर करते हैं, ठीक है। तो अगर लिक्विड के केस में बात करोगे तो स्टैंडर्ड फ्लूइड क्या होगा, वाटर होगा, क्योंकि वाटर हमारा क्या है, स्टैंडर्ड फ्लूइड है। मगर अगर गैसेस की रिलेटिव density निकाली या गैसेस की स्पेसिफिक ग्रेविटी निकाली तो एयर हमारा स्टैंडर्ड फ्लूइड होने वाला है, ठीक है। मेजरिंग डिवाइसेस अभी आपको लिखवा देंगे, टेंशन ना लेना, ठीक है। क्योंकि देखो चाहे इसको मेजर करना हो चाहे इसको मेजर करना हो, सिर्फ ग्रेविटी का डिफरेंस है। यहां पर मैं डब्बा बना देती हूं, डब्बे में सारी लिखवा देती हूं। फिजिकल बैलेंस, स्प्रिंग बैलेंस इस्तेमाल कर लो दोनों चीजें निकालने के लिए, स्प्रिंग बैलेंस, ठीक है। इसी के साथ घर में क्या है, परचून की दुकान में क्या है, वेइंग मशीन, ठीक है। स्पेलिंग देख लेना, जल्दी में लिख रही हूं, ऐसा ना हो आई ई थोड़ा आगे पीछे हो गया, इतना आप देख के चलना, ठीक है। आगे चलते हैं। अगर मैं स्पेसिफिक ग्रेविटी की बात करूं, S of the fluid, S of the standard fluid, याद रखियो यहां पर जो स्टैंडर्ड फ्लूइड बेटा होता है उसको हम क्या कंसिडर करते हैं, that is H two O. तो डिनोमिनेटर तो फिक्स हो गया, 1000 किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब ही density रखेंगे, ठीक है। अब जैसे कि हम यहां पर कंसिडर करें कि मरकरी की स्पेसिफिक ग्रेविटी निकालो, क्या बोल रहे हैं, मरकरी की निकालो, तो मरकरी की density कितनी है, मरकरी की density है 13,600, स्टैंडर्ड फ्लूइड की density 1000 ही रहेगी, तो ये क्या मिल जाएगा, 13.6 मिल जाएगा। मिला कि नहीं मिला? इसी तरीके से अगर अपन लोग बोले ऑयल की निकालो, तो ऑयल की density कितनी है, 860 मैंने ली है, आप 800 भी ले लोगे कोई दिक्कत नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, 0.86 हो जाएगी। इसी तरीके से अगर मैं आपसे यहां पर बोलूं कि वाटर की जरा निकालना, तो वाटर की density क्या है, 1000 है, स्टैंडर्ड फ्लूइड भी क्या है, 1000 है, तो यहां पर क्या मिल जाएगा, 1 मिल जाएगा। तो आपने एक चीज ऑब्जर्व करी, एक चीज ऑब्जर्व करी, S is equal to the 1 क्या बन गया, रेफरेंस बन गया। S is equal to 1 क्या बन गया बेटा, रेफरेंस बन गया। अब अगर S की वैल्यू 1 से ज्यादा होगी तो वो हैवियर देन वाटर होगा, वो हैवियर देन वाटर होगा। उसको अगर आप एक साथ रखोगे तो वो नीचे सेटल होगा, वाटर ऊपर सेटल होगा। इसका मतलब है वाटर और मरकरी को एक साथ रखा जाए, मरकरी नीचे बैठ जाएगी, वाटर ऊपर रहेगा। अब आप ऑयल को जरा देखो, ऑयल की स्पेसिफिक ग्रेविटी 0.86 है, वाटर की 1 है, 1 से कम है, तो ये क्या होगा, ऊपर जाएगा, लाइटर देन वाटर होगा। तो ध्यान से यहां पर एक चीज ध्यान रखना, एस की वैल्यू अगर ग्रेटर देन 1 है तो क्या बोल रहे हैं, हैवियर बोल रहे हैं, किससे, वाटर से, हैवियर देन H2O आपको देखने को मिलेगा। और अगर S की वैल्यू 1 से कम हुई, लाइटर देन H2O मिलेगा, लाइटर देन H2O मिलेगा। अब आपसे एक बहुत ही प्यारा ब्यूटीफुल सा सवाल पूछता है कि स्पेसिफिक ग्रेविटी निकालने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं, कोई बता सकता है? ठीक है, जल्दी से मुझे बताइए, स्पेसिफिक ग्रेविटी निकालने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं, कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं? याद रखियो काफी इंपॉर्टेंट है, हाइड्रोमीटर। कौन सा यूज करते हैं, पूछा जाएगा, पूछा जा भी चुका है, हाइड्रोमीटर यूज करते हैं, यूज टू मेजर एस। किस कंसेप्ट पर वर्क करता है? कंसेप्ट ऑफ बॉयंसी पर वर्क करता है। यह भी सवाल बन सकता है, अभी तक पूछा नहीं गया है। हाइड्रोमीटर किस कंसेप्ट पर वर्क करता है? कंसेप्ट ऑफ बॉयंसी पर वर्क करता है। ठीक है जी, कंसेप्ट ऑफ बॉयंसी पर वर्क करता है। आगे चलते हैं, तेजी से चलेंगे, जितनी चीजें बता रही हूं सब के सब इंपॉर्टेंट है। बात करते हैं एक और मेन इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी की, जिसका नाम है viscosity. ठीक है, मैंने आपसे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बोली कि viscosity क्या है, रेजिस्टेंस टू डिफॉर्मेशन है, या कह सकते हैं रेजिस्टेंस टू फ्लो है। फ्लो में जो बाधा है वो viscosity है। अगर viscosity कम होगी तो फ्लो आसान होगा, viscosity ज्यादा होगी तो फ्लो डिफिकल्ट होगा। ठीक है, तो फ्लो में जो बाधा है वो क्या है, viscosity है। जैसे कि शहद और पानी को एक साथ बहा दो, कौन तेजी से बहेगा? कौन तेजी से बहेगा? ऑब्वियस सी बात है, पानी तेजी से बह जाएगा, शहद जल्दी बह नहीं पाएगा। क्यों? Because शहद की viscosity ज्यादा होती है, पानी की viscosity कम होती है। ठीक है जी, तो याद रखो viscosity क्या है, रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस है किसमें, डिफॉर्मेशन। रेजिस्टेंस टू फ्लो बोल लो, चाहे रेजिस्टेंस टू डिफॉर्मेशन बोल लो, रेजिस्टेंस टू डिफॉर्मेशन बोलो। बहुत ध्यान से सुनते रहिए, सब चीज पूरा चैप्टर तीन घंटे में एकदम मस्त तरीके से समझ आ जाएगा। ठीक है, और भूलोगे भी नहीं फिर, क्योंकि जो चीजें मैं बता रही हूँ वो आप भूल नहीं सकते, इतना मुझे यकीन है। ठीक है, जनरल एग्जाम्पल भी देते जाऊं, बिल्कुल बिल्कुल देते जाऊंगी। अभी ये शहद और पानी क्या है, पानी की बोतल, ग्लास, ये सब जनरल एग्जाम्पल्स ही तो है बेटा, है कि नहीं, जनरल एग्जाम्पल्स ही तो है। तो रेजिस्टेंस टू फ्लो या रेजिस्टेंस टू डिफॉर्मेशन viscosity है। viscosity की एग्जिस्टेंस कब आएगी, सॉलिड में सोच के देखो, जब भी कभी सॉलिड रेस्ट पर होता है हम फ्रिक्शन की बात नहीं करते हैं, हम फ्रिक्शन की बात नहीं करते हैं। फ्रिक्शन की बात कब होगी, जब सॉलिड मूव करेगा। जब भी कोई सरफेस पर कोई सॉलिड रखा है, अगर सिर्फ रखा है कोई फर्क नहीं पड़ता, फ्रिक्शन अंदर छुपा बैठा होगा, फ्रिक्शन का कोई रोल नहीं है। इसी तरीके से जैसे ही हम इस पे फोर्स लगाएंगे और ये यहां से यहां बढ़ेगा, तुरंत क्या होगा, सरफेस इसके ऊपर फ्रिक्शन फोर्स लगा देगी। सिमिलर वे में viscosity की भी एग्जिस्टेंस बेटा तभी है, viscosity की भी एग्जिस्टेंस तभी है जब फ्लूइड फ्लो हो रहा हो। अगर फ्लूइड फ्लो नहीं हो रहा ना तो कोई viscosity नहीं है, there is no existence of viscosity if the fluid is at rest. अगर फ्लूइड रेस्ट पर है there is no existence of viscosity, अगर फ्लूइड रेस्ट पर है there is no existence of viscosity. तो याद रखना viscosity is, viscosity is the internal resisting force, ठीक है, viscosity is the internal, internal resisting, resisting force between two adjacent fluid particle, between two adjacent fluid particle, दो फ्लूइड पार्टिकल अगल बगल, एडजेसेंट का मतलब क्या है, अगल बगल फ्लूइड पार्टिकल जो होंगे, एडजेसेंट फ्लूइड पार्टिकल्स, ठीक है, adjacent fluid particles. Viscosity is the internal resisting force between two adjacent fluid particles when it is in motion, when It is in motion. जब ये मोशन में होंगे, ये लाइन लिखना बहुत जरूरी है, मोशन में नहीं होंगे तो viscosity की कोई भी एग्जिस्टेंस नहीं है, ठीक है, viscosity की कोई भी एग्जिस्टेंस नहीं है। मान लो ये कंटेनर में पानी भरा हुआ है, आप मुझे बताना, मैं ये कंटेनर चलाती हूँ, ठीक है, कंटेनर को मूव कराती हूँ, बताओ क्या viscosity इसमें होगी? गेट के लिए भी सफिशिएंट है, मगर क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। थ्योरी तो आप इंजीनियरिंग सर्विसेज तक के लिए सफिशिएंट मान सकते हो। मेरा fluid mechanics बहुत प्यारा है, बहुत भोला है, <laughs> ठीक है, बहुत प्यारा है, बहुत भोला है, बहुत सच्चा है, सिलेक्शन दिलाता है, ठीक है। बताइए क्या कोई viscosity की एग्जिस्टेंस है? अरे बता दो यार, डांस ही कराते रहोगे मेरे से। क्या कोई viscosity की एग्जिस्टेंस है? नो। क्यों? क्योंकि यहां पर ये कौन सा मोशन है? रिजिड बॉडी मोशन है। कंटेनर मूव कर रहा है मगर फ्लूइड में लेयर बाय लेयर कोई भी मोशन नहीं है, फ्लूइड में लेयर बाय लेयर कोई भी रिलेटिव मोशन नहीं है, तो कोई viscosity नहीं होने वाली। There is no viscosity, ठीक है, there is no viscosity. Viscosity picture में तभी आएगी जब फ्लूइड लेयर्स के बीच में रिलेटिव मोशन आपको देखने को मिलेगा। समझ आ गई बात? अब आगे बात करते हैं, ये चीजें समझ आ गई। देखो जरा फिर से वेलोसिटी प्रोफाइल अपन लोग बनाते हैं, ठीक है, क्योंकि एक बढ़िया सी कैलकुलेशन आपको दिखानी है, उस कैलकुलेशन को ऑब्जर्व करना। कुछ ऐसी वेलोसिटी प्रोफाइल अपन लोगों की बनी थी, ठीक है, कुछ इस तरीके से ये वेलोसिटी प्रोफाइल बनी थी, ऐसी कुछ ऐसी वेलोसिटी प्रोफाइल बनी थी, ठीक है। अभी viscosity देख तो लो आई कहां से। अगर आप यहां पर देखोगे तो यहां पर वेलोसिटी क्या है? जीरो है, नो स्लिप कंडीशन है। यहां पर इस पार्टिकल की मान लो वेलोसिटी क्या है? यू है। आपको पता है कि जैसे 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 हम ऊपर जा रहे हैं, जैसे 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 हम ऊपर जा रहे हैं हमारी वेलोसिटी बढ़ रही है, तो u plus d u velocity यहां पर आपको देखने को मिलेगी। क्या ये चीज समझ आ रही है कि जैसे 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 हम ऊपर जा रहे हैं हमारी वेलोसिटी बढ़ रही है, वेलोसिटी बढ़ती चली जाएगी, ठीक है। क्वेश्चन वगैरह सब कराऊंगी, लाई हूं मगर टाइम आने पर, ठीक है। आप कृपया करके पढ़ाई करें, पढ़ाना कैसे है ये मुझे ना सिखाए, मुझे पता है, मैं चार साल से पढ़ा रही हूँ, ठीक है। तो सिर्फ पढ़ाने पे ध्यान दो, पढ़ाना कैसे है वो I think मुझे ज्यादा बेटर पता है, पढ़ना कैसे है वो आपको ज्यादा बेटर पता है, ठीक है। तो आप देख सकते हो वैसे तो ये पूरी प्रोफाइल लीनियर नहीं है, मगर दो एडजेसेंट फ्लूइड पार्टिकल्स अगर आप देखोगे तो ये बहुत पास हैं, इनके बीच में बेटा आप क्या कर सकते हो, ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट आप स्ट्रेट लाइन का फ्लो मान सकते हो, मान सकते हो कि ये दोनों पार्टिकल्स के बीच में स्ट्रेट लाइन बन रही है। पूरे के लिए नहीं मान सकते, पूरा आपका कुछ कर्व बन रहा है, ये कर्व अभी हमें नहीं पता क्या बन रहा है, मगर हाँ दो एडजेसेंट फ्लूइड पार्टिकल्स के लिए हम ये कंसीडर कर सकते हैं, ये बात कंसीडर कर सकते हैं कि इनके बीच में लीनियर मोशन है, ठीक है। पूरा fluid mechanics कवर होगा, मैं तो कवर करा दूंगी, आपका मुझे देखना है कि आप कब तक fluid mechanics पढ़ पाते हो। मैं आठ दिन में कवर करा दूंगी, ठीक है, अगर आपके अंदर पेशेंस है आप कवर करके जाओगे और फुल्ली सेटिस्फाइड होके जाओगे, इस बात की गारंटी है। मगर पेशेंस की कमी है बच्चों के अंदर आजकल, तो वो जो है आठ दिन भी दे नहीं पाते हैं, समस्या खड़ी हो जाती है। ठीक है, चलो मेरी एंड से पूरी कोशिश है पूरा खत्म करा दूं। ध्यान से देखो, ध्यान से समझने की कोशिश करिए। ठीक है, मैंने क्या करा है, इतना पोर्शन निकाल के बड़ा बना दिया। यहां से देखो, इसको लीनियर मान लिया है, तो आप देख पा रहे होगे यहां से लाइन खींची, ये लाइन खींच गई। इन दोनों फ्लूइड पार्टिकल्स की वेलोसिटी मैंने क्या ले ली है, u ले ली है और u प्लस डी यू ले ली है। ये दोनों फ्लूइड पार्टिकल को मान लेते हैं कि दोनों dy डिस्टेंस पर ऐसे बैठे हुए हैं, dy डिस्टेंस पर ऐसे बैठे हुए हैं। ठीक है, अब यहाँ पर आपने वेलोसिटी कितनी ली है, u ली है, और यहाँ पर वेलोसिटी कितनी ली है, u प्लस डी यू ली है। ठीक है, मान लो पार्टिकल dt टाइम में ये पार्टिकल यहां से यहां पहुंचा और ये पार्टिकल यहां से यहां पहुंचा dt टाइम में, तो मुझे बताओ उसने कितनी डिस्टेंस कवर करी होगी। आप बोलोगे कि मैम चाल बराबर दूरी बटे समय, आपको दूरी चाहिए, चाल इंटू समय का मल्टीप्लाई करा दो, चाल बराबर दूरी बटे समय ना। viscosity density पर डिपेंड नहीं करती है, बताऊंगी, लिखवाऊंगी, रिलेशन दे के समझाऊंगी कि काहे viscosity density पर डिपेंड नहीं करती है। इंतजार करिए थोड़ा सा, आपको समझ आ जाएगा। ठीक है, तो मुझे बताओ चाल कितनी है, u है, और dt टाइम समय लिया है, तो चाल इंटू समय क्या दे देगा, दूरी दे देगा। तो ये दूरी कितनी होगी, u इंटू डी टी होगी। ठीक है, इतनी दूरी। अगर आप यहां पर देखो तो हम एक लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, पूरी डिस्टेंस अगर आप यहां से यहां तक ऑब्जर्व करोगे तो चाल बराबर दूरी बटे समय, तो दूरी कितनी हो जाएगी, चाल इंटू समय, तो ये आपका बनेगा u plus d u into d t. ठीक है, अब आपको भी पता है कि अगर मैम एक चीज आप ऑब्जर्व करो, अगर ये यू डी टी है तो dt का अंदर मल्टीप्लाई करा के हम इतने हिस्से को क्या लिख सकते हैं, यू डी टी लिख सकते हैं, और बचा हुआ हिस्सा हमारा क्या हो जाएगा, डी यू डी टी हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? ये कितना हो गया, ये u इंटू डी टी हो गया, और बचा हुआ क्या हो गया, d u into d t हो गया। ये हमने यहाँ पर पुट कर दिया। ठीक है, पीडीएफ पीडब्ल्यू की एप्लीकेशन पर मिल जाएगी, और मेरा टेलीग्राम ग्रुप भी आप ज्वाइन कर सकते हो, at the rate Lamia ma'am PW करके, वहां पर भी आपको डिटेल्स मिल जाएंगी। पीडीएफ तो आपको ऐप पर ही मिलेगी। ठीक है, ये चीज हमको यहाँ पर समझ आ गई। U प्लस डी यू डी टी मिला, यू डी टी अलग कर दिया, डी यू डी टी अलग कर दिया। अब यहाँ पर मान लो कि इतना आपको डिफॉर्मेशन देखने को मिला है डी थीटा। ठीक है, अगर आप यहाँ पर देखोगे तो क्लियरली विजिबल है कि ये हमारा क्या है, परपेंडिकुलर है, ये हमारा क्या है, बेस है, ये हमारा क्या है, परपेंडिकुलर है, ये ट्रायंगल बन रहा है, ये परपेंडिकुलर है, ये बेस है। यहाँ पर हम क्या लगा सकते हैं, टैन थीटा। ठीक है, टैन थीटा का फॉर्मूला जरा लगाइए, आपको मिलेगा आपको मिलेगा, मैम एक चीज दिख रही है, हमें मिल रहा है tan d theta is equal to the perpendicular upon base होता है। परपेंडिकुलर कितना है, D U into D T, और बेस कितना हमने कंसिडर करा है, देखो जरा, ये परपेंडिकुलर है, ये बेस है, बेस कितना है, dy है, यहां पर रख दीजिए dy, यहां पर रख दीजिए dy। जब भी एंगल छोटा होता है, जब भी एंगल छोटा होता है तो याद रखो मैथ्स बोलती है कि tan d थीटा को हम approximately equal to the d theta लिख सकते हैं। तो यहां पर आपका आ जाएगा d theta divided by, divided by, यहां से dt नीचे उतार लो, d theta by dt हो गया, और ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका du बटे dy, ठीक है, du बटे dy। तो यहां पर आपको ये एक्सप्रेशन देखने को मिल रहा होगा। यकीन मानो इससे खूब क्वेश्चन बनता है, ठीक है, यकीन मानो इससे खूब क्वेश्चन बनता है, और मैं आपको दिखाऊंगी कि क्वेश्चन कैसे बनते हैं, क्वेश्चन मैं लेके आई हूं, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। ये जो du by dy बेटा आपको मिला है, इसको हम बोलते हैं वेलोसिटी ग्रेडियंट। क्या नाम है इसका, वेलोसिटी ग्रेडियंट। यूनिट पूछता है वेलोसिटी ग्रेडियंट की मीटर प्रति सेकंड, dy क्या है, मीटर है, तो पर सेकंड आपको दोनों की यूनिट देखने को मिलेगी। इसको क्या बोलते हैं, इसके नाम ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको बोलते हैं रेट ऑफ शियर डिफॉर्मेशन। क्या बोलते हैं, rate of shear deformation, rate of shear deformation. क्या है ये, रेट ऑफ शियर डिफॉर्मेशन, या तो फिर आप इसका एक और नाम रख सकते हो, स्ट्रेन रेट, स्ट्रेन रेट, ठीक है, स्ट्रेन रेट या फिर डिफॉर्मेशन रेट भी आप बोल सकते हो। तो दो नाम आप इसके ध्यान रखो। अब मेरी बात समझने की कोशिश करो, आपको भी पता है कि मैम शियर फोर्सेस लगाएंगे तो शियर स्ट्रेसेस पिक्चर में आएंगी और इसी के साथ साथ शियर स्ट्रेन पिक्चर में आएगी। आपने स्ट्रेन की जगह स्ट्रेन रेट क्यों निकाला? इसका रीजन है कि फ्लूइड कंटिन्यूअसली मूव करता रहता है, करता रहता है कि नहीं, कंटिन्यूअस मोशन करता है फ्लूइड। कंटिन्यूअस मोशन जो भी चीज कर रही है वहां पर क्या आप टोटल डिफॉर्मेशन की बात कर सकते हो? नहीं, आपको रेट ऑफ डिफॉर्मेशन की बात करनी पड़ेगी। अगर आप स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में देखोगे तो हम वहां पर स्ट्रेस निकालते हैं, स्ट्रेन निकालते हैं, निकालते हैं कि नहीं निकालते हैं? स्ट्रेस निकालते हैं, स्ट्रेन निकालते हैं, स्ट्रेस निकालते हैं, स्ट्रेन निकालते हैं। जबकि फ्लूइड में हम ऐसा नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि फ्लूइड कंटिन्यूअसली डिफॉर्म होता है और जो भी चीज कंटिन्यूअसली डिफॉर्म हो रही है तो वहां पर हम टोटल डिफॉर्मेशन की बात नहीं करेंगे। वहां पर हम किसकी बात करेंगे? रेट ऑफ डिफॉर्मेशन की, कि टाइम के साथ फ्लूइड किस तरीके से डिफॉर्म हो रहा है। तो हमेशा ध्यान रखना, फ्लूइड के केस में कभी भी डिफॉर्मेशन की बात नहीं होगी, रेट ऑफ डिफॉर्मेशन की बात होगी। कभी भी शियर स्ट्रेन की बात नहीं होगी, रेट ऑफ शियर स्ट्रेन की बात होगी। कभी भी याद रखो स्ट्रेन की बात सिंगल नहीं करने वाले, ठीक है। रेट ऑफ शियर स्ट्रेन भी इसको बोलते हैं, ये भी लिख लो, रेट ऑफ शियर स्ट्रेन।
shear strain, ठीक है। अब यहीं पर कौन कूद पड़ा? न्यूटन बाबा कूद पड़े। न्यूटन बाबा ने बोला हम बताएंगे, हम सिखाएंगे बच्चों को, ठीक है। न्यूटन बाबा ने क्या बोला? हम सिखाएंगे बच्चों को। न्यूटन बाबा ने बोला कि जितनी भी आप शीयर स्ट्रेस लगाओगे, जितनी भी आप shear stress fluid पर लगाओगे, उसी के करस्पॉन्डिंग आपको यहां पर रेट ऑफ डिफॉर्मेशन मिलेगा, रेट ऑफ डिफॉर्मेशन मिलेगा, रेट ऑफ डिफॉर्मेशन मिलेगा। क्या बोला न्यूटन बाबा ने? न्यूटन बाबा ने बोला कि जितना आप शेयर स्ट्रेस लगाओगे उसी के हिसाब से आपको डिफॉर्मेशन रेट मिलने, मिलने लगेगा। होगा कि नहीं होगा? ठीक है। Which depend on velocity gradient. Velocity gradient depend करेगा आपका शेयर स्ट्रेस पर। जितना ज्यादा शेयर स्ट्रेस, आप खुद सोचो ना, जितना ज्यादा फोर्स उतना ज्यादा शेयर स्ट्रेस, उतना ज्यादा डिफॉर्मेशन। आ रही है बात समझ में? किसी भी बॉडी पर जितना फोर्स लगाओगे उतना ही वो डिफॉर्म करेगी। किसी भी फ्लूइड पर जितना फोर्स लगाओगे उतना शेयर स्ट्रेस मिलेगा, उतनी ही ज्यादा आपको डिफॉर्मेशन मिलेगी। तो रेट ऑफ shear deformation जो है that is directly proportional to the shear stress. अब प्रोपोर्शनैलिटी के साथ क्या हम काम कर सकते हैं? ना, हमें इक्वालिटी के साथ काम करना है। तो यहां से क्या करना पड़ेगा, एक कांस्टेंट लेके आना पड़ेगा। इस कांस्टेंट को बोलते हैं म्यू। ये हो जाएगा du by D Y, या फिर आप लिख सकते हो टाउ बराबर mu d theta by d t. वाह, एक्सप्रेशन आ गया, एक्सप्रेशन आ गया। न्यूटन बाबा ने बोला कि वो सारे फ्लूइड, वो सारे फ्लूइड जो न्यूटन्स लॉ ऑफ viscosity, इसी को क्या बोलते हैं? इट, इसी को बोलते हैं Newton's law of viscosity, Newton's law of viscosity, Newton's law of viscosity. कितनी ब्यूटीफुल तरीके से आगे बढ़ रहे हैं हर एक चीज समझते हुए। Newton's law of viscosity, mu क्या है? प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट। किस पे डिपेंड करेगा? फ्लूइड टू फ्लूइड डिपेंड करेगा। किस पर डिपेंड करेगा? Fluid to fluid. देखो जरा ध्यान से, म्यू क्या है? प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट, प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट है। म्यू क्या है? प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट है। इसी को ही क्या बोलते हैं? एब्सोल्यूट viscosity. क्या बोलते हैं बेटा? एब्सोल्यूट viscosity बोला जाता है। इसी का ही एक प्यारा सा नन्हा सा नाम है डायनामिक viscosity. इसी को ही क्या बोलते हैं? डायनेमिक viscosity बोलते हैं। इसी को ही क्या बोलते हैं? डायनेमिक viscosity बोलते हैं। ब्यूटीफुल तरीके से आप इस चीज को समझ सकते हो। किस पर डिपेंड करेगा? फ्लूइड पर। फ्लूइड बदल दोगे viscosity बदल जाएगी, फ्लूइड बदल दोगे viscosity बदल जाएगी। एक बहुत ही बढ़िया सा सवाल पूछा गया, बेहतरीन सा SSC je में सवाल पूछा गया। आप मुझे बताना, अगर मैं यहां पर वाटर की viscosity की बात करूं तो 0.001 वैल्यू मिलती है, और अगर मैं यहां पर एयर की viscosity की बात करूं तो 18 इंटू दस की घात माइनस छह viscosity मिलती है। यूनिट की बात अभी नहीं करेंगे, ठीक है।
यस, एंगुलर डिफॉर्मेशन, बिल्कुल सही बात है। चमक रहा है एकदम। स्ट्रेस फील करवा दीजिए प्लीज। देखो स्ट्रेस फील करने का एक ही तरीका है कि हमने क्या करा, ये फ्लूइड लिया, ठीक है। अब इस फ्लूइड की जो सरफेस है ना, इस सरफेस पर मैं ऐसे फोर्स लगाऊं तो आप खुद सोचो, जब मैं फोर्स कैसे लगाओगे, कोई प्लेट रख दो और प्लेट को आगे घस, आगे बढ़ा दो, आगे वी वेलोसिटी से बढ़ा दो, तो जैसे ही वी वेलोसिटी से आगे बढ़ाओगे तो वो फ्लूइड को आगे लेता हुआ चला जाएगा ना, तो फ्लूइड डिफॉर्म हो जाएगा। तो मैंने आपको पहले ही बोला कि जो शेयर स्ट्रेस है वो क्या होता है, जो शेयर स्ट्रेस है वो क्या होता है, वो आपका होता है forces which is along the cross section. अभी फील कराते हैं, दो मिनट और दो, ठीक है, दो मिनट और दो, सब फील हो जाएगा। अब यहां पर एक सवाल पूछा गया कि जो वाटर की viscosity होती है वो कितने गुना ज्यादा होती है एयर से, तो जरा इन दोनों को डिवाइड करके बताना कितना आंसर आ रहा है, जल्दी से बताइए। झमाझम समझ आ रहा है? क्या ही बात है, क्या ही बात है। बस यही तो चाहिए मुझे, आठ दिन आप मुझे अपने दे दो, मैं आपको अपना सब्जेक्ट दे दूंगी, हिसाब बराबर। आपके आठ दिन मेरे, तीन घंटा डेली, और मेरा सब्जेक्ट आपका, लेवल टॉप नॉच, ठीक है। जल्दी से बताइए। पचपन, ये तो बचपन की बात हो गई, पचपन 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 दशमलव पांच पांच गुना एयर की viscosity से ज्यादा होता है, ठीक है। ये सवाल ऑलरेडी SSC je में पूछा जा चुका है, पचपन गुना सही आंसर था। आज से याद रखियो कि viscosity जो वाटर की होती है वो पचपन दशमलव पांच पांच गुना एयर की viscosity से ज्यादा होती है, ठीक है। आगे समझने की कोशिश करिए, ये तो शेयर स्ट्रेस हो गई, फॉर्मूला हो गया। शेयर स्ट्रेस क्या है, कितने viscosity क्या है। अच्छा viscosity को भी जरा फील करके देखो, अगर मैं यहां से viscosity निकालूं तो ये मिलेगा tau upon D U D theta by D T. इसका मतलब है कि viscosity बताती है कि यूनिट डिफॉर्मेशन के लिए कितनी स्ट्रेस लगानी पड़ेगी। क्या बता रहा है mu? Unit deformation, unit rate of deformation के लिए कितनी स्ट्रेस लगानी पड़ेगी वो viscosity होगी, ठीक है। बिल्कुल बिल्कुल पूरा पोस्टर पे लिखा है, Civil Mechanical कंबाइंड सेशन बेटा चल रहा है, ठीक है। <laughs> आपके बचपन में पचपन आ गया, सही बात है। चलो अब डिस्कस करते हैं यूनिट ऑफ viscosity, ठीक है। ध्यान से समझियो, ध्यान से समझियो, ठीक है। यूनिट ऑफ viscosity एकदम बसा लेंगे दिमाग में आज इस चैप्टर को, भूलना नहीं है किसी को भी, ठीक है, भूलना नहीं है किसी को भी। यूनिट ऑफ viscosity की बात करते हैं बहुत आसानी से। आज आपको वो यूनिट फील होगी, इससे पहले आपको कभी यूनिट फील नहीं होगी हुई होगी। देखो जरा फॉर्मूला क्या आया, म्यू बराबर म्यू बराबर, अच्छा viscosity से भी पहले मैं क्या करती हूं, आपको लीनियर प्रोफाइल बता देती हूं क्या होती है। ध्यान से देखना, इस फॉर्मूला को लगाने के लिए आपको वेलोसिटी प्रोफाइल देना जरूरी है, है कि नहीं है? क्योंकि अगर वेलोसिटी प्रोफाइल नहीं होगी तो Chunnu Lal d u by d y कैसे निकालेंगे? सोच के देखो, सोच के देखो। मान लो उसने u दे दिया y square plus two y, ठीक है, तो आप वेलोसिटी प्रोफाइल से d u by d y निकाल सकते हो, y square का डिफ्रेंसिएशन टू वाई और टू वाई का डिफ्रेंसिएशन टू, तब जाके ये फॉर्मूला लगा पाओगे, तब जाके ये फॉर्मूला लगेगा। अब हर बार जरूरी तो नहीं है बेटा कि आपको वेलोसिटी प्रोफाइल दे ही दे, ऐसा जरूरी है क्या? ऐसा कंपलसरी है क्या कि हर बार वेलोसिटी प्रोफाइल देगा? ना। अगर उसने वेलोसिटी प्रोफाइल नहीं दी और आपसे पूछता है कि शेयर स्ट्रेस निकालो, आपसे पूछता है viscosity निकालो, वेलोसिटी निकालो, कैसे निकालोगे? देखो हमेशा ध्यान रखो, अगर ये जो फिल्म की थिकनेस बन रही है, मान लो एक सरफेस ये है, ये फिक्स्ड सरफेस थी, इसके अंदर क्या था, फ्लूइड था, और एक प्लेट हमने यहां पर और लगा के फ्लूइड को फ्लो कराने के लिए कैसे कराया था देखना जरा। फ्लूइड पर शेयर स्ट्रेस आप किसी दूसरी प्लेट के थ्रू ही लगा सकते हो। ऐसे आपने क्या करा, F फोर्स से, F फोर्स से इस प्लेट को इधर खींचा, इसके अंदर जो फ्लूइड भरा हुआ था वो भी साथ में चल दिया। कह रहा रुको भाई हम भी आ रहे हैं, रुको भाई हम भी आ रहे हैं, ठीक है। और नीचे वाली प्लेट को आपने क्या कर दिया, फिक्स कर दिया। तो ये क्या हो गई, दो प्लेट्स हो गई। ऊपर वाली प्लेट को आपने F4 से ढकेला तो ये कुछ v वेलोसिटी से मूव करी। मान लो ये जो है v वेलोसिटी से मूव करी, ठीक है, v वेलोसिटी से मूव करी, तो अंदर क्या होगा, यहां पर ये फ्लूइड को अपने साथ आगे ले जाएगा, आगे ले जाएगा तो क्या होने वाला है, वेलोसिटी प्रोफाइल बन जाएगी। तो हमेशा ध्यान रखो, अगर ये फिल्म की जो थिकनेस है, मान लो इस फिल्म की थिकनेस को हम क्या मान लेते हैं, h, let us consider इस फिल्म की थिकनेस को हम h कंसीडर कर लेते हैं। अगर ये फिल्म की थिकनेस बेटा कम होगी तो उस केस में आप क्या कर सकते हो, वेलोसिटी प्रोफाइल को लीनियर मान सकते हो। नेग्लिजिबल फिल्म थिकनेस के लिए आप इस वेलोसिटी प्रोफाइल को लीनियर मान सकते हो। मैम ऐसे कैसे, देखो छोटी सी बात समझाती हूँ। कई बार आपने किसी शाफ्ट को किसी हाउसिंग में घूमते देखा होगा, ठीक है ना, जैसे मोटर वगैरह में भी शाफ्ट लगी होती है, वो घूमती है कि नहीं घूमती है? जर्नल के अंदर घूमती है कि नहीं घूमती है बताओ? बहुत सारी जगह शाफ्ट लगी है, फैन में भी शाफ्ट लगी होती है, जर्नल के अंदर घूमती रहती है ऐसे, है कि नहीं, ऐसे घूमती रहती है। इस इन दोनों के बीच में क्या भरा होता है, ऑयल भरा होता है, ताकि लुब्रिकेशन बना रहे। इन दोनों के बीच में क्या होता है, ऑयल भरा होता है। इस ऑयल की थिकनेस अगर आप देखोगे ना, बहुत ही महीन थिकनेस होती है, वेरी नेग्लिजिबल, है कि नहीं, वेरी नेग्लिजिबल। तो इस तरह के केसेस में क्या हम मान सकते हैं कि हमारी जो वेलोसिटी प्रोफाइल पहले ऐसे बन रही थी, क्या हम उसको लीनियर कंसीडर कर सकते हैं इस तरह के केसेस में?
इस तरह के केसेस में तो कर सकते हैं। कहीं पर शाफ्ट रोटेट कर रही है, बाहर क्या है उसकी हाउसिंग है, बीच में ऑयल का आपने लुब्रिकेशन दे रखा है, ग्रीस का लुब्रिकेशन दे रखा है, ये सब फ्लूइड ही तो है। ऑयल ले लो, ग्रीस ले लो, ये सब फ्लूइड ही तो है, है कि नहीं है? सिंपल है। तो इस तरह के केसेस में जो वेलोसिटी प्रोफाइल हमें कर्व मिल रही थी उसको हम लीनियर कंसीडर कर सकते हैं। अब देखना जरा, for a small film, film thickness, for a small film thickness, for a small film thickness, ठीक है, अगर मैं स्मॉल फिल्म थिकनेस की बात करूं तो हम उस केस में वेलोसिटी प्रोफाइल को क्या कर सकते हैं, लीनियर कंसीडर कर सकते हैं। जरा देखिए ध्यान से, बड़ा सा बना रहे हैं जूम करके, मगर इतना बड़ा प्रोफाइल बनेगा नहीं, ठीक है। मान लो यहां की जो थिकनेस है वो कितनी है, वो आपकी एच है, जैसे हमने यहां पर माना एच फिल्म थिकनेस हो गई। ऊपर क्या होगा, जिस वेलोसिटी से ये मूव कर रहा है इसके टॉप पर जरा देखो, इसके टॉप पर कौन सी वेलोसिटी मिलेगी, वी मिलेगी, तो we consider कर लिया। बाकी आप देख सकते हो इस तरीके से लीनियर वेलोसिटी प्रोफाइल आपको मिल जाएगी। यहां पर वेलोसिटी क्या है, जीरो है। अगर यहां पर वेलोसिटी u है तो यहां क्या होगी, u plus D U, u तो जीरो है, सिर्फ du बचेगा। इन दोनों के बीच की डिस्टेंस, दो फ्लूइड पार्टिकल के बीच की डिस्टेंस क्या ले सकते हैं, dy। दो फ्लूइड पार्टिकल के बीच की डिस्टेंस क्या ले सकते हैं, dy। इससे पहले भी लिया था dy। अब देखो दो सिमिलर ट्राइंगल बन रहे हैं, एक ट्राइंगल ये रहा, एक ट्राइंगल ये रहा और एक ट्राइंगल ये रहा। दो छोटे छोटे ट्राइंगल हैं, सेम एंगल शेयर कर रहे हैं। मान लो ये एंगल कुछ थीटा है, ठीक है, मान लो ये एंगल कुछ थीटा है, तो tan theta लगा के हम ये परपेंडिकुलर अपॉन बेस भी लिख सकते हैं, मतलब हम v by h भी लिख सकते हैं, और यही इसी ट्राइंगल के लिए यही एंगल होने वाला है। इसमें परपेंडिकुलर du हो जाएगा, बेस dy हो जाएगा, तो यहां पर मिल जाएगा du by dy। तो याद रखियो स्मॉल फिल्म थिकनेस के लिए हम न्यूटन्स लॉ ऑफ viscosity में du by dy की जगह v by h रख सकते हैं, du by dy की जगह v by h रख सकते हैं। इस केस में जो आपको इक्वेशन मिलती है ये मिलेगी mu du by dy की जगह v by h रख देंगे। शेयर स्ट्रेस क्या होती है, शेयर फोर्स अपॉन एरिया, ठीक है, चाहे टाउ लिख दो, और इसको किसके बराबर कर सकते हैं, म्यू we by H. ये एक सर्वगुण संपन्न इक्वेशन आपके सामने आ चुकी है, चमका, ये एक सर्वगुण संपन्न इक्वेशन आपसे आपके सामने आ चुकी है। बताइए जल्दी से बताइए, यहां तक सभी लोगों को क्लियर है? सभी चुन्नू लाल्स को क्लियर है? ऑल द चुन्नू लाल्स, ठीक है, अब देखना जरा, ये सब एरिया वेरिया कहाँ का कंसिडर कर रहे हैं, देख लो, ये भी समझ लो। इसके अंदर फ्लूइड भरा हुआ है, ऊपर एक प्लेट होगी इस तरीके से लगी होगी, ठीक है। तो प्लेट का जो ये वाला एरिया है ना, जो कांटेक्ट में है, बॉटम वाला एरिया, ये एरिया ए कंसीडर कर रहे हैं। फ्लूइड के अलोंग जो फोर्स लग रहा होगा, मतलब इस प्लेट को इधर खींचने के लिए जो फोर्स लगाया होगा वो फोर्स कंसीडर करेंगे। प्लेट जिस डायरेक्शन में मूव कर रही होगी वो वेलोसिटी कंसीडर करेंगे, जो फ्लूइड होगा उसकी viscosity कंसीडर करेंगे, और दो प्लेट के बीच की जो डिस्टेंस होगी वही हमारी एच होने वाली है, ठीक है। तो यहां से एकदम क्लियरली आपको दिखनी चाहिए ये बात कि इस प्लेट की तो थिकनेस अभी आपको दिख रही है, अगर आप पीछे इसको करके ऐसे बनाओगे तो ये प्लेट कुछ ऐसी होगी, ठीक है, ये प्लेट आपकी कुछ ऐसी होगी। तो इसका जो, इस प्लेट का जो बॉटम वाला एरिया होगा ना, जो फ्लूइड के कांटेक्ट में होगा, फ्लूइड के कांटेक्ट में होगा वो एरिया है। जिस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है वो फोर्स है, जिस डायरेक्शन में प्लेट मूव करेगी उस डायरेक्शन का फोर्स, जो इसके बीच में फ्लूइड होगा उसकी viscosity है, जिस वेलोसिटी से प्लेट मूव कर रही होगी वो वेलोसिटी है, ठीक है। अब यूनिट पर आ जाते हैं, अब यूनिट पर आ जाते हैं। देखो इसी फॉर्मूला से अगर मैं म्यू निकालूं तो म्यू कितना आ जाएगा, F by A into H by V, ठीक है। यूनिट ऑफ viscosity ही निकालने जा रहे हैं यहां पर, ठीक है। अब देखो जरा, सबसे पहले क्या करते हैं, एफ बाई ए की यूनिट क्या होती है, पास्कल होती है, ठीक है। ये तो शेयर स्ट्रेस है ना, फोर्स अपॉन एरिया पास्कल लिख सकते हैं। और ध्यान से देखो एच क्या है, मीटर है, और ये क्या है, मीटर प्रति सेकंड है। तो आप देख सकते हो एक मीटर से मीटर चल, कट जाएगा, सेकंड ऊपर चला जाएगा, एक यूनिट मिली पास्कल सेकंड। और इसको अगर आप पास्कल को न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर लिखना चाहो तो लिख सकते हो, आपको एक यूनिट मिलेगी न्यूटन सेकंड प्रति मीटर स्क्वायर। ये यूनिट कौन सी है, एसआई यूनिट है। पास्कल सेकंड बोल लियो, पास्कल सेकंड बोल लियो, या तो फिर न्यूटन सेकंड प्रति मीटर स्क्वायर बोल लियो, ठीक है। दोनों बातें एक ही हैं, दोनों बातें एक ही हैं। आगे समझियो, इसी चीज को थोड़ा और चेंज करके लिखते हैं। अगर आप न्यूटन सेकंड प्रति मीटर स्क्वायर देखोगे, न्यूटन सेकंड प्रति मीटर स्क्वायर यूनिट आई है ना, न्यूटन क्या होता है, किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, यही तो होता है न्यूटन। एक ऑलरेडी सेकंड रखा है और नीचे मीटर स्क्वायर रखा हुआ है, तो देखो metre second, metre square second square cut जाएगा, एक और यूनिट आ गई किलोग्राम प्रति मीटर सेकंड, इसको क्या बोलते हैं, एम के एस यूनिट। क्या ही बात है, ठीक है, क्या ही बात है। देखो भाई यहां पर हमने क्या करा, mu d u by d y को वी बाई एच से इस फॉर्मूला में रिप्लेस कर दिया, ठीक है। फिर यहां से म्यू निकालो तो एफ बाई ए, एच ऊपर चला जाएगा, वी नीचे आ जाएगा, सबकी यूनिट पुट करी, एसआई यूनिट पुट मिल गई। फिर न्यूटन को किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर में लिख दिया, एम के एस यूनिट मिल गई। अब देखियो जरा, अब देखियो जरा, ठीक है, यूनिट क्या आ गई हमारे पास, किलोग्राम प्रति मीटर सेकंड। अब हमको सीजीएस यूनिट चाहिए जिसमें हम किलोग्राम को ग्राम में रखेंगे, तो एक किलोग्राम में कितने ग्राम होते हैं, हजार ग्राम होते हैं, डिवाइडेड बाय एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, ठीक है, तो ग्राम पर सेंटीमीटर सेकंड आपकी यूनिट हो गई। सौ से ये सौ कट जाएगा, कितना बच गया, टेन ग्राम पर सेंटीमीटर सेकंड। ये जो ग्राम पर सेंटीमीटर सेकंड आपको दिख रहा है ना, इस यूनिट को हम बोलते हैं सीजीएस यूनिट। इस यूनिट को क्या बोलते हैं बेटा, सीजीएस यूनिट बोलते हैं, इसको सीजीएस यूनिट बोलते हैं और इसी को ही पॉइज बोलते हैं। सीजीएस यूनिट का इसका एक नाम है पॉइज करके, डाइन नहीं पॉइज, ठीक है, पॉइज बोलते हैं। अब देखो ध्यान से समझना, आपने देखा कि एक किलोग्राम प्रति मीटर सेकेंड दस ग्राम प्रति सेंटीमीटर सेकेंड के बराबर है और ग्राम प्रति सेंटीमीटर सेकेंड को ही पॉइज बोला जाता है। पॉइज कुछ अलग नहीं है, ये तो बस रटवाने का एक बहाना है कि इसकी यूनिट पॉइज भी ले लो। Poise is the CGS unit, चाहे आप इसको ग्राम पर सेंटीमीटर सेकेंड बोल लो चाहे पॉइज बोल लो। अब ग्राम पर सेंटीमीटर सेकेंड बड़ा है ना, शॉर्टकट मार दो, पॉइज बोल दो सीधा। तो हमको क्या समझ आया, हमको समझ आया कि एक किलोग्राम प्रति मीटर सेकंड जो है वो टेन पॉइज के बराबर होता है, क्योंकि ग्राम पर सेंटीमीटर सेकंड को मैंने पॉइज रख दिया। तो कभी भी पॉइज अगर आपको देता है और आपको एमकेएस यूनिट पर जाना है और एमकेएस सीजीएस के एसआई के भी बराबर है, तो हमेशा ध्यान रखना एक बटे दस, दस उधर भेज दो, ग्राम प्रति मीटर सेकंड के बराबर हो जाएगा। समझ आया? तो ये यूनिट कन्वर्जन जो है सबको, पूरी दुनिया को रटना पड़ता है, मगर आपको रटने की जरूरत नहीं है, ठीक है। एमकेएस को वापस से एक्सप्लेन कर देते हैं। देखो एक न्यूटन क्या होता है, यहां पर लिखती हूं, एक न्यूटन क्या, न्यूटन को क्या लिख सकते हैं, एमजी। एमजी क्या है, एम किलोग्राम है और जी मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर है। इसका मतलब है एक न्यूटन को आप एक किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर लिख सकते हो। न्यूटन को किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, सेकंड वैसे ही आ गया, मीटर स्क्वायर वैसे ही आ गया, मीटर सेकंड मीटर सेकंड एक एक कट गया, एमकेएस यूनिट आ गई। अब इसको सीजीएस में जब बदला तो किलोग्राम को ग्राम करा तो एक हजार ग्राम आ गया, मीटर को सेंटीमीटर करा सौ सेंटीमीटर आ गया, सौ से सौ कट गया, दस बच गया। ये जो ग्राम प्रति सेंटीमीटर सेकंड है ना, this is the CGS unit और इसी को ही हम पॉइज बोलते हैं, ठीक है, इसी को ही हम पॉइज बोलते हैं। अब देखो ये एमकेएस क्या है, एसआई क्या है, सीजीएस क्या है, ये सारे इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स हैं, ठीक है, ये सारे इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स हैं। जब आप फिजिक्स में एक चैप्टर पढ़ोगे यूनिट एंड कन्वर्जन, तो वहां पर आपको ये सारे स्टैंडर्ड्स समझाए जाते हैं, ठीक है। ये इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स हैं, इनके बेसिस पर ही यूनिट को डिफाइन करा जाता है कि अगर हम पास्कल न्यूटन की बात करेंगे तो एसआई है, किलोग्राम में चलेंगे तो एमकेएस कहलाता है, ग्राम सेंटीमीटर इन सब में चलेंगे तो सीजीएस यूनिट सिस्टम आपका कहलाता है। ये यूनिट सिस्टम है, इसको आप फिजिक्स में पढ़ते हो, ठीक है। तो एक पॉइज जो है एक one by ten gram metre second बोल लो, किलोग्राम मीटर सेकंड बोल लो, चाहे पास्कल सेकंड बोल लो, चाहे न्यूटन सेकंड प्रति मीटर स्क्वायर बोल लो, ठीक है। समझ आ गया? कुछ नहीं समझ आ रहा, पढ़ाई छोड़ दियो। अगर ये समझ नहीं आया, दुनिया का कोई भी मास्टर आपको समझा नहीं सकता, ठीक है। दुनिया का कोई भी मास्टर आपको समझा नहीं सकता, ठीक है। अब एक बच्चे ने बोला था कि मैम density और viscosity में क्या कोई रिलेशन है? ना जी, कोई रिलेशन नहीं है। नोट करके लिख लो, नोट करके लिख लो, ठीक है। ध्यान से सुनना मेरी बात। There is no relation, there is no relation between density, there is no relation between density and dynamic viscosity, dynamic viscosity, ठीक है। अगर आप मेरी बातों पे ज्यादा ध्यान दोगे तो आप अच्छे से सारी चीजें समझ जाओगे, ठीक है। बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, आठ दिन में खत्म कराना है। मैं चाहती हूँ हर एक चीज आपको पढ़ाऊं, तो थोड़ी स्पीड तो आपको देखनी ही पड़ेगी मेरी, ठीक है, वरना कुछ खत्म नहीं हो पाएगा। अगर density की बात करूं बेटा, तो सबसे ज्यादा density किसकी थी? मरकरी की थी। उसके बाद density किसकी थी? ग्लिसरीन की थी बारह सौ साठ। फिर density किसकी थी? एच टू ओ की थी एक हज़ार। फिर density किसकी थी? ऑयल की थी, है कि नहीं। उसके बाद density किसकी थी? एयर की थी। सबसे कम density किसकी थी? एयर की थी। ये रिलेशन होता है density में, ठीक है जी। ये रिलेशन किस में होता है? density में होता है। इसी तरीके से अगर आप viscosity को देखोगे ना, तो सबसे ज्यादा viscosity आपको ग्लिसरीन की देखने को मिलेगी। ग्लिसरीन की viscosity सबसे ज्यादा होगी। उसके बाद आपको यहां पर ऑयल की viscosity देखने को मिलेगी। उसके बाद यहां पर आपको मरकरी की viscosity. क्या इन दोनों में कोई रिलेशन दिख रहा है? बताइए। <clears throat> दस बजे तक क्लास चलेगी, दस बजे तक क्लास आपकी चलने वाली है। क्या आपको इन दोनों में कोई रिलेशन देखने को मिल रहा है? बताओ कि density बढ़ रही है तो viscosity घट रही है, या कुछ आपस में रिलेशन देखने को मिल रहा हो? नहीं ना, कोई रिलेशन नहीं देखने को मिल रहा है। इसमें देखो, इसमें ग्लिसरीन इधर है, इसमें दूसरे नंबर पर है, इसमें वाटर तीसरे नंबर पर है, इसमें चौथे नंबर पर है। तो ये जो है ना, ये रिलेशन होता है, और दोनों के बीच में आप देख सकते हो कोई भी स्टैंडर्ड रिलेशन नहीं है। तो ऐसा बिल्कुल भी सोचना आप बंद कर दीजिए कि जिसकी density ज्यादा है उसकी viscosity भी ज्यादा होगी, दोनों अलग हैं। फिर ठीक है, भूल जाते हैं भाई, अभी इतनी जल्दी पढ़ रहे हो कि भूलोगे नहीं क्योंकि exam पास में है, ठीक है। अब देखो एक और viscosity होती है जिसका नाम है काइनेमेटिक viscosity. काइनेमेटिक viscosity, इसको सुन लो, बहुत इंपॉर्टेंट है।
देखो जी, लिक्विड और गैसेस का जो बिहेवियर है ना वो आर डिफरेंट। लिक्विड्स को अगर आप देखोगे तो लिक्विड्स में आपको कोहेसिव फोर्सेस देखने को मिलेंगे, मॉलिक्यूलर बॉन्ड्स देखने को मिलेंगे, जबकि गैसेस को अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो वहां पर मॉलिक्यूल्स के पास में रैंडम मोशन होता है, मतलब वहां पर मॉलिक्यूलर मोमेंटम ज्यादा है। मेरी बात को ध्यान से सुनियो, ठीक है। एनएचपीसी exam में क्वेश्चन था कि हाँ विद इन्वर्सली होता है, बट उसमें दोनों ऑप्शन था, तो उसमें कंडीशन में क्या करना होता है अभी डिस्कस करते हैं। Variation of viscosity with temperature, आपको आपका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। चलो ध्यान से सुनो, काइनेमेटिक viscosity क्या है ना, काइनेमेटिक viscosity का फॉर्मूला होता है डायनेमिक viscosity अपॉन density, ठीक है जी, डायनेमिक viscosity अपॉन density. अब इसकी यूनिट क्या है, इसकी यूनिट है किलोग्राम प्रति मीटर सेकेंड, और इसकी यूनिट क्या है, किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब। जब आप सॉल्व करोगे केजी केजी कट जाएगा, एक मीटर कट जाएगा, यूनिट मिलेगी मीटर स्क्वायर प्रति सेकेंड। ये जो यूनिट है ये यूनिट मोमेंटम डिफ्यूसिविटी की भी होती है। अभी समझाती हूँ मोमेंटम डिफ्यूसिविटी क्या है। ये जो यूनिट है ये मोमेंटम डिफ्यूसिविटी की भी होती है। मोमेंटम डिफ्यूसिविटी का मतलब है कि एक मॉलिक्यूल दूसरे मॉलिक्यूल को कितना मोमेंटम ट्रांसफर कर सकता है। मोमेंटम ट्रांसफर क्या है, मान लो मैं यहां पढ़ा रही थी, ठीक है, मैं यहां पढ़ा रही थी, पीछे से सिमरन मैम आई दौड़ते दौड़ते मुझे धक्का मार दिया। <laughs> ऐसे करेंगे नहीं मैम, ठीक है, बट ये मान लो पीछे से सिमरन मैम आई और सिमरन मैम ने मुझे दौड़ते दौड़ते आई और मेरे से टकरा गई, तो क्या मेरी मेरे पास कुछ वेलोसिटी आ जाएगी क्या? क्या मैं आगे लड़खड़ा जाऊंगी? सोच के बताओ। बिल्कुल। तो सिमरन मैम ने क्या करा, अपने मोमेंटम को मुझ में ट्रांसफर कर दिया। सिमरन मैम दौड़ती दौड़ती आई, मेरे से टकरा गई, तो अपने मोमेंटम को उन्होंने मेरे तरफ ट्रांसफर कर दिया, तो ये क्या कहलाएगा, momentum diffusivity. Ability of the Simran ma'am to transfer the momentum. कितनी मैम के पास एबिलिटी थी मेरे को मोमेंटम ट्रांसफर करने की, ये कहलाती है मोमेंटम डिफ्यूसिविटी। ठीक है, आ गई होगी बात समझ में, ठीक है ना, आ गई होगी बात समझ में कि एक मॉलिक्यूल दूसरे मॉलिक्यूल से टकराएगा। तो एक चीज समझ आती है कि डायनेमिक viscosity जो है ये तो आपका शेयर स्ट्रेस से रिलेटेड है, ये तो फ्लूइड की लेयर से रिलेटेड है, तो डायनेमिक viscosity लिक्विड्स में ज्यादा डोमिनेट करती है। तभी आपने एक चीज ऑब्जर्व नहीं करी कि जब मैंने दोनों की viscosity आपको लिखवाई तो आपने देखा कि वाटर की viscosity 55 गुना ज्यादा थी एयर से। <laughs> सिमरन मैम गिर जाएंगी। <laughs> सही बात है, सिमरन मैम तो एक्चुअल में गिर जाएंगी मैम। <laughs> ठीक है, तो डायनेमिक viscosity लिक्विड्स में डोमिनेट करती है, जबकि काइनेमेटिक viscosity अगर आप देखोगे तो ये गैसेस में डोमिनेट करती है, क्योंकि काइनेमेटिक viscosity किसके बारे में बात करती है, मोमेंटम डिफ्यूसिविटी की। किसके बारे में बात करती है, मॉलिक्यूलर ट्रांसफर की, और मॉलिक्यूलर ट्रांसफर की एबिलिटी गैसेस में ज्यादा है, लिक्विड्स में कम है।
<laughs> क्या यार ये बताओ, तुम लोग सिमरन मैम की तारीफ कर रहे हो मेरी बुराइयां कर रहे हो, ये बताओ, हैं ये क्या चल रहा है भाई? तो देखो भाई, अगर आप देखोगे तो density वाटर की ज्यादा है, ठीक है, वाटर की density ज्यादा है, एयर की density कम है, तो याद रखो एयर की काइनेमेटिक viscosity ज्यादा होगी as comparison to the water. तो काइनेमेटिक viscosity जो है ये गैसेस में डोमिनेट करती है और डायनेमिक viscosity जो है वो लिक्विड्स में डोमिनेट करती है। दूसरी चीज मैं बताऊं, डायनेमिक viscosity तो density का फंक्शन नहीं है जी, डायनेमिक viscosity तो density का फंक्शन नहीं है, मगर काइनेमेटिक viscosity आप देख सकते हो ये density का फंक्शन है। Density बढ़ेगी तो काइनेमेटिक viscosity घट जाएगी, density घटेगी तो काइनेमेटिक viscosity बढ़ जाएगी। <laughs> आ गई बात समझ में? आ गई बात समझ में? जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। यहां तक चमक गया सभी लोगों को? यहां तक चमक गया सभी लोगों को? जल्दी से बताओ। सात बजे से डेली क्लास चलेगी दस बजे रात तक, और एक दिन में एक चैप्टर अपन लोग खत्म करेंगे, ठीक है। इसीलिए जल्दी जल्दी चल रहे हैं ताकि सारी चीजें आपकी टाइमली खत्म हो जाएं, ठीक है। अच्छा, एक चीज आपसे और पूछेगा, जैसे मैंने यहां पर डायनेमिक में रिलेशन दिया ना, ऐसे काइनेमेटिक्स में भी पूछ लेता है कि, तो याद रखियो, मैं आपको डायरेक्ट बता देती हूँ, एयर की जो काइनेमेटिक viscosity होती है ना, पंद्रह गुना ज्यादा होती है वाटर से। यही छोटे छोटे सवाल पूछता है, प्रॉब्लम आ जाती है। डायनेमिक viscosity अगर आपको कभी निकालनी हो, ठीक है, तो याद रखो रेडवुड विस्कोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। ये मैं, मैं यहां पर लिखे दे रही हूं, रेडवुड विस्कोमीटर यहां पर अपन लोग यूज करेंगे। Redwood viscometer is use to measure, वैसे तो काफी सारे हैं मगर एक लिख लो, डायनेमिक viscosity, कि डायनेमिक viscosity को मेजर करने के लिए रेडवुड विस्कोमीटर का इस्तेमाल अपन लोग कर लेते हैं, ठीक है जी, याद रखो। अब डिस्कस करते हैं variation of viscosity with respect to pressure and temperature, उसके बाद टाइप्स ऑफ फ्लूइड की तरफ अपन लोग चलेंगे, ठीक है। चलो, variation of viscosity with respect to temperature, थोड़ा मुझे और फास्ट चलना पड़ेगा ताकि मैं सारी चीजें कवर करा दूं। वेरिएशन ऑफ viscosity विद, ये सवाल एनएचपीसी में भी आया, अभी मैं समझा दूंगी, बस खेला खत्म हो जाएगा, खेला खत्म हो जाएगा, ठीक है। सारे क्वेश्चंस तो मेरे नोट से ही आ गए थे। <laughs> पीडीएफ वगैरह आपको पीडब्ल्यू के ऐप पर और मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी, ठीक है। अभी ध्यान से मेरी बात सुनिए और समझिए।
प्रेशर के टर्म में कभी भी कोई आपसे बोलता है कि viscosity का चेंज क्या होगा, तो हमेशा ध्यान रखियो प्रेशर के रिस्पेक्ट में वेलोसिटी का चेंज अप्रोक्सीमेटली नेग्लिजिबल है। ठीक है, मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देती हूं। अगर आपने कोई viscosity निकाली, मान लो आपने डायनेमिक viscosity निकाली वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर, तो आपकी ये जो डायनेमिक viscosity है ये टू टाइम्स हो जाएगी जब आप प्रेशर एक हज़ार एटमॉस्फेरिक कर दोगे। मतलब प्रेशर में आपने थाउजेंड टाइम चेंज करा, तब viscosity में टू टाइम चेंज मिला। ठीक है भाई, मैथमेटिक्स है, कैसे हिंदी में बताऊं। हाँ, fluid mechanics का दोनों का सिलेबस सेम है, फिर आप लोग ओसीएफ की तरफ चल देते हो, मैकेनिकल वाले एचएम पर रुक जाते हैं। ठीक है, तो देखो जरा आप चेंजेस देखो, एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर जो viscosity थी, आपने जब प्रेशर में एक हज़ार गुने का डिफरेंस लिया तब जाके आपकी viscosity में टू टाइम डिफरेंस आया। ठीक है, आपकी viscosity में टू टाइम्स डिफरेंस आया। इसी तरीके से काइनेमेटिक viscosity को जरा देखो, अगर काइनेमेटिक viscosity आपने वन एटीएम पर ली है तो ये काइनेमेटिक viscosity दस से पंद्रह प्रतिशत आपकी बढ़ जाती है जब आप जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है ये सत्तर गुना कर देते हो, सेवेंटी टाइम्स। अंदाजा लगा पा रहे हो? कह सकते हैं, कह सकते हैं variation of viscosity is negligible. Variation of viscosity जो होगा, variation of viscosity with pressure, ठीक है, with pressure is negligible, with pressure is negligible, is negligible. ठीक है, तो प्रेशर के साथ अपन लोगों को बात करनी ही नहीं है, सीधी बात कर लेते हैं टेम्परेचर के साथ। ठीक है, टेलीग्राम चैनल नहीं पता है तो मैं लिख देती हूं, जाओ फटाफट ज्वाइन कर लो ताकि कल से कोई भी टेलीग्राम ग्रुप ना पूछे। ठीक है, चलो इसको देख लो जब तक मैं आपको लिखवाती हूं टेम्परेचर के साथ। अगर आप यहां पर लिक्विड्स और गैसेस को ऑब्जर्व करोगे, सबसे पहले ये देखो फैक्टर, फैक्टर इफेक्टिंग viscosity. ठीक है, बहुत ही इजी है, फैक्टर इफेक्टिंग viscosity. तो हमारे पास क्या है, दो तरीके के फ्लूइड है बेटा, दो तरीके के फ्लूइड हैं। पहला फ्लूइड आपका क्या है, लिक्विड है। पहला फ्लूइड क्या है, लिक्विड है। दूसरा फ्लूइड क्या है, गैसेस है। दूसरा फ्लूइड क्या है, गैसेस है। अगर आप दोनों को देखोगे, दोनों का नेचर अलग है। लिक्विड्स में मॉलिक्यूलर बॉन्ड्स होते हैं, मॉलिक्यूल पास-पास होते हैं, तो यहां पर कौन सा फोर्स डोमिनेट करता है, cohesive force. Intermolecular force same same particles के बीच में लग रहा है तो कोहेसिव फोर्स बोलते हैं। ठीक है, गैसेस के केस में आपने देखा मॉलिक्यूल्स दूर दूर हैं मगर लगातार रैंडम मोशन कर रहे हैं, लगातार मॉलिक्यूलर ट्रांसफर कर रहे हैं, मॉलिक्यूलर मोमेंटम ट्रांसफर कर रहे हैं। मॉलिक्यूलर मोमेंटम ट्रांसफर को एगिटेशन भी बोलते हैं। तो याद रखो यहां पर आपका मॉलिक्यूलर मोमेंटम डोमिनेट करता है।
ठीक है, मॉलिक्यूलर मोमेंटम डोमिनेट करता है। अब टेम्परेचर का इफेक्ट जरा बताती हूँ, एक लाइन में समझ जाओगे, एक लाइन में आप समझ जाओगे। सबसे पहले बात करते हैं लिक्विड की, ठीक है। लिक्विड के केस में आपने टेम्परेचर को बढ़ाया, जैसे ही आप टेम्परेचर को बढ़ाओगे तो मॉलिक्यूल किससे बंधे हुए हैं, बॉन्ड से बंधे हुए हैं। मॉलिक्यूल एक दूसरे से किससे बंधे हुए हैं, बॉन्ड से बंधे हुए हैं। तो जैसे ही आप एनर्जी दोगे तो ये एनर्जी खा के बॉन्ड्स तोड़ने लगेंगे। जैसे ही बॉन्ड्स टूटने लगेगा तो क्या होगा, मॉलिक्यूल दूर दूर जाएँगे, दूर दूर जाएँगे तो क्या होगा, फ्लो इजी हो जाएगा। फ्लो कैसे इजी हो गया मैम? अरे भाई जो रुकावट थी वो बॉन्ड ही तो था, भूल गए वो चीज, भूल गए वो एक छोटा सा जोक भूल गए। जब दो लोग एक दूसरे से बंधे होते हैं, कहाँ जा रहे हो, क्यों जा रहे हो, कब तक आओगे, तुम्हारा <laughs> जाना जरूरी है क्या, तुम्हारी जगह कोई और नहीं जा सकता, तुमको ही क्यों जाना है। आ रही है बात समझ में? बॉन्ड, रेजिस्टेंस, रुकावट, टेम्परेचर बढ़ा, एनर्जी मिली, बॉन्ड टूट गया, तो अब ये फ्री टू मूव है ना, अब ये फ्री टू मूव है, तो फ्लो बिकम इजी। और फ्लो की बाधा, फ्लो की बाधा ही तो viscosity है। अगर फ्लो इजी हो गया है तो viscosity घट जाएगी। टेम्परेचर बढ़ाने पर viscosity क्या है, घट जाती है। टेम्परेचर बढ़ाने पर viscosity घट जाती है। ठीक है जी, ये चीज ध्यान रखिए। गैसेस की बात करते हैं, गैसेस की बात करते हैं। गैसेस को अगर आप देखोगे, आपने टेम्परेचर बढ़ाया, जैसे ही आपने टेम्परेचर बढ़ाया तो मॉलिक्यूलर मोमेंटम बढ़ गया। ठीक है, ये बिल्कुल वैसी ही बात है कि मान लो, मान लो यहां पर एक बड़ी सी स्क्रीन लगी है, ओपनहाइमर चल रही है, ठीक है, ओपनहाइमर चल रही है, यहां पर सारे लोग मस्त एकदम बैठे हुए हैं, मजे ले रहे हैं पॉपकॉर्न के साथ, ठीक है, सब एकदम लाइन से बैठे हुए हैं। एक गेट एंट्री का था, यहां से एंट्री कर ली, पिक्चर खत्म हो गई, एग्जिट कर ली। सारे लोग इस, इस, इस लाइन से उठे, पहले ये निकल गए, फिर ये निकल गए, फिर ये निकल गए, फिर ये निकल गए। अभी क्या हुआ, कोई बोल दिया कि भाई जो ओपनहाइमर में एटॉमिक बॉम्ब बनाया जा रहा था वो यहीं पर रखा हुआ है। क्या होगा, तुरंत दौड़ लगाओगे तुम लोग, ठीक है ना, तुरंत दौड़ लगाओगे। फिर ये नहीं होगा कि पहले ये लोग जाएँगे फिर ये जाएँगे ना, ये वाले पहले भागेंगे, कहेंगे मैं दूर हूं दरवाजे से, मुझे सबसे पहले दौड़ लगानी है। तो सारे जाके क्या होने वाले हैं, सबका मोमेंटम बढ़ गया और सारे जाके दरवाजे पर क्या होंगे, स्टक कर जाएँगे। इसका मतलब है मॉलिक्यूलर मोमेंटम बढ़ा तो फ्लो में बाधा आई। लाइन बना के जाओगे तो आराम से निकल जाओगे। तभी तो ट्रैफिक पूरा सिग्नल बनाया जाता है, लाल बत्ती देख के रुक जाओ, हरी बत्ती देख के चल पड़ो, पीली बत्ती देख के गाड़ी स्टार्ट कर लो। आ रही बात समझ में? ठीक है।
समझ आ रही है कि नहीं? तो जैसे जैसे मॉलिक्यूलर मोमेंटम आपका बढ़ेगा, आपका फ्लो जो है वो डिफिकल्ट हो जाता है। गैसेस में उल्टी कहानी चलती है, फ्लो बिकम डिफिकल्ट, फ्लो में डिफिकल्टी आ जाएगी, फ्लो में बाधा आ जाएगी, बाधा आएगी तो viscosity बढ़ जाएगी। याद रखियो गैसेस में टेम्परेचर बढ़ाओगे viscosity बढ़ेगी, टेम्परेचर घटाओगे viscosity घट जाएगी। लिक्विड में टेम्परेचर बढ़ाओगे viscosity घट जाएगी और टेम्परेचर घटाओगे तो viscosity बढ़ जाएगी। ठीक है, बस ये एक सिंपल सी बात है जो आपको यहां पर ध्यान रखनी है। ठीक है, जो आपको यहां पर ध्यान रखनी है। अच्छा, काइनेमेटिक viscosity भी ऐसे ही बिहेव करती है, उसके लिए कुछ अलग से याद मत रखना। टेम्परेचर बढ़ाओगे तो काइनेमेटिक viscosity भी लिक्विड की घट जाएगी और टेम्परेचर बढ़ाओगे तो काइनेमेटिक viscosity गैसेस की बढ़ जाएगी, सेम बिहेवियर। ठीक है, हाँ, I am I am kind of Hollywood fan, अच्छी लगती है कुछ पिक्चर्स, पिक्चर्स जो है अच्छी बनाते हैं वो लोग, तो देख लेते हैं। ठीक है, तो लिक्विड हो गया, गैसेस हो गया, इसकी viscosity समझ गए। दो चीजें और बता देती हूँ, दो चीजें और बता देती हूँ। यहां पर viscosity है, यहां पर टेम्परेचर है। viscosity टेम्परेचर के साथ घट भी रही है, बढ़ भी रही है। बढ़ किस में रही है? गैसेस में। घट किस में रही है? लिक्विड में। ग्राफ भी याद रखना। <clears throat> एक चीज और बता दूं, अगर आप विस्को डायनेमिक viscosity का वेरिएशन देखोगे तो अंडर रूट टेम्परेचर होता है, काइनेमेटिक viscosity का देखोगे तो टी अंडर रूट टेम्परेचर होता है। ठीक है, ये एक्सप्रेशंस हम लोग किससे बनाते हैं? काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस से बनाते हैं। आप डायरेक्ट याद रख लो। ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल एमपीपीएससी AE के लिए भी ये एकदम वरदान साबित होने वाला है। viscosity समझ आ गई सारे बच्चा लोगन को? जल्दी बताइए, चमका कि नहीं चमका? अब आगे चलते हैं, बात करते हैं टाइप्स ऑफ फ्लूइड। नौ बज रहा है, types of fluid, surface tension, capillarity बस बचा हुआ है, खत्म कर देंगे। मार्वल फैन है, बहुत ही बढ़िया, गजब, thank you, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। कंटिन्यूअसली लोग देख रहे हैं, ये मेरे लिए एक आ, एक एक एप्रिसिएशन है, उसके लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आपसे कहूँगी कि आज अगर आपने तीन घंटा मुझे दिए हैं, आप अगले आठ दिन भी ऐसा ही कर लेना, वरना आज की मेहनत बेकार हो जाएगी। ठीक है, मैं आठ दिन, मैं बताऊं, मेरा बारह से दो क्लास था, पाँच से सात क्लास था, जो बच्चे पढ़ रहे हैं अशोका में जानते हैं, और अब सात से दस है। ठीक है, तो सात घंटा डेली मैं इसी एनर्जी के साथ पढ़ा रही हूँ। अगर आप थोड़ा पढ़ लेंगे तो मेहनत जो है सफल हो जाएगी, ऐसा नहीं लगेगा कि भाई समय चला गया। ठीक है, अगर बेटा हम फ्लूइड्स की बात करें तो दो तरीके के सिंपल फ्लूइड्स का क्लासिफिकेशन आप कर सकते हो। दो तरीके के simple fluid, ideal fluid, real fluid, ideal fluid, real fluid. ठीक है, दो तरीके के होते हैं। इसमें तो आपको ऐसी नई नई चीजें पता चलेंगी, मजा ही मजा है, मजा ही मजा है। ठीक है, समझाती हूं, अब ध्यान से देखियो, ठीक है। फ्लूइड एक बार समझ गए, उसके बाद surface tension और कैपिलैरिटी में कच्छू नहीं है, 20 मिनट में टॉपिक खत्म हो जाएगा, ठीक है। एक आपका बेटा होता है आइडियल फ्लूइड। आइडियल फ्लूइड देखो, आइडियल फ्लूइड वो फ्लूइड होते हैं जिनमें कोई भी रेजिस्टेंस ना हो। आइडियल फ्लूइड कौन से फ्लूइड है? जिसमें कोई भी रेजिस्टेंस ना हो, कोई रेजिस्टेंस नहीं। कोई रेजिस्टेंस नहीं मींस कोई भी viscosity नहीं होगी, कोई भी शेयर स्ट्रेसेस नहीं होंगी। आइडियल फ्लूइड वो फ्लूइड होंगे जिनका surface tension भी जीरो होगा, जिनमें कोई भी कंप्रेसिबिलिटी नहीं होगी, जिनमें जो क्या होंगे, इररोटेशनल होंगे। एक साथ ही मैं सब कुछ बता दे रही हूं। दुनिया का जितनी अच्छाई है वो आइडियल फ्लूइड में है। शर्मा जी का लड़का है, आइडियल फ्लूइड क्या है? शर्मा जी का लड़का है। दुनिया की सारी अच्छाई उसी में है और दुनिया की सारी बुराई हम लोगों में है, हम बुरे हैं, ठीक है, मगर ये बहुत अच्छा है। इसकी viscosity भी जीरो है, टाउ भी जीरो है, सिग्मा भी जीरो है, बीटा भी जीरो है। ये एक इरोटेशनल काइंड ऑफ फ्लो है, काइनेमेटिक्स में समझ आ जाएगा, मगर लाइन से मैं सारी चीजें लिखवा दे रही हूं। इसका बल्क मॉडुलस देखोगे तो आपको इनफाइनाइट देखने को मिलेगा, इनकम्प्रेसिबल है, इरोटेशनल है, जीरो रेजिस्टेंस, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, देखो viscosity जीरो को बोलते हैं इनविस्किड। इनविस्किड, इनविस्किड का एक और मतलब होता है नॉन विस्कस, ठीक है। तो आपको पता है कि ये सिर्फ काल्पनिक है, ठीक है, ये सिर्फ काल्पनिक फ्लूइड है, एक्चुअल में ऐसे फ्लूइड्स आपके एग्जिस्ट नहीं करते हैं, एक्चुअल में ऐसे फ्लूइड्स आपके एग्जिस्ट नहीं करते हैं। दूसरे क्या है, रियल है, इन्हीं को ही हमें डिस्कस करना है। इनको अगर आप देखोगे ये दो प्रकार के आपको मिलेंगे, एक वो होंगे जो न्यूटन बाबा को फॉलो करेंगे, न्यूटन बाबा की इज्जत करेंगे, ठीक है, और दूसरे वो होंगे जो कहेंगे अपनिच भगवान है, न्यूटन बाबा को नहीं मानेंगे, ठीक है। तो एक वो हैं जो न्यूटन बाबा को फॉलो कर लेते हैं और एक वो हैं जो न्यूटन बाबा को फॉलो नहीं करते हैं। जो न्यूटन बाबा को फॉलो करेंगे वो न्यूटोनियन बन जाएंगे, न्यूटोनियन फ्लूइड कहलाएंगे, ठीक है। और ये क्या होगा, नॉन न्यूटोनियन हो जाएंगे, नॉन न्यूटोनियन, ठीक है। नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड की जो स्टडी है, इसकी स्टडी को हम लोग क्या बोलते हैं, रियोलॉजी बोलते हैं, पूछा जा चुका है। Study of non Newtonian fluid is known as the rheology. जो न्यूटोनियन फ्लूइड होंगे वो किसको फॉलो करेंगे, tau is equal to mu d u by d y, इसको फॉलो करेंगे। अच्छा, जो नॉन न्यूटोनियन होंगे फिर वो किसको फॉलो करेंगे, वो कहेंगे अपनिच भगवान है, अपनी खुद की इक्वेशन बनाएंगे। तो ये क्या हो जाएगा, टाउ बराबर A d u by d y की whole power n plus b हो जाएगा, है कि नहीं, प्लस बी हो जाएगा, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ओस्टवाल्ड डी वैले लॉ, ठीक है।
ठीक है भाई, बताते हैं भाई, कैटेगरी के बारे में बात करते हैं। पहले मैं सिलेबस चैप्टर खत्म कर दूं, फिर पांच मिनट आपके सिर्फ बात सुनूंगी और आपको गाइड करूंगी, ठीक है। अभी के लिए फिलहाल इस पे फोकस कर लीजिए, आपके लिए भी जरूरी है ये चीज। ये न्यूटन्स लॉ ऑफ viscosity को फॉलो करते हैं, ये ओस्टवाल्ड डी वेले लॉ को फॉलो करते हैं। पहले मैं आपको न्यूटोनियन फ्लूइड दिखा दूं। क्या मैम जितने भी फ्लूइड हम fluid mechanics में यूज करते हैं क्या सब न्यूटोनियन है? यस, सारे फ्लूइड न्यूटोनियन है। एग्जाम्पल में देखो, चाहे मरकरी की बात कर लो, चाहे ऑयल की बात कर लो, चाहे एयर की बात कर लो, ग्लिसरीन की बात कर लो, all the fluids are Newtonian fluids. और लिखवा देती हूं, एक और क्वेश्चन पूछा गया, इथाइल एल्कोहल, इथाइल एल्कोहल क्या था? न्यूटोनियन था, ठीक है। इथाइल अल्कोहल न्यूटोनियन फ्लूइड था, पता नहीं कितने लोगों ने न्यूटोनियन लगाया, but this will be the Newtonian fluid. Mercury, oil, air, glycerine, water, H two O लिख लो बेटा जी, एच टू ओ लिख लो, ठीक है। ये सारे फ्लूइड्स आपके क्या हैं? ये सारे फ्लूइड्स आपके क्या हैं? न्यूटोनियन फ्लूइड्स आपके कहलाते हैं। मतलब fluid mechanics में हम न्यूटोनियन फ्लूइड का इस्तेमाल करते हैं, नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड की स्टडी को क्या बोलते हैं? रियोलॉजी बोलते हैं, ठीक है। Civil में fluid mechanics नहीं है, क्या ही बात है प्रदीप, बहुत ही शानदार जबरदस्त आंसर। Fluid mechanics है ही नहीं, आप तो एकदम आउट ऑफ द बॉक्स चल रहे हो। आगे सुन लो मेरी बात, ठीक है। तो ये समझ आ गया। अब हम लोग डिस्कस करते हैं न्यूटोनियन फ्लूइड को थोड़ा अलग से। न्यूटोनियन फ्लूइड वो फ्लूइड हैं जिनकी viscosity चेंज नहीं होती है एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर, ठीक है, एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर। ध्यान से सुनियो, ठीक है, ध्यान से समझियो। अगर मैं न्यूटोनियन फ्लूइड की बात करूं, सबसे इंपॉर्टेंट चीज याद रखना, mu is constant, mu is constant, mu change नहीं होगा, mu is constant at a particular temperature. एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर, टेम्परेचर बदलोगे तो बिल्कुल चेंज हो जाएगा, मगर एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर म्यू चेंज नहीं होने वाला, ठीक है। ध्यान से सुनो, न्यूटन्स लॉ ऑफ viscosity क्या है? Tau is equal to mu d u by d y, ठीक है। तो टाउ किस पे होगा? वर्टिकल एक्सिस पर होगा। D u by d y क्या होगा? हॉरिजॉन्टल एक्सिस पर होगा, क्योंकि ये इक्वेशन तो एकदम ऐसी लग रही है ना, y बराबर एम एक्स, तो चाहे d u by d y रख लो, चाहे d theta by d t रख लो, ध्यान से समझियो, ठीक है। <laughs> ध्यान से समझियो, ध्यान से समझियो, बताएंगे बेटा, बोला तो पढ़ लो, पहले पढ़ लो, फिर उसके बाद पूछ लेना। एक चीज समझो, अगर मैं स्ट्रेस और rate of shear strain diagram पर ग्राफ बनाना चाहूं न्यूटोनियन फ्लूइड का, तो कैसा ग्राफ बनेगा? क्योंकि देखो अगर ये इक्वेशन y बराबर mx है तो ये y हो गया, ये आपका क्या हो गया m हो गया, ये क्या हो गया x हो गया। तो आप मुझे बताओ कि viscosity किसको रिप्रेजेंट करेगी? स्लोप को। viscosity किसको रिप्रेजेंट करेगी? स्लोप को। और अगर न्यूटोनियन फ्लूइड का म्यू चेंज नहीं हो रहा है, इसका मतलब है स्लोप कांस्टेंट होगा, और अगर स्लोप कांस्टेंट होगा तो लाइन लीनियर होगी, लीनियर बिहेवियर शो होगा। इसका मतलब है जिसकी जितनी ज्यादा viscosity उसका उतना ज्यादा स्लोप, सीधी बात है। अरे भाई जी, मोटिवेशनल जी, हमको डिमोटिवेट कर देंगे क्या आप? थोड़ा इंतजार कर लीजिए, आपको गाइड कर देंगे, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। इसका मतलब है अगर मैं यहां पर खूब सारी लाइंस बना दूं, खूब सारी लाइंस बना दूं, खूब सारी लाइन बना दूं, तो मैं लाइन देख के ही बता दूंगी, मैं लाइन देख के ही बता दूंगी कौन सा फ्लूइड कहां पर रखा जाएगा। एयर की viscosity सबसे कम यहां पर रख दो, फिर उसके बाद जरा देखो viscosity का रिलेशन अभी बताया ना, देखो जरा एयर का सबसे कम, फिर वाटर, मरकरी, ऑयल, ग्लिसरीन, ठीक है, रखो जरा, रखो जरा, वाटर, मरकरी, ऑयल, और सबसे ज्यादा viscosity किसकी है? ग्लिसरीन की है, तो यहां पर GLY लिख दो, ठीक है जी। तो इस तरीके से आप देख सकते हो इसका म्यू सबसे कम है, फिर इसका म्यू उससे ज्यादा है, फिर इसका म्यू उससे ज्यादा है, फिर इसका म्यू उससे ज्यादा है, और इसका म्यू उससे भी ज्यादा है। जिसकी viscosity जितनी ज्यादा होगी उतना ज्यादा उसका स्लोप होगा, और सारे के सारे न्यूटोनियन फ्लूइड स्ट्रेट लाइन को फॉलो करेंगे passing through the origin. Clear हो गया? न्यूटोनियन फ्लूइड चमक गया होगा, स्लोप भी चमक गया होगा, सारी चीजें, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, अब बात करते हैं नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड्स की, ठीक है। तो ये पिक्चर जो बनी है बना रहने दो। नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड्स को हम क्लासिफाई करते हैं, दो तरीके के क्लासिफिकेशन है, एक होता है टाइम डिपेंडेंट, एक टाइम इंडिपेंडेंट होता है, ठीक है। तो ध्यान रखो, यहां पर लिखवा देती हूं, नॉन न्यूटोनियन के दो क्लासिफिकेशन होंगे, एक आपका होगा टाइम इंडिपेंडेंट, ठीक है, और दूसरा क्लासिफिकेशन क्या होगा, टाइम डिपेंडेंट। एक ही पेज पर इस वजह से लिख रही हूं क्योंकि ज्यादा से ज्यादा कंटेंट कंसाइज हो जाए, कम नंबर ऑफ पेजेस में आप सब सीख जाओ। टाइम इंडिपेंडेंट में पहला आता है डाइलेटेंट, ठीक है, दूसरा आता है स्यूडोप्लास्टिक, क्या लिखते हैं, स्यूडोप्लास्टिक, ठीक है, स्यूडोप्लास्टिक। और तीसरा क्या होगा, बिंगम प्लास्टिक, ठीक है, यहां पर लिख देते हैं। तीसरा क्या हो जाएगा, स्यूडोप्लास्टिक, दिख रहा है सभी लोगों को, बिंगम प्लास्टिक, ठीक है जी। अब इसके अलावा हमने दूसरा क्या पढ़ा, टाइम इंडिपेंडेंट ना, तो यहां पर लिख देते हैं टाइम, टाइम इंडिपेंडेंट बेसिकली, ठीक है।
Time dependent, time dependent में आपको दो फ्लूइड ध्यान रखने हैं। पहला क्या होता है? थिक्सोट्रॉपिक, थिक्सोट्रॉपिक, और दूसरा आपका क्या होता है? रियोपैक्टिक, रियोपैक्टिक। बस ये पांच फ्लूइड समझ जाइयो, सारा खत्म हो जाएगा। पांच फ्लूइड समझ जाइयो, सब खत्म हो जाएगा, ठीक है। इसके एग्जाम्पल्स अभी याद करा दूंगी, फिर नहीं भूलोगे, ठीक है। चलो सबसे पहले मैं बात करती हूं डाइलेटेंट की। पहला देख लो, आपको कुल मिला के कंडीशंस याद रखनी है। एन की वैल्यू डाइलेटेंट, ठीक है। तो इक्वेशन तो देखो सारे फ्लूइड ओस्टवाल्ड डी वेले लॉ को फॉलो करेंगे। ओस्टवाल्ड डी वेले लॉ क्या है? Tau is equal to A D U by D Y की पावर एन प्लस बी, ठीक है। हमेशा याद रखियो डाइलेटेंट फ्लूइड वो फ्लूइड होते हैं, डाइलेटेंट फ्लूइड वो फ्लूइड होते हैं जिनमें एन की वैल्यू ग्रेटर देन वन हो और बी की वैल्यू जीरो हो जाए, ठीक है। अगर एन की वैल्यू ग्रेटर देन वन और बी की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है, ठीक है, हाँ पीपीटी मैं आपको सब जगह प्रोवाइड कर दूंगी, टेंशन ना लो। एन की वैल्यू ग्रेटर देन वन, बी की वैल्यू जीरो हो जाएगी तो डाइलेटेंट हो जाएगा। इस इक्वेशन में जरा कंडीशन पुट करिए, आपको इक्वेशन मिलेगी टाउ बराबर ए। मैं क्या करती हूँ, यहां से एक D U by D Y बाहर निकाल लेती हूँ, तो जैसे ही मैं एक D U by D Y बाहर निकालूंगी, इसमें से एक कम हो जाएगा, एन माइनस वन हो जाएगा, और एक d u by D Y बाहर आ जाएगा और बी जीरो हो गया है। सो यू कैन सी एक इक्वेशन हमें बनके मिल गई, ठीक है। अगर मैं इसको न्यूटोनियन से बेटा कंपेयर करा दूं, अगर मैं इसको न्यूटोनियन से कंपेयर करा दूं तो आपको भी पता है कि म्यू की जगह कौन ले लेगा, ये value tau is equal to the mu d U by D Y बनाना है, तो ये d u by d y किस, ये म्यू किसके बराबर हो जाएगा, ये म्यू किसके बराबर हो जाएगा, ये म्यू बराबर हो जाएगा A d U by d Y की whole power n minus one. और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, म्यू एपरेंट। एपरेंट क्यों बोला, क्योंकि नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड की जो viscosity है वो लगातार चेंज होती रहती है, इसी वजह से मैंने इसको एपरेंट viscosity बोला, नॉर्मल viscosity नहीं बोला। This is known as the apparent viscosity. अब आप खुद सोच के देखो, अगर n की वैल्यू वन से बड़ी है तो n जैसे जैसे बढ़ेगा, क्या ये वैल्यू पॉजिटिव में बढ़ने वाली है? ये वैल्यू बढ़ेगी तो viscosity भी बढ़ेगी। viscosity है क्या, स्लोप है। viscosity क्या है, स्लोप है। अब ध्यान से समझना इस बात को, अगर viscosity बेटा आपका स्लोप है और आप डाइलेटेंट का ग्राफ बनाओ, ठीक है, आप क्या करो, डाइलेटेंट का ग्राफ बनाओ, तो आप खुद सोचो डाइलेटेंट में n की वैल्यू हमेशा वन से बड़ी है, ये वन से बड़ी है तो ये जो पावर है हमेशा पॉजिटिव होगी। अगर हमेशा पॉजिटिव होगी तो शीयर क्या होने वाली है, बढ़ने वाली है। शीयर क्या होने वाली है, बढ़ेगी। जैसे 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 n बढ़ेगा शीयर बढ़ेगी, एपरेंट viscosity बेसिकली बढ़ेगी।
तो इसका मतलब है अगर viscosity स्लोप है तो ऐसा ग्राफ बनाओ जिसमें स्लोप बढ़ता हुआ नजर आए, ऐसा ग्राफ बनाओ जिसमें स्लोप बढ़ता हुआ नजर आए। वैसा ग्राफ कैसे बनाओगे? ये जरा टेंजेंट डालो, जरा टेंजेंट डालो, टेंजेंट डालो जरा, ये देखो जरा, ठीक है, हर जगह टेंजेंट डाल दो, हर जगह टेंजेंट डाल दो, यहाँ टेंजेंट डाल दो बेटा, ठीक है, कहीं पर भी आप टेंजेंट डालोगे आपको स्लोप बढ़ता हुआ नजर आने वाला है। देखो हॉरिजॉन्टल से यहाँ इतना स्लोप है, यहाँ इतना स्लोप है, यहाँ इतना स्लोप है, लगातार स्लोप बढ़ रहा है। इसका मतलब है डाइलेटेंट फ्लूइड के केस में, डाइलेटेंट फ्लूइड के केस में आपका ये ग्राफ बन के आता है। अब ऐसे सारे फ्लूइड जिसमें आप फोर्सेस अप्लाई करो और उसकी viscosity बढ़ जाए, वो सब डाइलेटेंट फ्लूइड कहलाएंगे। जैसे कि पहला एग्जाम्पल आप देख रहे हो ऑब्लिक, ऑब्लिक, ठीक है, पहला एग्जाम्पल आप यहां पर देख पा रहे होगे, हमने क्या लिया है, ऑब्लिक ले लिया है। ऑब्लिक क्या होता है, घर पे भी आप बना सकते हो, वो जो होता है ना भुट्टे का आटा, उसमें पानी मिला के बना लो, स्लरी बना लो, ठीक है, धीमे से हाथ डालोगे पूरा अंदर चला जाएगा, घूंसा मारोगे तो अंदर हाथ नहीं जाने वाला, ठीक है। तो ऑब्लिक क्या है, एक आपका डाइलेटेंट मटेरियल है। यहाँ पर आप एक दलदल देख रहे होगे, इसको क्या बोलते हैं, वेट सैंड बोलते हैं। दलदल टाइप का आपको देखने को मिल रहा है। इस दलदल पर अगर आप, ठीक है, बेसिकली फोर्सेस लगाओगे, ज्यादा फोर्सेस लगाओगे तो आप अंदर नहीं जाओगे, मगर अगर आप चुपचाप ऐसे बैठे रहोगे, ठीक है, तो फिर इसकी viscosity दूसरी मिलेगी। बट जैसे ही आप फोर्सेस लगाओगे तो viscosity आपकी क्या होने वाली है, और बढ़ने लगेगी। मतलब दलदल में हाथ पैर मारे तो फ्लूइड और जकड़ लेगा आपको, ठीक है। तो स्लोप इंक्रीजिंग बनने वाला है और बाकी आप चीजें यहां पर देख सकते हो। इसके अलावा भी कुछ एग्जाम्पल्स आप याद रख सकते हो। क्विक सैंड हो गई, ठीक है, क्विक सैंड वेट सैंड बोल सकते हो, ऑब्लिक हो गया। इसके अलावा कौन से एग्जाम्पल हैं, बटर हो गया, बटर पिघला के ले लो, मिलाते रहो मिलाते रहो, थोड़ी देर बाद बटर क्या होगा, जमने लगेगा। बटर क्या होगा, जमने लगेगा। शुगर एंड सॉल्ट सॉल्यूशन मिलाते रहो, क्या होगा, बढ़ जमने लगेंगी चीजें, ठीक है, उसकी उसकी viscosity बढ़ने लगेगी। तो इसी को ही हम क्या बोलते हैं, शीयर थिकनिंग बोलते हैं, कि फ्लूइड हमारा क्या हो रहा है, थिक होता जा रहा है। This is known as the shear thickening fluid. पहली बात तो ये समझ आ गई। दूसरी बात क्या समझ आ गई, चाहे आप ओब्लिक का एग्जाम्पल ले लो, चाहे आप बटर का एग्जाम्पल ले लो, चाहे आप शुगर एंड सॉल्ट का एग्जाम्पल ले लो, शुगर एंड सॉल्ट का एग्जाम्पल ले लो, suspension of rice starch, suspension जो, जो सस्पेंशन ऑफ राइस स्टार्च का मतलब होता है चावल का आटा लो और उसमें पानी मिला दो तो धीमे धीमे गाढ़ा हो जाएगा, ठीक है। Suspension of rice starch etcetera, वो सारे फ्लूइड जिसमें फोर्स लगाने से viscosity बढ़ जाए सब डाइलेटेंट कहलाएंगे।
ठीक है, समझ आ गई बात। आगे देखो भाई, आगे देखो, अगले फ्लूइड की तरफ चलते हैं। अगला फ्लूइड हमारा क्या है, स्यूडोप्लास्टिक है। अब इसी फ्लो में सारे फ्लूइड आपको समझ आ जाने चाहिए, ठीक है, इसी फ्लो में सारे फ्लूइड आपको समझ आ जाने चाहिए। पहला क्या है, डाइलेटेंट है, और दूसरा क्या है, स्यूडोप्लास्टिक है। स्यूडोप्लास्टिक फ्लूइड, ध्यान से सुनियो मेरी बात, ठीक है, स्यूडोप्लास्टिक फ्लूइड ध्यान से सुनियो। स्यूडोप्लास्टिक फ्लूइड में अगर आप देखोगे तो कंडीशन ध्यान रखनी है, कंडीशन खूब पूछी जाती है। इसमें क्या है, n की वैल्यू ग्रेटर की जगह लेसर हो जाएगी और b यहां पर भी आपका जीरो होगा, ठीक है, b आपका यहां पर भी जीरो होने वाला है। आगे देखो, अगर इक्वेशन देखोगे ओस्टवाल्ड डी वैले लॉ, a हो गया, du by dy की whole power n plus b हो गया। इसमें जरा कंडीशन पुट करिए, आपको मिलेगा टाउ बराबर a। मैं यहां से du by dy बाहर निकाल लेती हूं तो पावर कितनी बच जाएगी, n माइनस वन। सेम वही काम कर रही हूं जो वहां करा है, b की वैल्यू जीरो हो गई। ये क्या बन गया, ये टाउ बन गई, म्यू बन गया। इसको हम क्या बोलेंगे, म्यू एपरेंट बोलेंगे, साथ में हो जाएगा du by dy। तो आप देख सकते हो एग्जैक्टली न्यूटोनियन फ्लूइड जैसी इक्वेशन बन गई है, मगर यहाँ पर म्यू जो है वो कांस्टेंट ना होके n के साथ चेंज हो रहा है। इसकी वैल्यू कितनी है, a du by dy की whole power n minus one. जो वहां नहीं समझ पाया वो यहां पर इसको वापस से समझ सकता है। अब आप खुद सोच के देखो, अगर n की वैल्यू एक से कम है तो ये पावर हमेशा निगेटिव होगी। हमेशा ध्यान रखो टू की power minus one, minus two, minus three, ये वैल्यू छोटी होती जा रही है, पॉइंट फाइव हो जाएगी, वन बाई फोर हो जाएगा, पॉइंट टू फाइव हो जाएगी, जीरो पॉइंट वन टू फाइव हो जाएगी। लगातार वैल्यू आपकी क्या होती है, छोटी होती जाती है। इसका मतलब है जब भी कभी निगेटिव में पावर बढ़ती है, जब भी कभी निगेटिव में पावर बढ़ती है तो हमेशा क्या देखने को मिलता है, हमेशा क्या देखने को मिलता है, viscosity कम हो जाएगी, वैल्यू घटती हुई दिखती है। ठीक है, ऊपर से बोर्ड क्लियर नहीं है, है क्लियर तो दिख रहा है मुझे, ठीक है जी। तो ऐसे सारे फ्लूइड जिसमें फोर्सेस लगाने पर viscosity घट जाए, जैसे घर में खांसी हो गई <clears throat> खांसी हो गई और आपने क्या बोला, आपने बोला कि भाई सिरप पीना है, सिरप ले आए, तो मम्मी ने बोला कि रखा हुआ सिरप है, शेक कर लेना फिर पीना। जैसे ही आप सिरप को शेक करते हो उसकी कंसिस्टेंसी जो होती है वो पतली हो जाती है। तो सिरप क्या है, एक स्यूडोप्लास्टिक फ्लूइड है, ठीक है। ब्लड एक स्यूडोप्लास्टिक फ्लूइड है, ब्लड पर आप फोर्स लगाओगे और पतला होता चला जाएगा। वो जैकी चैन की मूवी देखी है ना, जैकी चैन की मूवी देखी है, ऐसे गला काटता है, ऐसे चेहरे पे सारा ब्लड आ जाता है, ऐसा करके पोंछ लेता है, ये हो गया साफ, एक ही बार में पूरा चेहरा साफ हो जाता है। क्योंकि जब वो चेहरे पे हाथ मारता है तो क्या होता है, फ्लूइड जो भी ब्लड लगा होता है हाथ पड़ने की वजह से उस पर शेयर स्ट्रेसेस लगती है और उसकी viscosity कम हो जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से आप थोड़ा सोच सकते हो, थोड़ा सा मतलब फील कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसा ग्राफ बनाएंगे, ऐसा ग्राफ बनाएंगे, ऐसा ग्राफ बनाएंगे जिसकी viscosity घट रही है, ठीक है, जिसकी viscosity घट रही हो, जिसकी viscosity घट रही हो, ठीक है। तो देख सकते हो लगातार viscosity का मतलब ही यही है, ग्राफ पर जो स्लोप होगा वही viscosity होगी, तो लगातार viscosity आपकी क्या है, घट रही है, ठीक है। थैंक यू वेरी मच, बहुत सारी तारीफें कर रहे हो, मुझे बस थोड़ी सी शर्म आ जाएगी, ठीक है, इतनी इतनी शर्म आ जाएगी कि फिर मेरा पढ़ाना मुश्किल हो जाएगा। देखो भाई, ब्लड हो गया, मिल्क हो गया, पेंट हो गया, सिरप हो गया, ठीक है, सिरप हो गया, ब्लड हो गया, मिल्क हो गया, पेंट हो गया, सिरप हो गया, पेपर पल्प हो गया, रबर हो गया, पेपर पल्प, रबर हो गया, etcetera. All these are the pseudoplastic fluids, ठीक है। बिंगम प्लास्टिक को याद रखियो, बिंगम प्लास्टिक जरा देख लियो, ठीक है। बिंगम प्लास्टिक फ्लूइड कौन से फ्लूइड होते हैं? ये भैया बड़े इंटरेस्टिंग से फ्लूइड होते हैं, आपके घर में भी हैं, सारे फ्लूइड आपके घर में हैं। Bingham plastic, Bingham plastic fluid वो फ्लूइड होते हैं जिसमें जब तक आप पहले कुछ शेयर स्ट्रेसेस नहीं लगाओगे बाहर नहीं आएंगे, ठीक है। आप बोलोगे बाहर आ जाओ, बाहर आ जाओ, कहेंगे ना बाहर तो नहीं आने वाले। तो इसमें बी जो है वो जीरो नहीं होता है। ओस्टवाल्ड डी वैले लॉ क्या है, A D U by D Y की whole power N plus B, N की वैल्यू वन पुट कर देंगे तो हमको मिलेगा tau is equal to A D U by D Y plus B. ये इक्वेशन आपको बिंगम प्लास्टिक में देखने को मिलेगी। इसको अगर आप कंपेयर कराओगे तो आपको कंपेयर कराना पड़ेगा y बराबर एम एक्स प्लस सी, ठीक है। ग्राफ बनाओगे तो कैसा बनने वाला है, अब यहां पर आपको दिख रहा है कि मैम इंटरसेप्ट मिलेगा, ओरिजिन से ग्राफ पास नहीं होने वाला, ग्राफ जो है वो सर्टेन इंटरसेप्ट से पास होगा, यहां से ग्राफ आपका पास होने वाला है। तो आप अच्छे से देख सकते हो यहां से लेकर यहां तक की जो वैल्यू है यही तो इंटरसेप्ट सी होता है। इससे पता क्या चला, पता है, इससे हमें क्लियरली दिखा, ठीक है, इससे हमें क्लियरली दिखा कि भैया जी इस तरह के फ्लूइड को अगर फ्लो कराना है तो इतनी स्ट्रेस पहले लगानी पड़ेगी। कभी देखा है आपने टूथपेस्ट को ऐसे उल्टा करा और टूथपेस्ट बाहर आ गया? कभी नहीं। आप ट्यूब को पीछे से दबाओगे तब जाके टूथपेस्ट आएगा। ये जो केचप है, बॉटल खोल के उल्टा करो नहीं आता, पीछे से बॉटल को टैप करा, ठीक है ना। जैसे कि अगर ये बॉडी है, बेसिकली केचप की बॉटल है, ऐसे करोगे नहीं निकलेगा, पीछे से टैप करते हो आप, टैप करोगे तब केचप महाराज जी जो हैं बाहर आएंगे और आपकी मैगी पर गिर पड़ेंगे, ठीक है। तब केचप महाराज जी बाहर आएंगे, आपकी मैगी पर गिर पड़ेंगे। चाहे चॉकलेट ले लो, केचप ले लो, ठीक है, इसी के साथ मस्टर्ड सॉस जो होता है उसकी बात कर लो, आप टूथपेस्ट की बात कर लो, ठीक है ना, इसी के साथ साथ आप ड्रिलिंग मड की बात कर लो, क्ले की बात कर लो, जैम की बात कर लो, ये सारे के सारे एग्जाम्पल्स ऐसे एग्जाम्पल्स हैं जिसमें इनिशियल स्ट्रेस की जरूरत होती है, तो इसको हम बोलते हैं initial threshold, initial threshold stress, ठीक है। ये क्या होती है, मिनिमम अमाउंट ऑफ स्ट्रेस होती है जो रिक्वायर्ड है फ्लूइड के फ्लो के लिए, जो कि रिक्वायर्ड है फ्लूइड के फ्लो के लिए, ठीक है जी। तो यहां पर ध्यान रखियो, ये सारे एग्जाम्पल्स और भी लिख देती हूं, जैसे मैंने बताया मस्टर्ड सॉस, मस्टर्ड सॉस, ठीक है, मैंने आपको क्या बताया, जैम बताया, जैम की भी सेम ही हालत है, क्ले बताया, etcetera, all these are the examples of Bingham plastic fluid. बाकी सामने आपका चॉकलेट बनी है, केचप बना है, टूथपेस्ट बना है, ये सब एग्जाम्पल तो इसके है ही है, ठीक है। हाँ, इसी के साथ जैसे कि इस बच्चे ने बड़ा अच्छा नाम याद दिलाया मुझे कि यहाँ पर क्या हो रहा है, viscosity कम हो रही है, तो इसको हम लोग शीयर थिनिंग भी बोलेंगे। उसको क्या बोल रहे थे, थिकनिंग, इसको बोलेंगे शीयर थिनिंग फ्लूइड, ठीक है। तो सीडोप्लास्टिक को शीयर थिनिंग भी बोल सकते हैं। एक छोटा सा क्लासिफिकेशन और है टाइम के साथ, इससे आपके झगड़े भी सुलझ जाएंगे, ठीक है। एक टाइम के साथ और कैलकुलेशन है, इससे आपके पर्सनल झगड़े भी सुलझ जाएंगे। देखो भाई, यहां पर viscosity लेंगे और यहां पर ड्यूरेशन लेंगे, मतलब अब देखने जा रहे हैं कि ड्यूरेशन के साथ, ठीक है, ड्यूरेशन ऑफ टाइम, ड्यूरेशन के साथ कैसे viscosity आपकी चेंज होती है। तो कई बार ऐसा होता है जैसे कि जेके व्हाइट पुट्टी, जिप्सम, ठीक है, आपने देखा होगा, आपने उसकी स्लरी बनाई, पानी का घोल बनाया और घोल बनाने के साथ साथ आपने थोड़े टाइम के लिए छोड़ दिया तो viscosity बढ़ गई। ऐसे ही viscosity घट भी सकती है, ठीक है, viscosity बढ़ भी सकती है और viscosity आपकी घट भी सकती है। बीच में क्या समस्या है, इस महाशय को क्या समस्या है भाई बीच में लाइन खींचने में, ठीक है। तो अगर viscosity बढ़ रही है तो हम बोलते हैं रियोपैक्टिक। एग्जाम्पल क्या बताया, जिप्सम, ठीक है। दूसरा क्या होता है, थिक्सोट्रॉपिक। अगर viscosity घट जाए, viscosity आपकी क्या हो, घट जाए तो थिक्सोट्रॉपिक कहलाएगा। तो इसका मतलब क्या है, लिपस्टिक, ठीक है। Lipstick is the example of thixotropic fluid. इसी वजह से लड़कियों को तैयार होने में थोड़ा समय लगता है, क्योंकि पहले वो लिपस्टिक लगाती हैं, फिर वो इंतज़ार करती हैं, टाइम के साथ viscosity घटाती हैं। जब viscosity लिपस्टिक की घट जाती है तो वो ग्लॉसी हो जाती है, शाइनी हो जाती है और उसमें चला जाता है बहुत सारा टाइम, ठीक है। तो याद रखियो कि लिपस्टिक क्या है, एक थिक्सोट्रॉपिक फ्लूइड है और इसको समय लगता है ग्लो करने में, इसको समय लगता है अपने फॉर्म में आने में। That's why this is the thixotropic fluid, ठीक है। प्रिंटर इंक की बात करूं तो प्रिंटर इंक को हम सीडोप्लास्टिक में भी रखते हैं, थिक्सोट्रॉपिक में भी रखते हैं, ठीक है। तो ये एक थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल आंसर है प्रिंटर इंक का, इसको हम एक में नहीं रख सकते, ठीक है। आगे बात समझ में? <clears throat> ठीक है, चलो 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 आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। और अब अपन लोग डिस्कस करते हैं किसके बारे में, कंप्रेसिबिलिटी के बारे में। जल्दी से समझ लियो, कंप्रेसिबिलिटी का मतलब क्या है, कोई बता सकता है मुझे? कंप्रेशन एबिलिटी। इतनी डिटेल में इतनी जल्दी बहुत मुश्किल है कि आप चीजें कवर कर पाओ, ठीक है। इसी वजह से क्लास में अटेंटिव रहो और ध्यान से सुनते रहो, ठीक है। <laughs> ध्यान से सुनते रहो, ठीक है जी, हाँ ठीक है। चलो, कंक्रीट जो होगा ये एक आपका रियोपेक्टिक हो जाएगा, ठीक है। टाइम के साथ कंक्रीट हार्ड होता जाता है। हम्म, चलो, हम्म <laughs> हाँ डिटेल में ही पढ़ा रही हूँ, ट्रस्ट मी, डिटेल में डिटेल कोर्स चल रहा है पूरा। मैं चाह रही हूँ अगर मेरा यूट्यूब बच्चा भी मुझे देख रहा है ना तो क्वेश्चन करके आए, और क्वेश्चन तभी लगेंगे जब आप डिटेल में पढ़ोगे। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। कंप्रेसिबिलिटी क्या है? यूनिट प्रेशर चेंज करूं तो वॉल्यूम में कितना फ्रैक्शनल चेंज आएगा, वो कंप्रेसिबिलिटी है। ऐसे डायरेक्ट समझ लियो ना, वो सब तो बाद में लिख लेंगे। इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, बहुत डिटेल में कोर्स चल रहा है बेटा, ट्रस्ट करो और लगे रहो। आठ दिन बाद बातचीत करेंगे, एकदम मस्त तरीके से सब्जेक्ट खत्म करके जाओगे सेटिस्फैक्शन के साथ, ठीक है। ये तो सब चुन्नू चुन्नू, ये तो चुन्नू लाल वाला टॉपिक चल रहा है, अभी काइनेमेटिक्स आने दो, डायनेमिक्स आने दो, मजे ही मजे हैं, फ्लूइड में मजे ही मजे हैं, ठीक है। तो ध्यान से देखो, पहले फ्लूइड क्या था, इसके अंदर था, तो इसका कुछ वॉल्यूम था, था कि नहीं था, कुछ वॉल्यूम था। मान लो इनिशियल वॉल्यूम कितना था इसका, we one था। फिर आपने क्या करा, इस पे फोर्स लगा के इसके प्रेशर को चेंज करा, ठीक है, इस पे फोर्स लगा के इसके प्रेशर को चेंज करा। मान लो आपने डीपी प्रेशर का चेंज यहां पर दिया, तो जैसे ही प्रेशर का चेंज दिया, जैसे ही प्रेशर का चेंज दिया तो इसका वॉल्यूम चेंज हो गया, ये कंप्रेस हो गया, तो मान लो we to volume आ गया, ठीक है। तो कंप्रेसिबिलिटी हमको क्या बोलती है, कंप्रेशन एबिलिटी बताती है कि कोई भी फ्लूइड कितना कंप्रेस हो जा, हो सकता है। ये किसके बारे में बात करती है, कंप्रेशन एबिलिटी की।
Compression ability, compression ability of fluid, ठीक है। इतना सिंपल लैंग्वेज में लिखवा रही हूं कि हर एक चीज एकदम दिमाग में घुस जाएगी। ओ हो, डर गई मैं, अरे मैं तो डर गई, घोस्ट आ गया है। <laughs> चलो हाँ, ये क्लास यूट्यूब पर रहेगी, बिल्कुल रहेगी, मगर I will suggest कि आप लाइव ही देखो, क्योंकि उसके बाद फिर आप देख नहीं पाओगे, तीन घंटा रिकॉर्डेड, ठीक है। रिकॉर्डेड सेशंस देखना मुश्किल है, लाइव सेशन देखना आसान है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, फ्लूइड मशीन भी कोशिश करेंगे करा दें, ठीक है। बट अभी मेरा प्रॉमिस सिर्फ एफएम का है, तो मैं एफएम पर फोकस कर रही हूँ। कंप्रेसिबिलिटी का मतलब है अगर मैं डीपी प्रेशर चेंज करूं, यूनिट प्रेशर चेंज करूं, मान लो डीपी क्या है, वन प्रेशर चेंज है, मान लो यहां पर एक एटमॉस्फेरिक था और यहां पर हमने क्या करा, दो एटमॉस्फेरिक प्रेशर कर दिया, तो चेंज इन प्रेशर क्या है, वन यूनिट है। अगर वन यूनिट प्रेशर में चेंज लाते हैं तो उसकी वजह से कितना फ्रैक्शनल चेंज इन वॉल्यूम हमें देखने को मिलता है, that is your compressibility, that is your compressibility, ठीक है। और फ्रैक्शनल चेंज इन वॉल्यूम को नेगेटिव क्यों लिया, देखो फाइनल वॉल्यूम कम है, इनिशियल वॉल्यूम ज्यादा है, तो चेंज इन वॉल्यूम नेगेटिव आएगा, इस वजह से नेगेटिव साइन कंसिडर करा गया है। देखो भैया जी, कंप्रेसिबिलिटी की इक्वेशन आ गई वन अपॉन we और साथ में आ गया dV by dP, dV by dP, ठीक है। अब एक एक्सप्रेशन आ गया यहां पर, ठीक है, एक एक्सप्रेशन आ गया कंप्रेसिबिलिटी का, आगे समझियो, ठीक है, आगे समझियो। मास फ्लो रेट अगर आप इसमें देखोगे ये तो कांस्टेंट रहने वाला है, या फिर सिंपल बात कर लें किसी भी कंटेनर के अंदर जो मास है वो तो कांस्टेंट रहने वाला है, क्या इसके अंदर का मास चेंज हुआ? नहीं हुआ, क्लोज सिस्टम है, क्लोज सिस्टम है, मास कहीं जाएगा नहीं, जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं वो पास पास आ गए मगर उनका मास चेंज नहीं हुआ है। मास क्या होता है, density इंटू वॉल्यूम होता है, ये भी कांस्टेंट है। इसको जरा डिफ्रेंशिएट करना, पहला फंक्शन एज इट इज, दूसरे फंक्शन का डिफरेंशिएशन प्लस दूसरा फंक्शन एज इट इज, पहले फंक्शन का डिफरेंशिएशन, कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो होता है। ये दो वेरिएबल्स का डिफरेंशिएशन करा मैंने, यहां से इसको उधर भेज दो जरा, तो मिल जाएगा वी डी रो और ये मिल जाएगा माइनस का रो डी वी। यहां से जरा माइनस का डी वी बाई वी निकालना, आपको क्या मिलेगा, डी वी बाई वी मिल जाएगा डी रो बाई रो, ठीक है। अगर मैं यहां पर माइनस का डीवी बाई वी चेंज कर दूं तो कंप्रेसिबिलिटी का एक और भयंकर फॉर्मूला आ जाएगा, माइनस का वन अपॉन वी, भयंकर तो बस ऐसे ही बोल दिया, इसमें क्या भयंकर है, ये हो जाएगा one upon rho d rho by D P. इसका मतलब है कंप्रेसिबिलिटी जो है वो वॉल्यूम के साथ भी चेंज होगी, density के साथ भी चेंज होगी, ठीक है जी, क्लियर हो गया। अभी ध्यान से समझियो, अगर मैं यहां पर लिक्विड की बात करूं तो एकदम ताजी ताजी अभी आपने बात करी है अपन लोगों ने कि मैम लिक्विड की density तो कांस्टेंट होती है, लिक्विड की density कांस्टेंट है तो चेंज इन density तो जीरो हो जाएगा। अगर चेंज इन density जीरो है तो आप मुझे बताओ कंप्रेसिबिलिटी कितनी होगी, जीरो बटा सन्नाटा। इसका मतलब है कि लिक्विड्स की कंप्रेशन एबिलिटी जीरो होती है, बिल्कुल भी लिक्विड राजी नहीं होते हैं अपने आप को कंप्रेस करने के लिए, क्योंकि कंप्रेसिबिलिटी है क्या, कंप्रेशन एबिलिटी ही तो है, वो यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। इसी के साथ जी जरा ध्यान से देखो, अगर अपन लोग गैसेस की बात करें, गैसेस की बात करें तो density तो कांस्टेंट नहीं है, density कांस्टेंट नहीं है तो चेंज इन density जीरो नहीं होगा, चेंज इन density जीरो नहीं होगा तो कंप्रेसिबिलिटी भी जीरो नहीं होगी, ठीक है। आया बात समझ में? अरे भाई कोई भी यहाँ पर वो मत करो प्लीज, ठीक है। फिर इंपॉर्टेंट कमेंट्स निकल जाते हैं, फालतू फालतू कमेंट्स ही बचते हैं। आगे बात समझ में? कंप्रेसिबिलिटी समझ आया, कंप्रेशन एबिलिटी, कंप्रेशन एबिलिटी। और ध्यान रखियो कंप्रेसिबिलिटी प्रेशर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। आप मुझे बताओ अगर प्रेशर बढ़ाएंगे तो कंप्रेसिबिलिटी घट जाएगी। अच्छा प्रेशर बढ़ाने पे कंप्रेसिबिलिटी घट क्यों गई, इसको थोड़ा फील करने की कोशिश करो। अगर कोई कंटेनर है, मैं इसको दबा दबा के दबा दबा के दबा दबा के इसके प्रेशर को बढ़ा दूं, ध्यान से देखना, तो ऑलरेडी मॉलिक्यूल बहुत पास पास तो आ ही चुके हैं, अब इनको क्या ही कंप्रेस करोगे। जब मॉलिक्यूल ऑलरेडी एक दूसरे के काफी क्लोज हैं तो उनको कितना ही कंप्रेस कर लोगे। इसी वजह से प्रेशर बढ़ता है तो कंप्रेसिबिलिटी कम हो जाती है, क्योंकि प्रेशर बढ़ने का मतलब ही यही है कि मॉलिक्यूल्स ऑलरेडी काफी एक दूसरे के क्लोज हैं, अब वो ऑलरेडी एक दूसरे के क्लोज हैं तो उनको कितना ही कंप्रेस कर लोगे। <laughs> समझो ना इस बात को, उनको कितना ही आप कंप्रेस कर लोगे। समझ आ रही है बात कि नहीं आ रही है? ठीक है, हाँ लिक्विड्स भी कंप्रेसिबल होते हैं मगर अंडर सर्टेन कंडीशंस। वो कंडीशन की स्टडी को बोलते हैं कंप्रेसिबल फ्लो, वो हम डिस्कस नहीं करते। Compressible flow is a different subject, ठीक है। हमारे fluid mechanics में लिक्विड हमेशा इनकम्प्रेसिबल ही बिहेव करने वाला है, ठीक है जी। आया समझ में? चमका कि नहीं चमका? ये फील आया कि नहीं आया कि भाई प्रेशर अगर बढ़ाओगे तो मॉलिक्यूल ऑलरेडी काफी पास होंगे, ऑलरेडी काफी पास होंगे तो वो क्या ही कंप्रेस हो जाएंगे। मॉलिक्यूल दूर दूर करो फिर बढ़िया तरीके से कंप्रेस करो, है कि नहीं? तो समझ आ गया होगा यहाँ पर कि बी जो कंप्रेसिबिलिटी है वो प्रेशर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है, ठीक है। अब हमेशा ध्यान रखना जो बल्क मॉडुलस होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू कंप्रेसिबिलिटी होता है, ठीक है। ये क्या बताता है? ये बताता है कि यूनिट फ्रैक्शनल चेंज के लिए कितना प्रेशर लगाना पड़ेगा, यूनिट प्रेशर वॉल्यूम चेंज के लिए कितना प्रेशर लगाना पड़ेगा। तो उल्टे कर दो फॉर्मूलाज, ये हो जाएगा माइनस का V dP by dV, और या तो फिर आप कर सकते हो रो dP by d rho, ठीक है। तो इस तरीके से ध्यान रख सकते हो बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी।
Bulk modulus, modulus of elasticity. एक चीज और समझाती हूं, बहुत ही बेहतरीन, ठीक है। एयर की कंप्रेसिबिलिटी वाटर की कंप्रेसिबिलिटी से कितनी ज्यादा है, ठीक है ना। तो याद रखो जो एयर की कंप्रेसिबिलिटी होती है, आइसोथर्मल कंप्रेसिबिलिटी ऑफ एयर, ये आपकी होती है दस की घात माइनस चार, माइनस पांच सॉरी। यूनिट क्या होगी? अच्छा यूनिट भी देख लो, यहां पर यूनिट भी देखते चलो। फ्रैक ये तो यूनिटलेस है, ये क्या है, न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर, तो कंप्रेसिबिलिटी की यूनिट होती है मीटर स्क्वायर प्रति न्यूटन और पास्कल की पावर माइनस वन कर सकते हैं, ठीक है। कम और बल्क मॉडुलस की यूनिट क्या होती है? बल्क मॉडुलस की यूनिट होती है, देखो P की जो जो यूनिट होगी, क्योंकि dV बाई we तो क्या है, यूनिटलेस है, तो आप या तो पास्कल बोल लो या तो न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर आप यहां पर बोल सकते हो, ठीक है। बेटा मेरे पास ब्लॉक करने का एक्सेस नहीं है, ठीक है, तो जो कर रहे हैं करने दो, अपनी जिंदगी के साथ कर रहे हैं, हम लोग पढ़ते रहते हैं। आइसोथर्मल कंप्रेसिबिलिटी वाटर की अगर आप देखोगे तो ये आपको मिलेगी 0.9, ठीक है, पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर माइनस नाइन है, थोड़ा चेक कर लेते हैं ताकि डेटा वाइज गलत नहीं जाना चाहिए। पास्कल की पावर माइनस वन, ठीक है। जरा एक काम करो, एयर और वाटर की कंप्रेसिबिलिटी को जरा डिवाइड कर दो तो मुझे पता चल जाएगा कि एयर की जो कंप्रेसिबिलिटी है वो वाटर से कितनी ज्यादा है या कितनी कम है। इसको जरा इससे डिवाइड करके बताना कितना आ रहा है, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए, <clears throat> आंसर करियो। Thank you. अरे पुतिन जी आए हुए हैं, क्या ही बात है। इससे पहले तो मेरी क्लास में मोदी जी भी आए थे, अमित शाह जी भी आए थे, सब आते रहते हैं। मैं सबको फ्लूइड पढ़ा रही हूँ, ठीक है, ताकि कंस्ट्रक्शन सही हो, बिल्डिंग ना गिरे, पुल ना गिरे, ठीक है। देखो भैया जी, कार्तिक जी, थोड़ा कैलकुलेट कर लेते तो आप गलत आंसर नहीं देते। बीस हजार आ जाएगा। इसका मतलब है एयर की जो कंप्रेसिबिलिटी होती है वो बीस हजार गुना ज्यादा होती है। क्या ही बात है, एयर की जो कंप्रेसिबिलिटी होती है वो बीस हजार गुना ज्यादा होती है वाटर से। यही सब पूछता है SSC je में, यही चवन्नी चुन्नी चुन्नी क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। मिलेगा, पीडीएफ मिल जाएगा, सबका पीडीएफ मिल जाएगा। इस ग्रुप पे भी लिंक मैं शेयर करा दूंगी, वहां ना मिले तो यहां से ले लेना, ठीक है, यहां से ले लेना, यहां से प्रोवाइड कर देंगे। तो कंप्रेसिबिलिटी और बल्क मॉडुलस का कंसेप्ट समझ आया कि कोई भी गैस कितनी कंप्रेस करी जाती है, उसकी क्षमता को कंप्रेसिबिलिटी बोलते हैं, उसकी क्षमता को कंप्रेसिबिलिटी बोलते हैं, ठीक है ना। अब आगे चलते हैं और बात करते हैं एक और बेहतरीन टॉपिक की जिसका नाम है surface tension.
Surface tension. सरफेस इसका मतलब है it is a property of surface, ठीक है। surface tension होता क्या है, मान लो अगर कहीं पर लिक्विड भरा हुआ है, ठीक है, बहुत ध्यान से सुनना, आने वाले 20 मिनट में आपका सेशन खत्म हो जाएगा, पूरा चैप्टर भी खत्म हो जाएगा, मगर 20 मिनट सिंसियरली मुझे सुन लो। मान लो कहीं पर कोई लिक्विड भरा हुआ है, ठीक है, जो सेम सेम मॉलिक्यूल्स होते हैं उनके बीच में कौन सा फोर्स लगता है, कोहेसिव। और जो डिफरेंट डिफरेंट मॉलिक्यूल्स होते हैं उनके बीच में कौन सा फोर्स लगता है, अडहेसिव। अडहेसिव, कोहेसिव, ठीक है। तो याद रखना, एक वाटर का मॉलिक्यूल, एक वाटर का मॉलिक्यूल बचे हुए जो अपने वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ बॉन्ड बनाएगा, ये क्या बनाएगा, कोहेसिव बॉन्ड बनाएगा। क्या बनाने वाला है, कोहेसिव बॉन्ड बनाने वाला है। क्या बनाएगा बेटा, कोहेसिव बॉन्ड बनाएगा, ठीक है। तो आप अगर जरा ध्यान से इस चीज को देखोगे तो हर डायरेक्शन से आपको बॉन्ड देखने को मिलेंगे, हर डायरेक्शन से बेटा आपको बॉन्ड देखने को मिलेंगे। तो अगर आप सारे फोर्सेस का हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट कर दो तो क्या होगा, इधर जो इसका नेट हॉरिजॉन्टल आएगा, ध्यान से देखना जरा, इधर जो इसका नेट हॉरिजॉन्टल आएगा ये सारे फोर्सेस का, और ये वाले फोर्सेस का जो नेट हॉरिजॉन्टल आएगा वो एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। वर्टिकल फोर्सेस का जितना नेट हॉरिजॉन्टल आएगा अपवर्ड और डाउनवर्ड, वो इधर से एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। तो अगर आप किसी भी लिक्विड के अंदर की कंडीशन देखो, लिक्विड के अंदर, तो एक मॉलिक्यूल अपने ही जैसे तमाम मॉलिक्यूल्स के साथ घिरा हुआ है, ठीक है, एक मॉलिक्यूल अपने ही जैसे तमाम मॉलिक्यूल्स के साथ घिरा हुआ है। तो यहां पर यह समझ आता है कि जो नेट फोर्स होगा इस मॉलिक्यूल के ऊपर क्या होने वाला है, जीरो, ठीक है। नहीं है मेरे पास नंबर, पढ़ लो, जीवन में बहुत कम समय है, पढ़ना भी है, कुछ बनना भी है, फिर उसी जीवन को जीना भी है, शादी ब्याह भी करना है। नहीं बन पाए तो शादी ब्याह लेट हो जाएगा, शादी ब्याह अगर लेट हो गया तो फिर जीवन जो है बहुत सूना सूना लगेगा, जग सूना सूना लगने लगेगा आपको, ठीक है। तो इससे पहले जग सूना सूना बन जाए, पढ़ लो, मत करो ऐसी हरकतें, यहाँ ध्यान दे लो। दो महीने बचे हैं एग्जाम में, अब भी ध्यान नहीं दे पा रहे हो तो काहे की जिंदगी है। <laughs> लाइब्रेरी खुलवा के रखो, कह दो मैं नहीं जाऊंगा, ठीक है। ध्यान से सुनो मेरी बात। नेट फोर्स क्या होगा, जो फ्लूइड के अंदर पार्टिकल होगा उस पर नेट फोर्स जीरो होने वाला है, ठीक है। मगर यही चीज जरा सरफेस पर सोच के देखो, यही चीज जरा सरफेस पर सोच के देखो। सरफेस का एक मॉलिक्यूल देखो, ये सरफेस का मॉलिक्यूल, इसके नीचे तो इसके जैसे मॉलिक्यूल होंगे डेफिनेटली, देख सकते हो आप, इसके नीचे तो इसके जैसे मॉलिक्यूल होंगे, मगर ऊपर आपको क्या देखने को मिल रहा है, ऊपर आपको एयर देखने को मिल रही है, मतलब क्या है कि नीचे से तो बॉन्ड्स बने हुए हैं, इसने इसके साथ बॉन्ड बनाया, इसने इसके साथ बॉन्ड बनाया, इसके साथ बॉन्ड बनाया, अपने जैसे सारे ही मॉलिक्यूल्स के साथ इसने स्ट्रॉन्ग कोहेसिव बॉन्ड बनाए, मगर ऊपर एयर है, ऊपर क्या है, एयर है, ऊपर इसके जैसे मॉलिक्यूल्स नहीं है। तो इस पे जब आप नेट फोर्स का डायरेक्शन देखते हो तो इस पे आपको नेट रिजल्टेंट फोर्स किधर मिलता है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में मिलता है, जीरो नहीं होता है। इसका मतलब है सरफेस पर बैठे हुए जो मॉलिक्यूल्स हैं इनको नीचे वाले मॉलिक्यूल्स घसीट रहे हैं, आपको भी घसीट रहे हैं कुछ लोग, आप भी ऊपर बैठे हुए हो और ऊपर जाना चाह रहे हो, इवेपोरेट होके एटमॉस्फेयर में मिलना चाह रहे हो, मगर नीचे वाले मॉलिक्यूल आपको घसीट रहे हैं, कह रहे हैं आगे नहीं बढ़ने देंगे, जाने नहीं देंगे। नीचे सेम सेम मॉलिक्यूल हैं आपके जैसे, आप टॉप पर बैठे हुए हो और नीचे एक डाउनवर्ड फोर्स लग रहा है, नीचे एक डाउनवर्ड फोर्स लग रहा है, मगर आप जा नहीं पा रहे हो। पता है क्यों? क्योंकि हम आपके साथ खड़े हैं, हम आपको हकीकत बता देते हैं, मोटिवेट कर देते हैं, आप नीचे जाने से बच जाते हो। सिमिलरली ये मॉलिक्यूल्स भी नीचे जा नहीं पाते हैं। बताऊं क्यों? क्योंकि जब आप इस टॉप सरफेस को देखते हो, ठीक है, जब आप इस टॉप सरफेस को देखते हो, यहां पर देखो जरा, इस मॉलिक्यूल को अगर अपन लोग ऑब्जर्व करें तो इसके आजू बाजू क्या है, इसके आजू बाजू क्या है, इसी जैसे मॉलिक्यूल्स हैं, इसी जैसे मॉलिक्यूल है, तो इस पर तो नेट फोर्स जीरो हो जाता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मगर सरफेस का जरा एक मॉलिक्यूल पकड़ो, इसके साथ बॉन्ड है, इसके साथ बॉन्ड है, इसके साथ बॉन्ड है, इसके साथ बॉन्ड है, तो इस पर जो नेट फोर्स आपको देखने को मिल रहा है ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में देखने को मिल रहा है, मगर फिर भी ये नीचे नहीं जा रहा है। सिंपल सा एक रीजन बताती हूं, बिकॉज ऑफ सरफेस मॉलिक्यूल। ये जो सरफेस पर बैठे हुए मॉलिक्यूल्स है ना, ये इसके साथ क्या बनाएंगे, स्ट्रॉन्ग कोहेसिव फोर्सेस बनाने वाले, ठीक है। ये क्या करने वाले हैं, सरफेस पर जो मॉलिक्यूल्स आपके बैठे होंगे, कैसे बैठे होंगे जरा ध्यान से देखो। अगर मैं इसी सरफेस को यहां पर बना के आपको दिखाऊं, यहां पर सरफेस के मॉलिक्यूल्स देखना, ठीक है, मान लो ये सर्कुलर कोई कंटेनर था, आप इस वाले मॉलिक्यूल की बात कर रहे थे, ये वाला मॉलिक्यूल मैंने यहां बना दिया। अब हम ऊपर से देख रहे हैं, अभी हम साइड से देख रहे हैं, अब हम ऊपर से देख रहे हैं, ठीक है। तो इसके आजू बाजू जितने भी मॉलिक्यूल्स होंगे वो इसको क्या करेंगे, रोकेंगे, वो इसको क्या करेंगे, रोकेंगे, वो इसको क्या करने वाले हैं, रोकने वाले। इस तरीके से आप देख सकते हो, इस तरीके से सरफेस पर रहने वाले सारे मॉलिक्यूल्स एक स्ट्रॉन्ग कोहेसिव फोर्स डेवलप करेंगे, जिसके कारण ये जो मॉलिक्यूल है ये क्या होगा, सरफेस से नीचे नहीं जा पाएगा, और इस तरह से एक सरफेस पर, पूरी सरफेस पर क्या होगा, एक टेंशन सी बन जाएगी, ठीक है ना। पूरी सरफेस पर आप देख सकते हो एक टेंशन सी बन गई है, इसी टेंशन को क्या बोलते हैं? surface tension बोलते हैं। This tension is known as the surface tension. पूरी सरफेस जो है एक थिन फिल्म की तरह आपको दिखने लगेगी, एक ऐसी थिन फिल्म जिस पर क्या है आपकी टेंशन है, एक थिन फिल्म है जिस पर क्या है टेंशन है। तो याद रखियो, याद रखियो कि सरफेस क्या है, एक थिन फिल्म की तरह बन गई है because of strong cohesive forces, और इसी टेंशन को क्या बोलते हैं, surface tension बोलते हैं, जिसके कारण आपके छोटे-छोटे मक्खी मच्छर जो हैं वो सरफेस पर चल पाते हैं। क्यों चल पा रहे हैं? क्योंकि उनके लिए तो वो पूरी जमीन बन गई है। जितने भी हल्के फुल्के ऑब्जेक्ट्स हैं वो आसानी से आप सरफेस के ऊपर रख सकते हो, क्योंकि सरफेस के ऊपर भी एक टेंशन होता है जिसे हम surface tension बोलते हैं। ठीक है, जैसे कि ये निडल देख सकते हो, पिन आसानी से फ्लोट कर पा रही है। आप इस इंसेक्ट को देख सकते हो, आसानी से चल पा रहा है। इस मच्छर को भी देख सकते हो, आसानी से ये क्या कर पा रहा है, वॉक कर पा रहा है because of surface tension. ठीक है, तो याद रखियो because of the strong cohesive forces एक, एक, एक नेट टेंशन डेवलप होगा पूरी सरफेस के ऊपर। ठीक है, तो याद रखो कि surface tension जो है वो लिक्विड का फिनोमिना है, ये गैस का फिनोमिना नहीं है, क्योंकि गैस के पास फ्री सरफेस होती ही नहीं है। गैस के पास फ्री सरफेस होती है क्या? बिल्कुल भी नहीं होती है। ठीक है, तो कुछ पॉइंट्स यहां पर मैं आपको लिखवा रही हूं, उसको लिख लो, फिर ये आपका टॉपिक खत्म हो जाएगा। It is a liquid, it is a, it is a phenomena of surface. ठीक है, ये किसका फिनोमिना है बेटा? सरफेस का फिनोमिना है। It is a phenomena of surface. Liquid surface और इंटरफेस भी बोल सकते हैं, और इंटरफेस, इंटरफेस, इंटरफेस का फिनोमिना है। ठीक है, it is a phenomena of surface और लिक्विड इंटरफेस। इंटरफेस का मतलब क्या है? देखो ये सरफेस हो गई, इसके नीचे क्या है, H2O है, और इसके ऊपर क्या है, एयर है। तो एयर और वाटर के बीच में जो एक इंटरफेस बन रहा है ये उसका फिनोमिना है। ठीक है, आपको चीजें समझ आ गई। अब देखो जरा surface tension फोर्स लगता कैसे है, ये आपको दिखाती हूँ surface tension फोर्स लगता कैसे है। मान लो कि आपने कोई एक निडल रख दी सरफेस, किसी, किसी भी लिक्विड के ऊपर निडल रख दी, तो वो लिक्विड की सरफेस कुछ इस तरीके से हो जाती है, और निडल के ऊपर जो surface tension फोर्स आएगा वो normal to the length of interface, जो, जो लेंथ है ना इसके नॉर्मल आएगा, परपेंडिकुलर लगेगा, टेंसाइल इन नेचर होगा, और किस प्लेन में होने वाला है, लिक्विड, लिक्विड वाले प्लेन में होने वाला है। मतलब क्या है, कुल मिला के एक चीज समझने की कोशिश करिए। मान लो ये क्या है, ये आपका सरफेस ऑफ द लिक्विड है, this is the surface of the liquid. ठीक है, 7 से 10 है बेटा, ठीक है, सात से दस है। ये सरफेस ऑफ द लिक्विड है, ठीक है। जैसे ही आप इस पे निडल रखोगे तो क्या होगा, ये सरफेस इस तरीके से थोड़ी सी ऐसे नीचे ढुलक जाएगी, मतलब आप डोरी पे कपड़े टांगते हो, सरफेस ऐसे ढुलक जाएगी, ठीक है, ढुलक गई, नीचे की तरफ डिफ्लेक्ट कर गई, ठीक है जी। अब surface tension फोर्स कैसे लगेगा, इस चीज को थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए, ठीक है, इस चीज को थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए। आपका इस तरीके से सरफेस हो गई है, जो surface tension फोर्स है वो परपेंडिकुलर, ये जो लेंथ है ना, ये जो निडल आपने काली कलर की रखी है, दिख रही होगी, ये निडल रखी है, ये निडल रखी है। अब जो surface tension फोर्स है वो परपेंडिकुलर लगेगा, देख सकते हो, ये काली निडल के परपेंडिकुलर फोर्स लगेगा। और देखो परपेंडिकुलर तो ये भी है, परपेंडिकुलर ये भी है, परपेंडिकुलर ये भी है, कौन सा perpendicular? Perpendicular to the length of the interface, मतलब ये जो निडल की लेंथ है इसके परपेंडिकुलर, और किस प्लेन पर होगा? In the plane of liquid surface, in the plane of liquid surface. मतलब परपेंडिकुलर हम ऐसे नहीं लगा सकते, हमें ये जो लिक्विड की व्हाइट कलर की सरफेस आपको दिख रही है, इसी सरफेस पर surface tension फोर्स रहेगा। समझ जाओ ना तो बहुत बड़ी बात है, और ना समझ पाओ तो कोशिश करो समझने की, क्योंकि ये बहुत गलत बात है आपके खुद के लिए, ठीक है। तो लिक्विड की सरफेस पर फोर्स रहेगा और लेंथ ऑफ द इंटरफेस के परपेंडिकुलर रहेगा। ऐसे नहीं लगा सकते, ऐसे ही लगाना है। ये चमका कि नहीं चमका, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताइए, क्या ये चीज सम, समझ आई? तो ये क्या हो गया, लेंथ ऑफ द इंटरफेस हो गया, और ये आपका हो गया surface tension फोर्स, ये आपका हो गया surface tension फोर्स। जितना ज्यादा surface tension बढ़े, मतलब जितना ज्यादा लेंथ ऑफ द इंटरफेस बढ़ेगा उतना ज्यादा surface tension फोर्स आपका बढ़ने वाला है। प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाओगे तो प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट आ जाएगा एफ बाई एल। इसी प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट को क्या बोलते हैं, surface tension. किसकी प्रॉपर्टी है, लिक्विड की प्रॉपर्टी है। इसी को ही क्या बोलेंगे, surface tension. This is known as the surface tension, ठीक है। इसी को ही हम क्या बोलेंगे, surface tension. यूनिट पूछ लेता है तो पहली यूनिट तो न्यूटन प्रति मीटर याद रख लियो, और अगर इसमें मैं मीटर बाई मीटर का मल्टीप्लाई डिवाइड कर दूं तो न्यूटन मीटर जूल बन जाएगा और नीचे मीटर स्क्वायर आ जाएगा। तो जूल प्रति मीटर स्क्वायर भी बोल सकते हो, न्यूटन प्रति मीटर भी बोल सकते हो, ठीक है। डायमेंशनल फॉर्मूला पूछ लेता है तो किलोग्राम से एम आ जाएगा और टी की पावर माइनस टू आ जाएगा। एम टी की power minus two is the dimensional formula. एक और चीज ध्यान रख लियो, यहां पर लिख देती हूं, surface tension अगर कोई आपसे पूछता है वाटर और एयर के इंटरफेस के बीच में बताओ एट 20 डिग्री सेंटीग्रेड, तो 0.736 न्यूटन प्रति मीटर आप surface tension लिख सकते हो। Zero point zero, zero point zero seven three two भी लिख सकते हैं, zero point zero seven थ्री टू न्यूटन प्रति मीटर। ठीक है, एक बार डेटा चेक कर लेते हैं सही लिखा है कि नहीं लिखा है। ठीक है, zero point zero seven three two. ये क्या है, ये आपका वाटर एयर का जो इंटरफेस है zero point zero seven three six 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 कर लो, zero point zero seven three six. ठीक है, अगर इसमें आप डिटर्जेंट मिला दोगे surface tension कम हो जाएगा। तभी आपने देखा होगा कपड़े धोने के टाइम पर हम पानी में डिटर्जेंट मिला देते हैं ताकि पानी का surface tension कम हो जाए और वो अच्छे से कपड़ों के अंदर जो पोर्स हैं उसके अंदर घुस पाए और गंदगी निकाल पाए। तो याद रखियो डिटर्जेंट मिलाने का रीजन क्या है, पानी के surface tension को कम करना। तो डिटर्जेंट मिलाओगे पानी का surface tension क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अगर सॉल्ट मिला दिया, NaCl मिला दिया तो पानी का surface tension बढ़ जाएगा। ठीक है, नमक मिलाने से पानी, पानी का surface tension बढ़ता है, डिटर्जेंट मिलाने से पानी का surface tension घटता है। अगर आप कैरोसिन मिला दोगे तो भी पानी का surface tension आपका घट जाएगा। ठीक है, तो ये चीजें थोड़ी सी आपको ध्यान रखनी है। एप्लीकेशन की अगर हम बात करें, एप्लीकेशन की अगर हम बात करें तो तीन एप्लीकेशन है बेसिकली, तीनों को ध्यान रखना। पहला इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है लिक्विड ड्रॉपलेट, लिक्विड ड्रॉपलेट। ठीक है, दूसरा एप्लीकेशन आपका क्या कहलाता है, सोप बबल। सोप बबल जो, जो आप डिटर्जेंट मिलाते हो तो बबल बनते हैं, वो बबल को क्या बोलते हैं, सोप बबल बोलते हैं। और तीसरा आपका है लिक्विड जेट, लिक्विड जेट। ठीक है, ध्यान से सुनियो तो ध्यान से समझ आ जाएगी, वरना समस्या का कोई समाधान नहीं है। ठीक है, मान लो कोई लिक्विड आपका यहाँ पर कोई लिक्विड ड्रॉपलेट है, एक तो इसके अंदर का प्रेशर होगा और एक आपका क्या होगा, बाहर का एटमॉस्फेरिक प्रेशर आपका होगा। ये जो अंदर लिक्विड है ये क्या कर रहा होगा, सतह पर ऐसे नॉर्मल टू दी सरफेस क्या लगा रहा होगा, surface tension, basically pressure force apply कर रहा होगा, है कि नहीं। प्रेशर फोर्स इस तरीके से पूरे पूरे अंदर से जो फ्लूइड है आपका इस तरीके से प्रेशर फोर्स अप्लाई कर रहा होगा, ठीक है, इस तरीके से। और बाहर क्या है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर है। ठीक है, बाहर क्या है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर है। अब अगर अंदर से प्रेशर, हमेशा ध्यान रखो कॉन्केव साइड का जो प्रेशर होता है वो कॉन्वेक्स साइड के प्रेशर से ज्यादा होता है। जैसे कि कोई बलून फुलाओ, अब जब बलून फुलाते हो तो अंदर का साइड क्या बनता है, कॉन्केव बनता है, बाहर का साइड क्या बनता है, कॉन्वेक्स बनता है। तो बाहर प्रेशर कम होता है, अंदर प्रेशर ज्यादा होता है। तभी बलून फुलाने के बाद अगर छोड़ देते हो तो सारी गैस बाहर निकल जाती। ठीक है, तो कॉन्केव साइड का हमेशा ध्यान रखो, कॉन्केव साइड का प्रेशर हमेशा कॉन्वेक्स साइड के प्रेशर से ज्यादा ही होता है। तो अगर अंदर का प्रेशर ज्यादा है तो इसको तो फट जाना चाहिए, बस्ट कर जाना चाहिए, मगर बस्ट तो नहीं कर रहा है।
बताइए, बात समझ आ रही है कि नहीं आ रही है? अगर अंदर का प्रेशर ज्यादा है तो इसको तो बस्ट कर जाना चाहिए, मगर ये बस्ट नहीं कर रहा है। इसका मतलब है कोई फोर्स है जो इसको रेजिस्ट कर पा रहा है। वो फोर्स आपको कट करके दिखेगा। इसको कट करके जरा इधर बनाइयो, आधा आधा ड्रॉपलेट बनाइयो, ठीक है। तो आपको दिखेगा कि मैम इस तरीके से तो हमारा इंटरनल प्रेशर जो इसके अंदर था वो लग रहा है, ठीक है, इस तरीके से आपका प्रेशर लग रहा है। और इस प्रेशर को रेजिस्ट करने के लिए आपका क्या लग रहा है, surface tension. इस प्रेशर को रेजिस्ट करने के लिए क्या लग रहा है, surface tension फोर्स लग रहा है। इस तरीके से, इस तरीके से आपका क्या लग रहा है, surface tension फोर्स लग रहा है, ठीक है। तो surface tension फोर्स क्या होगा, surface tension into length of the interface. इधर क्या है, इनसाइड प्रेशर है और बाहर से क्या आ रहा होगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर आ रहा होगा। तो हमको पता है अगर ये ड्रॉपलेट ना ही बस्ट हो रहा है ना ही कोलैप्स हो रहा है, तो बस्टिंग फोर्स जो होगा, बस्टिंग फोर्स, जो बस्टिंग फोर्स होगा वो किसके बराबर होगा, वो रेजिस्टिंग फोर्स के बराबर होगा, रेजिस्टिंग फोर्स के बराबर होने वाला है। Bursting force will be equal to the resisting force, ठीक है। तो याद रखो बस्टिंग फोर्स किसकी वजह से है, प्रेशर की वजह से है। तो टोटल प्रेशर इनसाइड का प्रेशर माइनस आउटसाइड का प्रेशर, एरिया कितना हो जाएगा, pi by four D square, diameter of the bubble, ठीक है। रेजिस्टिंग फोर्स कितना होगा, सिग्मा, और लेंथ ऑफ द इंटरफेस क्या है, ये पेरीमीटर, ये पेरीमीटर क्या है, this is the length of the, इसी इसी पेरीमीटर पर तो surface tension आ रहा है, तो लेंथ ऑफ द इंटरफेस कितना हो जाएगा, पाई हो जाएगा इंटू डी हो जाएगा। तो यहां से जरा डेल्टा पी की वैल्यू निकालियो, पाई डी पाई डी कट जाएगा, ये डेल्टा पी हो गया, फोर इधर भेज दो तो आपको आंसर मिल जाएगा फोर सिग्मा अपॉन डी। ये आपको मिल गया फोर सिग्मा अपॉन डी। आया समझ में, फोर सिग्मा अपॉन डी कहां से आ जाता है, ठीक है। अरे बलून तो सॉलिड सरफेस से बना है, we are talking about the liquid droplet, ठीक है। <laughs> आ गई बात समझ में? अब ध्यान से समझियो। इसी तरीके से जब आप सोप बबल के लिए कैलकुलेशन करते हो ना, तो सोप बबल की कैलकुलेशन आप डायरेक्टली याद कर सकते हो, क्योंकि आपको मेथड समझ आ गया कि किस मेथड से हमने निकाला है। सोप बबल के लिए इतना आ जाता है और लिक्विड जेट के लिए आपका आ जाता है टू सिग्मा अपॉन डी। बहुत ही बेहतरीन। एक बार आपने मेथड समझ लिया कि किस मेथड से हम निकाल रहे हैं, तो क्लियरली इसी मेथड को जब हम सोप बबल में लगाएंगे तो एट सिग्मा अपॉन डी मिलेगा और लिक्विड जेट में लगाने वाले हैं तो टू सिग्मा अपॉन डी मिलेगा। All these three are the application of the surface tension, जो आपको ध्यान रखना है। फॉर्मूला वापस से रिपीट कर देती हूं। अभी अंदर से एक प्रेशर फोर्स लग रहा है और बाहर से ऑपोजिट डायरेक्शन में भी प्रेशर फोर्स लग रहा होगा, मगर ये प्रेशर फोर्स क्या है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर है।
जैसे हमारी बॉडी पर भी तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर ऐसे ही लगता है, हमको दबाता रहता है चारों तरफ से, ठीक है ना। तो कंप्रेसिव इन नेचर है प्रेशर फोर्स, तो बाहर से ऐसे लग रहा है, अंदर से बाहर की तरफ लग रहा है। अब ये बर्स्ट नहीं हो रहा है क्योंकि हमेशा ध्यान रखो जो कॉन्केव साइड का प्रेशर होता है वो कॉन्वेक्स साइड से ज्यादा होता है। बर्स्ट नहीं हो रहा है तो इसका मतलब surface tension कहीं ना कहीं इसमें है, ठीक है। कभी कभी रेडियस में भी पूछ लेता है तो आप रेडियस में भी लिख लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसको अगर आपने रेडियस में बदला तो आप देख लो क्या मिलेगा, डी की जगह क्या रख देंगे टू आर, तो ये हो जाएगा टू सिग्मा अपॉन आर। यहां पर क्या हो जाएगा फोर सिग्मा अपॉन आर, और यहां पर क्या हो जाएगा सिग्मा अपॉन आर, ठीक है। तो इस तरीके से आप रेडियस के टर्म में भी लिख सकते हो। आगे चलते हैं और अब बात करते हैं कैपिलैरिटी की, ठीक है जी। व्हाट इज कैपिलैरिटी, समझो समझो। हाँ, इंजीनियरिंग सेकेंड ईयर, हाँ सेम ही है, जितना fluid mechanics मैं कवर करा रही हूँ that is more than sufficient for any exam and for any semester also. Semester के लिए तो कुछ ज़्यादा ही हो जाएगा, इतनी ज़रूरत नहीं है पढ़ने की, ठीक है। अब मेरी बात बहुत ध्यान से सुनो तो आप कैपिलैरिटी इफेक्ट समझ पाओगे, और ये हमारा लास्ट टॉपिक होगा क्योंकि इसके बाद वेपर प्रेशर और कैविटेशन मैं इसमें नहीं पढ़ाती हूँ, मैं उसको पढ़ाऊंगी बर्नौली से मिला के, ठीक है जी, ठीक है जी। सुनो अब ध्यान से समझने की कोशिश करो। कैपिलैरिटी क्या होती है, मान लो कि हमने यहां पर वाटर लेके रखा है, ठीक है, let us consider I have water H two O, ये एच टू ओ भरा हुआ है पूरे कंटेनर में, ठीक है। अच्छा मैंने आपको क्या बोला, मैंने आपको क्या बोला कि मॉलिक्यूल, सेम सेम मॉलिक्यूल्स के बीच में क्या लगता है, कोहेसिव फोर्सेस लगते हैं, और डिफरेंट डिफरेंट मॉलिक्यूल्स के बीच में क्या लगता है, एडहेसिव फोर्सेस लगते हैं। सेम सेम मॉलिक्यूल्स के बीच में कोहेशन होता है, डिफरेंट डिफरेंट मॉलिक्यूल्स के बीच में एडहेशन होता है, ठीक है। तो वाटर का ऐसा नेचर पाया गया, अगर आप इस ग्लास को भी देखोगे ना, अगर इस ग्लास में पानी है तो हमको पता चल रहा है कि पानी की सतह को ये गीला कर चुका है। इसका मतलब क्या है, वाटर का कोहेशन कम होता है, एडहेशन ज्यादा होता है ग्लास के साथ। मानते हो कि नहीं मानते हो? मानते हो कि नहीं मानते हो? जल्दी से बताओ। वाटर का जो है, देखो ना पूरा ग्लास गीला है, पानी पी लिया उसके बाद भी ग्लास गीला है, इसका मतलब है वाटर एडहेशन फोर्सेस ज्यादा शो करता है ग्लास के साथ। जबकि मरकरी को अगर आप देखोगे ना तो वो ग्लास को गीला नहीं करेगी, इसका मतलब है उसके कोहेसिव फोर्सेस ज्यादा स्ट्रांग है, एडहेसिव फोर्सेस कम स्ट्रांग है, ठीक है। तो होता क्या है बेटा, ध्यान से समझो इस चीज को, वाटर का एडहेशन ज्यादा होने की वजह से वाटर को अगर आप देखोगे तो वो साइड साइड से इसके साथ चिपक जाता है, साइड साइड से इसके साथ क्या होता है, चिपक जाता है। इधर से भी वाटर को आप देखोगे तो साइड साइड से ग्लास के साथ क्या होता है, चिपक जाता है और ऊपर चढ़ जाता है, ठीक है। इसी के साथ अगर मैं क्या करूं, एक नली लेके आऊं पतली सी, ये जो नली है इसका डायामीटर 10 एम एम से कम ही होगा, ठीक है।
एक नली में लेके आई, ठीक है, इस तरीके से। तो इसमें भी क्या होगा, जो वाटर है इस नली के साथ ऐसे ऐसे करके ऊपर ऊपर चढ़ जाएगा, क्योंकि इसका एडहेशन ज्यादा है, तो ये ऐसे करके क्या करेगा, एक चाँद टाइप का बना लेगा, चाँद टाइप का, चंद्रयान थ्री मून मिशन, चाँद बन जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर पहले तो मैं ये लिख देती हूँ डायामीटर जो है वो 10 एम एम से कम ही होगा, इवन कई बार हम 5 एम एम से भी कम ही रखते हैं। दूसरी चीज क्या है, यहाँ पर जो एच टू ओ लिया है, एच टू ओ का जो एडहेशन है, एच टू ओ का जो एडहेशन है वो क्या है, कोहेशन से ज्यादा है, कोहेशन से ज्यादा है। इस वजह से आपको ऐसा चाँद जैसा मिनिस्कस देखने को मिला है। अगले 10 मिनट में सेशन क्लोज हो जाएगा, ठीक है, सिर्फ 10 मिनट फोकस कर लो ताकि ये चीजें समझ के जाओ। अभी मैंने आपको क्या बताया कि कॉन्केव साइड का जो प्रेशर है वो कॉन्वेक्स से कम होता है। अगर मैं यहां पर एक लाइन खींचूं, ध्यान से समझना, अगर मैं यहां पर एक लाइन खींचूं, ठीक है, एक लाइन खींचूं, ध्यान से सुनो यहां पर, तो आपको पता है पास्कल का सिद्धांत कहता है ए पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट तीनों सेम लेवल पर हैं। मैंने कॉन्वेक्स साइड पर पॉइंट लिया है, इसके बीच में क्या है, continuous mass of same static fluid है, तो क्या हम कह सकते हैं इन तीनों ही पॉइंट पर सेम प्रेशर होगा। अब बचे हुए दो पॉइंट तो क्या है, खुले आसमान की तरफ है, तो ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा। तो यहां पर भी क्या होने वाला है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा, होगा कि नहीं होगा? यहां पर भी क्या प्रेशर होना चाहिए, यहां पर भी पीएटीएम होना चाहिए, क्योंकि भाई तीनों पॉइंट सेम एलिवेशन पर हैं। और पास्कल बोलते हैं कि अगर कोई तीन पॉइंट सेम एलिवेशन पर हैं और इनके बीच में सेम स्टैटिक फ्लूइड भरा हुआ है तो तीनों पॉइंट पर सेम प्रेशर होना चाहिए, तीनों पॉइंट पर सेम प्रेशर होना चाहिए। इस बात को समझिए, बहुत ही गहरी बात है, आज तक कैपिलैरिटी लोग समझ नहीं पाते हैं, ठीक है। कॉन्केव साइड का प्रेशर आपका ज्यादा होता है as comparison to the convex side, ठीक है। तो यहां पर अगर एटमॉस्फेरिक प्रेशर है तो बेटा ये तो कॉन्वेक्स साइड है, कॉन्केव साइड है सॉरी, यहां प्रेशर ज्यादा होना चाहिए, मगर ये खुले आसमान पर है तो यहां एटमॉस्फेरिक प्रेशर दिखा रहा है। इसका मतलब है कि यहां का प्रेशर पी एटीएम से ज्यादा होना चाहिए। तो होता क्या है, प्रेशर को बढ़ाने के लिए आपको पता है प्रेशर का फॉर्मूला क्या होता है, प्रेशर का फॉर्मूला होता है rho into G into H, rho into G into H, ठीक है। तो प्रेशर को बढ़ाने के लिए क्या होता है, यहां पर आपको राइज देखने को मिलता है, और ये राइज आपका तब तक होगा, ये राइज आपका तब तक होगा जब तक यहां का प्रेशर जो है वो इस पॉइंट के प्रेशर से ज्यादा ना हो जाए। मतलब यहां प्रेशर ज्यादा होना चाहिए ना, कॉन्केव साइड पर प्रेशर ज्यादा होना चाहिए। तो ये क्या होगा, आपको राइज देखने को मिलेगा to, to get some more pressure on the concave side. इसको दूसरी तरीके से और सिंपलेस्ट फॉर्म में अगर आपको समझना है ना तो आप ऐसे समझ सकते हो, because of strong adhesion, क्योंकि वाटर है, वाटर का एडहेसिव फोर्सेस ज्यादा होता है किसके साथ, ग्लास के साथ, तो क्या होता है यहाँ पर फ्लूइड चढ़ने लगता है, एक स्ट्रॉन्ग एडहेशन की वजह से फ्लूइड चढ़ने लगता है, जिसकी वजह से आपको राइज देखने को मिलता है। ऐसे भी समझ सकते हो। अगर कैपिलरी राइज देखने को मिल रहा है, किसकी वजह से देखने को मिल रहा है, एडहेशन की वजह से, ठीक है। ये तो मॉलिक्यूलर लेवल पर बात हो गई, माइक्रोस्कोपिक लेवल पर बात हो गई, ठीक है, मगर हम माइक्रोस्कोपिक लेवल पर कैलकुलेशंस नहीं कर सकते, हम माइक्रोस्कोपिक लेवल पर कैलकुलेशन नहीं कर सकते। यहां पर मान लो, अभी सुनते रहो मेरी बात तभी क्लियर होगा, वरना ये कभी भी क्लियर नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो ये आपको क्या मिला, मान लो कि ये एच राइज आपको देखने को मिला वाटर के केस में, ठीक है, वाटर के केस में। बेटा जितना मुझे हिंदी आता है मैं बोल रही हूँ, इसके अलावा मुझसे जीरो एक्सपेक्टेशन रखना, ठीक है, इसके अलावा मुझसे जीरो एक्सपेक्टेशन रखना, क्योंकि मुझे इतनी हिंदी आती है। इसके अलावा जो मुझे चीज़ आती नहीं है वो मैं कैसे करूँगी, ठीक है। अब इसके, इससे किसके साथ बैलेंस कर पाओ, मैनेज कर पाओ तो पढ़ो, वरना कोई बात नहीं। अब मैं कैसे पढ़ाऊं बताओ, जो चीज़ मुझे आती नहीं है वो आप मुझसे मांग रहे हो, मैं कहाँ से दे दूं। अब देखो जरा, अगर मैं वाटर की जगह मरकरी फिल कर दूं, यहाँ पर वाटर, वाटर की जगह मरकरी, मान लो यहाँ पर मरकरी ले ली, तो मरकरी का कोहेशन ज्यादा होता है, एडहेशन कम होता है। तो जैसे ही ये ग्लास के कांटेक्ट में आती है तो अपने आप को सिकोड़ लेती है, मतलब नीचे चली जाती है, not interested to make a bond, ठीक है, not interested to make a bond with the glass. तो जैसे ही आप कांच का ग्लास, कुछ कांच की ट्यूब, एक नली को यहाँ पर लेके आते हो, एक नली को यहाँ पर लेके आते हो, ठीक है, तो क्या होता है, यहां पर आपको क्या देखने को मिलेगा, देखो जरा ध्यान से, फ्लूइड जैसे ही कांटेक्ट में आएगा तो फ्लूइड कहेगा भाई we are not interested to make a bond, मैं बॉन्ड बनाने में इंटरेस्टेड ही नहीं हूं। अगर ये बॉन्ड बनाने में इंटरेस्टेड ही नहीं है तो आपको क्या देखने को मिलेगा, जैसे ही ग्लास की नली पास में आएगी तो फ्लूइड नीचे उतर जाएगा, फ्लूइड नीचे उतर जाएगा और उल्टा मिनिस्कस आपको यहां पर देखने को मिलता है। This is known as the H, ठीक है, this is known as the H. इतना आपको कैपिलरी फॉल देखने को मिलेगा। तो ये जो राइज और ये जो फॉल है, इसी को ही हम क्या बोलते हैं, कैपिलरी इफेक्ट बोलते हैं। राइज और फॉल, इसमें आपको स्ट्रॉन्ग एडहेशन देखने को मिला और इसमें आप अगर देखोगे तो कोहेशन काफी ज्यादा है, कोहेशन काफी ज्यादा है as comparison to the adhesion, ठीक है, as comparison to the adhesion. अब मेरी बात ध्यान से सुनियो, क्योंकि अभी मैं थोड़ी ही देर के बाद आपको ये लिखवाने वाली हूं, capillary effect is due to surface tension. ये बात को समझना बहुत मुश्किल होता है, वरना जनरली बच्चे कोहेशन एडहेशन में फंसे रहते हैं कि कैपिलरी राइज कैपिलरी फॉल हमको तो कोहेशन की वजह से दिखा, हमको तो एडहेशन की वजह से दिखा। आपको ये बात समझना है अगर surface tension, अगले दो मिनट कंसेप्ट पर फोकस करो।
ठीक है। यहाँ पर शेप ऑफ द मेनिस्कस आप देख सकते हो ऐसा बना है, और यहाँ पर शेप ऑफ द मेनिस्कस ऐसे, इसमें राइज देखने को मिलेगा, इसमें आपको फॉल देखने को मिलेगा। बहुत ही इजी भाषा में समझाया है। कॉन्केव कॉन्वेक्स साइड के प्रेशर को भी हटा दिया आज मैंने, एकदम सिंपल भाषा है कि कोहेशन ज्यादा होगा तो फ्लूइड क्या होने वाला है, इस नली में चढ़ने वाला है। ही like this is very interested, water जो है बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड है एडहेसिव फोर्सेस बनाने में, तो ऊपर चढ़ जाएगा। यहां पर क्या है, स्ट्रॉन्ग कोहेसिव बॉन्ड्स हैं, कोहेशन ज्यादा है ना, एडहेशन कम है, तो यहां पर मरकरी बिल्कुल भी ग्लास के साथ कोई भी ताल्लुक रखने में इंटरेस्ट नहीं लेगी, फॉल कर जाएगा। कैविटेशन कंसेप्ट मैं आपको वेंचुरी मीटर के साथ पढ़ाऊंगी और वहीं पर वेपर प्रेशर का भी कंसेप्ट बताऊंगी, ठीक है। वहां बताना ही रहता है तो फिर मैं यहाँ प्रॉपर्टीज में नहीं पढ़ाती हूँ, ठीक है। क्यों होता है ऐसा? क्योंकि फ्लूइड का आपको नेचर समझना पड़ेगा। फ्लूइड के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, मॉलिक्यूल्स के बीच में, सेम मॉलिक्यूल्स के बीच में कोहेसिव बॉन्ड्स बनते हैं। डिफरेंट डिफरेंट मॉलिक्यूल, जैसे कि ग्लास का मॉलिक्यूल और मरकरी के मॉलिक्यूल के बीच में जो बॉन्ड होगा वो एडहेसिव बॉन्ड होगा। तो ये मॉलिक्यूल्स का बिहेवियर होता है, हर लिक्विड की अपनी प्रॉपर्टी होती है कि वो स्ट्रॉन्ग कोहेशन शो कर रही है या स्ट्रॉन्ग एडहेशन शो कर रही है। जैसे वाटर है, ग्लास के साथ स्ट्रॉन्ग एडहेशन शो करती है, तभी वाटर ग्लास को गीला कर देता है। मरकरी ग्लास को गीला नहीं करती है, मगर वही मरकरी का कांटेक्ट सिल्वर से करा दो, मरकरी का कांटेक्ट एल्यूमिनियम से करा दो, मरकरी का कांटेक्ट गोल्ड से करा दो, बढ़िया वेट करेगा सरफेस को, क्योंकि वहां पर फिर एडहेशन बढ़ जाता है। तो मरकरी जो स्ट्रॉन्ग कोहेशन शो कर रही है, स्ट्रॉन्ग कोहेसिव फोर्स शो कर रही है, वो ग्लास के साथ कर रही है, हमेशा नहीं करेगी। अगर ग्लास की जगह यहीं पर आप बीकर जो है एल्यूमिनियम का लिया आओ, सिल्वर का लिया आओ, गोल्ड का लिया आओ, जो मरकरी है वो आपको राइस की तरह दिखाई देगी, जो मरकरी है वो आपको स्ट्रॉन्ग कोहेसिव बॉन्ड्स की जगह स्ट्रॉन्ग एडहेसिव फोर्सेस को दिखाई देगी, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। आगे समझो मेरी बात। अगर यहां पर मेनिस्कस को ऑब्जर्व करोगे तो मेनिस्कस को ऑब्जर्व करो जरा ध्यान से, एंगल को देखो जरा। अगर मैं मेनिस्कस पर एक छोटा सा टेंजेंट, चलो यहां पर डाल देते हैं टेंजेंट, ठीक है, यहां पर जगह ज्यादा है, तो एंगल देख सकते हो आप, ठीक है। तो जब भी कभी राइज देखने को मिलेगा, जो थीटा है वो 90 डिग्री से कम देखने को मिलेगा। यहां पर देखो, जब भी कभी आपको फॉल देखने को मिलेगा तो जो थीटा है वो 90 डिग्री से ज्यादा देखने को मिलेगा, ग्रेटर देन 90 डिग्री आपको एंगल देखने को मिलेगा, ठीक है। इधर आपको स्ट्रॉन्ग कोहेशन दिखा, इधर आपको स्ट्रॉन्ग एडहेशन दिखा, ठीक है, स्ट्रॉन्ग कोहेशन, स्ट्रॉन्ग एडहेशन। मगर ये बात हम किसके बेसिस पर कर रहे हैं, मॉलिक्यूलर लेवल पर। जो बॉन्ड्स बन रहे हैं वो मॉलिक्यूल्स के बन रहे हैं, cohesive force, adhesive force molecules के बीच में आ रहे हैं। मॉलिक्यूल्स के बेसिस पर हम कैलकुलेशन नहीं कर सकते, माइक्रोस्कोपिक के बेसिस पर हम कैलकुलेशन नहीं कर सकते। कैलकुलेशन हमेशा macroscopic view point of view, point of view से होती है। मतलब क्या है, अब अगर मैं देखना चाहूं कि ये कितना राइज हुआ है, आप क्या करो, इतना इतना जो राइज है ना, इसके अंदर जितना फ्लूइड चढ़ा है इसको अलग से बना लो। ध्यान से देखो जरा, ध्यान से देखो जरा, इसको अलग से बना लो आप, ठीक है, अलग से ऐसे आप यहाँ पर बना लो। इस सरफेस पे क्या आ रहा है, surface tension. इस सरफेस पे क्या आएगा, surface tension आएगा, ऐसे surface tension आएगा, ऐसे surface tension आएगा। एंगल कितना आ रहा है देखो जरा, वर्टिकल से एंगल कितना एंगल बन रहा है, थीटा एंगल बन रहा है, अभी मैंने दिखाया, this is the theta angle, this is the theta angle. इसमें क्या है, इसमें फ्लूइड आपका चढ़ा था, चाहे राइज लेके निकाल लो चाहे फॉल लेके निकाल लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। जितना फ्लूइड है उसका वेट तो नीचे ही लगेगा। और इसी के साथ साथ अगर आप राइज देखोगे तो कितना राइज हमने कंसिडर करा, एच राइज यहां पर कंसिडर करा, this is the H rise, ठीक है। अब इसको अगर आप ऑब्जर्व करोगे ना तो ये सर्कुलर इन नेचर है। ऐसा मत सोचना, ऐसा मत सोचना कि भाई एक इधर से कंपोनेंट टूटेगा एक इधर से कंपोनेंट टूटेगा, नो, ऐसा नहीं होगा। अगर आप इस मेनिस्कस को देखोगे तो इसकी सरफेस पर हर तरफ से, हर तरफ से, हर तरफ से, हर तरफ से थीटा एंगल पर क्या आने वाला है, surface tension आपको देखने को मिलने वाला है, ठीक है, हर तरफ से। तो एक ही वर्टिकल कंपोनेंट टूटेगा जो कि क्या होने वाला है, सिग्मा कॉस थीटा। एक ही वर्टिकल कंपोनेंट टूटेगा जो क्या होने वाला है, सिग्मा कॉस थीटा, क्योंकि ये कोई दो फोर्सेस नहीं है, पूरे एक कटोरा ले लो इस तरीके से, ऐसे मेनिस्कस बन गया, इसके चारों ओर, चारों ओर, चारों ओर surface tension है, तो एक ही कंपोनेंट टूटेगा वर्टिकल वाला सिग्मा कॉस थीटा। जो हॉरिजॉन्टल टूटेगा वो क्या होगा, आ, वो बेसिकली किसी काम का नहीं है, क्योंकि हम यहाँ पर वेट को कंसिडर कर रहे हैं। वेट का फॉर्मूला क्या होता है, rho into G into V, ठीक है ना, rho into G into V. तो वेट की कितना हो जाएगा, रो हो गया, जी हो गया, वी को क्या लिख सकते हैं, pi by four D square, ये तो कैपिलरी ट्यूब का डायमीटर हो गया, और राइज कितना हुआ है, एच हुआ है, ठीक है। आप क्या कर सकते हो, इक्विलिब्रियम की कंडीशन में लिख सकते हो कि जो सिग्मा कॉस थीटा होगा that will be equal to the weight of the body. देखो दोनों एक दूसरे को बैलेंस करेंगे ना, वेट नीचे surface tension फोर्स ऊपर, तो ये हो जाएगा सिग्मा कॉस थीटा बराबर, इसको क्या लिख देंगे, रो इंटू जी इंटू कितना हो जाएगा, pi by four D square into H. यहां से जरा एच निकालियो, जैसे ही आप एच निकालोगे आपको मिलेगा फोर सिग्मा कॉस थीटा। अच्छा surface tension है ना, ये फोर्स ले लो, पाई इंटू डी का मल्टीप्लाई भी करा लो, पाई इंटू डी का मल्टीप्लाई भी करा लियो, क्योंकि ये तो surface tension है। surface tension फोर्स कितना होगा, surface tension into length of the interface, length of the interface भी आपको यहां पर लेना पड़ेगा, ठीक है ना। ये surface tension है और फॉर्मूला क्या होता है surface tension का, फोर्स अपॉन एरिया। तो फोर्स कितना, force per unit length basically, तो फोर्स कितना होगा, sigma into L. Length of the interface क्या है, ये पेरीफेरी पाई इंटू डी।
ठीक है, तो यहाँ से पाई डी पाई डी कैंसिल कर दो, four sigma four sigma cos theta, pi D pi D cut गया, आपको मिल गया रो इंटू जी, और साथ में क्या बच गया, एक डायामीटर बच गया। ये आ गया कैपिलरी राइज। अब अगर ये पॉजिटिव मिल रहा है, देखो थीटा पर ही सब डिपेंड करेगा, इस पे थीटा क्या है, लेस देन 90 है, पॉजिटिव होगा, फॉल में ग्रेटर देन 90 है, नेगेटिव होगा। तो हमेशा ध्यान रखो एच की वैल्यू अगर पॉजिटिव मिली तो राइज देखने को मिलेगा। एक बात सुनते हुए जाओ, बहुत इंपॉर्टेंट बोलनी है, अभी बोली नहीं है। अगर आप, अगर आप माइक्रोस्कोपिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखोगे तो capillary rise and capillary fall आपको due to cohesion and adhesion दोनों नजर आता है। बात समझ आ रही है? जब भी कोई पूछता है कि कैपिलरी राइज और फॉल क्यों हुआ, due to strong cohesion and adhesion, दोनों रीजन है, चाहे राइज की बात कर लो चाहे फॉल की बात कर लो, बोथ आर द रीजन। मगर अगर मैक्रोस्कोपिक पॉइंट ऑफ व्यू से आप सोचोगे तो capillary rise and fall is because of the surface tension, क्योंकि क्वांटिटेटिव अगर आप देखोगे, क्वांटिटी वाइज अगर आप देखोगे तो मैंने इसको surface tension फोर्स के बराबर किया। डेली लेक्चर होगा टिल एट्थ ऑफ अगस्त। आई बात समझ में? जल्दी से मुझे बताइयो। तो हमेशा ध्यान रखियो, आपका जो exam है ना वो थोड़े गलत क्वेश्चन को भी प्रमोट करता है। आपका जो exam है वो थोड़े गलत क्वेश्चन को भी प्रमोट करता है। वो कहता है कि कैपिलरी इफेक्ट surface tension की वजह से है, क्योंकि वो सिर्फ क्वांटिटेटिव पॉइंट ऑफ व्यू को कंसिडर कर रहा है, वो सिर्फ क्वांटिटेटिव पॉइंट ऑफ व्यू को कंसिडर कर रहा है। ध्यान रखियो, ठीक है। तो यहां पर एक चीज समझ लो, द राइज और fall of the liquid in the capillary tube, in the capillary tube, जिसका डायमीटर क्या होगा, लेस देन 10 mm होगा, due to, due to surface tension, due to surface tension, due to surface tension is called, is called capillary effect. इसी को ही हम क्या बोलते हैं, कैपिलरी इफेक्ट बोलते हैं। और ये जो कैपिलरी इफेक्ट है ये, अ, एंगल पर भी डिपेंड करती है, रोजी पर भी डिपेंड करती है। रोजी को हम स्पेसिफिक वेट भी बोल सकते हैं, उस पर भी डिपेंड करेगी, डाया पर भी डिपेंड करेगी और surface tension पर भी डिपेंड करेगी। ठीक है, आगे बात समझ में? यहां पर फ्लो की बात नहीं हो रही है बेटा जी, फ्लो की बात नहीं हो रही है। यहां पर फ्लूइड हमने बीकर में लिया है, स्टैटिक फ्लूइड की बात हो रही है। ठीक है जी, तो मैक्रो पॉइंट ऑफ व्यू से, मैक्रोस्कोपिक पॉइंट ऑफ व्यू से बात करोगे, surface tension is responsible, क्योंकि surface tension क्वांटिटेटिव, अ, जो राइज और फॉल है क्वांटिटेटिवली वो surface tension ही डिफाइन कर रहा है, क्योंकि हमने वेट को surface tension के बराबर ही करा है। मगर माइक्रोस्कोपिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखोगे तो cohesion adhesion both are responsible, मगर वो आपके exam में नहीं पूछेगा, पहले ही बता दिया, आपके exam में पूछेगा मैक्रोस्कोपिक पॉइंट ऑफ व्यू ही है, ठीक है। हाँ कर सकते हो, अगर आप ग्लास ट्यूब को रिप्लेस करके सिल्वर ट्यूब लगा दोगे तो आपको ये जो फॉल दिख रहा है ना, ये, ये चेंज हो जाएगी कंडीशन, क्योंकि, अ, सिल्वर के साथ जो मरकरी है वो एक अच्छा एडहेसिव बॉन्ड्स को रिप्रेजेंट करता है, अच्छा एडहेसिव बॉन्ड्स बनाता है, ठीक है। तो आज ये जो हमने डिस्कस करा, this is all about fluid property. एक छोटा सा क्वेश्चन यहाँ पर दे रही हूँ, फटाफट करके दिखाइयो, फटाफट करके दिखाइयो। Newton's law of viscosity states that, Newton's law of viscosity क्या बताता है? चमक गया, बहुत ही बढ़िया। <laughs> बस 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 दो मिनट और दे दो, मैंने भी कुछ नहीं खाया, मैं पांच बजे से पढ़ा रही हूँ। हाँ, क्वेश्चन किस टाइप से आएगा, जरा एक क्वेश्चन देख लो, लिखा हुआ है आपकी स्क्रीन पर, एक क्वेश्चन देख लो, लिखा हुआ है आपकी स्क्रीन पर, आंसर करिए जल्दी से। बहुत ही बढ़िया। Newton's law of viscosity, shear stress is directly proportional to the velocity gradient. बिल्कुल, shear stress directly proportional to velocity गलत है, shear stress directly proportional to shear strain ये भी गलत है। ये सही कब होता, जब रेट ऑफ शेयर स्ट्रेन लिख देता तो सही हो जाता, और ये भी आपका क्या है, गलत है। Option B will be your correct answer. ठीक है, बहुत ही बेहतरीन शानदार तरीके से चौहत्तर परसेंट लोगों ने सही आंसर दिया। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर यह रहा, viscosity of liquid decreases with increase in temperature due to, किसके कारण? कोहेसिव फोर्स के कारण, कोहेसिव फोर्स बढ़ने के कारण, घटने के कारण, मॉलिक्यूलर मोमेंटम घटने के कारण, मॉलिक्यूलर मोमेंटम बढ़ने के कारण। बताइए जल्दी से, ऐसे ही सवाल आएंगे जो दिखा रही हूं बस वही पूछा जाएगा। हाँ, रेट ऑफ शेयर स्ट्रेन होता तो सी सही हो जाता। ठीक है, अब फटाफट आंसर करियो। बहुत ही बढ़िया, शानदार, जबरदस्त, बेहतरीन बेहतरीन। ठीक है, viscosity ऑफ लिक्विड डिक्रीज होती है, टेम्परेचर बढ़ता है, कोहेसिव फोर्सेस वीक पड़ जाते हैं। कोहेसिव फोर्सेस क्या होते हैं? वीक पड़ जाते हैं। तो जितने भी लोग ऑप्शन बी बोल रहे हैं गलत हैं, और जितने भी लोग ऑप्शन ए बोल रहे हैं वो सारे के सारे क्या हैं, सही हैं, क्योंकि कोहेसिव फोर्स डिक्रीज कर जाएगा टेम्परेचर बढ़ाने पर, फ्लो इजी हो जाएगा, तो viscosity भी आपकी क्या होगी, घट जाएगी। ठीक है, अगला सवाल, The viscosity of water with respect to air, ये सवाल SSC JE में ऑलरेडी पूछा जा चुका है, इस वजह से लेके आई हूं, जल्दी से बताओ, आंसर करो भाई। 50 टाइम्स, 55 टाइम्स, बताओ जल्दी से। ठीक है, एक ये सवाल पूछा जा चुका है, तो जो पढ़ाया है ना सवाल उसी से आएगा। फ्लूइड प्रॉपर्टी में जितना कराया है उसको ध्यान रखियो, उसको ध्यान रखियो, ठीक है। Viscosity of water with respect to air is about, बहुत ही बेहतरीन, शानदार, जबरदस्त, एकदम मास्टर स्ट्रोक खेल रहे हैं आप सभी लोग। Option B will be your correct answer, ठीक है, option B will be your correct answer. पचपन दशमलव पाँच पाँच पड़ा है तो 55 सबसे नजदीकी आंसर आपका होने वाला है। एक बार अच्छा कंटेंट कंज्यूम करोगे उसके बाद क्वेश्चन पे सिर्फ टिक मारना ही रह जाता है, ठीक है। चलो, तो कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन बी सही है। अगला सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा, इसको और सॉल्व कर लो तो चीजें समझ आ जाएंगी। चलो, ये लास्ट क्वेश्चन है। लास्ट क्वेश्चन इस वजह से है क्योंकि न्यूटन्स लॉ ऑफ viscosity का भी क्वेश्चन एक बार देख लो कि क्या क्वेश्चन पूछा जाता है, और एक क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क के लिए दूंगी जो आप कल मेरे साथ डिस्कस करोगे, ठीक है। इसको ट्राई करो पहले। ये यू दे रहा है, यू यू दे रहा है, वेलोसिटी प्रोफाइल दी है, बोल रहा है shear stress 0.3 metre above the plate is k times, मतलब शेयर स्ट्रेस जो है वो y बराबर 0.3 पर जो है वो k times है, शेयर स्ट्रेस y बराबर 0.2। क्या ही बेहतरीन क्वेश्चन है, क्या ही बेहतरीन क्वेश्चन है। दो अलग-अलग लोकेशन पर शेयर स्ट्रेस का रिलेशन दिया है और पूछ रहा है कि k की वैल्यू बताओ। जाने दो मैम, अरे रुक जाओ भैया जी थोड़ा, जहां 3 घंटा क्लास देखी है 2 मिनट जरा तनिक प्रैक्टिस तो कर लो, है कि नहीं? 2 घंटा तनिक प्रैक्टिस तो कर लो, 2 घंटा नहीं 2 मिनट। मुझे भी जाना है, मुझे भी भूख लग रही, मेरी मम्मी भी इंतजार कर रही है मेरे फोन का, है ऐसे कैसे जाने दें। <laughs> बेहतरीन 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 आंसर करो। थ्री बाई सेवन, क्या ही बात है। देखो भाई ये हो जाएगा mu d u by d y, यही तो फॉर्मूला है, मगर d u by d y जब निकाल लेंगे तो y बराबर पॉइंट थ्री पुट कर देंगे। फिर लिखेंगे के टाउ की वैल्यू क्या है, फॉर्मूला क्या है, mu d u by d y, मगर जब d u by d y निकाल लेंगे तो y की वैल्यू जीरो पॉइंट टू पुट कर देंगे। म्यू म्यू चलते बनो, ठीक है। D u by d y कितना हो जाएगा, थ्री बाई फोर, वाई का डिफ्रेंसिएशन वन, वाई स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन टू वाई, और यहाँ पर y की वैल्यू आ जाएगी zero point three is equal to the, फिर से वैल्यू वही आएगी, के बाहर रखो माइनस टू वाई, मगर इस बार y की वैल्यू पॉइंट टू पुट करनी, पुट करिए जरा, three by four minus two into zero point three is equal to the k times, ये हो जाएगा three by four minus two into point two.
ठीक है, सॉल्व कर लो, ये हो जाएगा three by four minus point हटाओ जीरो देन दस बढ़ाओ, दो पंजे दस हो जाएगा तो आ जाएगा थ्री बाई फाइव, ठीक है, is equal to the K times ये हो जाएगा थ्री बाई फोर, फिर से पॉइंट हटाओ जीरो टेन बढ़ाओ फाइव से टेन, ठीक है, तो ये हो जाएगा टू बाई फाइव। एलसीएम ले लो बीस आ जाएगा, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, के आ गया, यहाँ पर भी एलसीएम ले लो बीस, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फोर टू ज़ा एट, तो के की वैल्यू कितनी आ जाएगी, बीस बीस घुस जाएंगे, मतलब खत्म हो जाएंगे एक दूसरे के साथ, ठीक है, पंद्रह में से बारह गया तीन और पंद्रह में से आठ गया सात, तो three by seven will be your final answer. सभी लोगों ने निकाल लिया, क्या ही बात है, क्या ही बात है, सब लोग कर लोगे, ठीक है। अगला सवाल, एक लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, इसको करना जरूरी इस वजह से है क्योंकि एक क्वेश्चन मैंने पहले वाले न्यूटन्स लॉ ऑफ viscosity से कराया, ठीक है, और दूसरा क्वेश्चन लीनियर प्रोफाइल, क्योंकि यहां पर अगर आप देखोगे, ठीक है, यहां पर अगर आप देखोगे तो वेलोसिटी प्रोफाइल नहीं दी है। अगर वेलोसिटी प्रोफाइल नहीं दी है तो फॉर्मूला क्या लगेगा, टाउ बराबर F by A mu V by H, ठीक है। ये मेरे साथ सॉल्व कर लो बस, उसके बाद जाने देंगे, पक्का पक्का जाने देंगे, ठीक है। मेरे बाद सर्वे शुरू होगा, आठ अगस्त के बाद सर्वे शुरू होगा, ठीक है। इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड है जिसकी viscosity, कौन सी viscosity दे रहा है, यूनिट से पहचानो, मीटर स्क्वायर पर सेकेंड, ठीक है। Specific gravity point eight eight, flow between two infinite horizontal plates है, तो एक प्लेट आपकी ये हो गई, दूसरी प्लेट आपकी ये हो गई, इनके बीच में चल रहा है और इनके बीच का जो गैप है 0.5 mm दिया हुआ है, ठीक है। वेलोसिटी देखो, एक प्लेट की वेलोसिटी पांच मीटर, पांच नहीं पॉइंट फाइव मीटर प्रति सेकंड दी हुई है। आपसे बोल रहा है फोर्स पर यूनिट एरिया निकालो, ठीक है। तो एफ बाई ए अपन लोगों को निकालना है, म्यू डायरेक्ट नहीं दिया है मगर हमें पता है काइनेमेटिक viscosity जो है डायनेमिक viscosity अपॉन density के बराबर होती है, तो आप काइनेमेटिक viscosity रख दो, density रख दो, वेलोसिटी रख दो, एच रख दो, आंसर आ जाएगा। काइनेमेटिक viscosity 7.4 दस की घात माइनस सात, बोलते बोलते भाई जी फेफड़े बाहर आ गए आज मेरे। 880 हो गया, वेलोसिटी कितनी हो गई 0.5 डिवाइडेड बाय एच कितना है 0.5 point five into ten to the power minus three, metre में चेंज कर लिया मैंने। एफ बाई ए बता दियो फिर घर जाइयो, एफ बाई ए बता दियो फिर घर जाइयो, कोई नहीं रोक रहा। <laughs> मेरी शादी नहीं हुई है, मैं एकदम निठल्ली वेली <laughs> फैकल्टी हूँ <laughs> जिसका कौन इंतजार नहीं कर रहा, ठीक है, इसलिए टेंशन मत लीजिए, मैं बहुत जीवन में खुश खुश हूँ। जल्दी से आंसर करो, क्या आंसर आ जाएगा? 0.65, बहुत ही बेहतरीन, 0.65 न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। आपने बोला इसलिए लिख दिया, आप गलत हो तो देख लेना, ठीक है, बस कैलकुलेशन सही कर लेना, आपने बोला है इसलिए लिख दिया। ये क्वेश्चन होमवर्क के लिए है, इसको हम कल डिस्कस भी कर लेंगे क्लास की शुरुआत में। और अब जो है ना सीधा आपको मैं बोलती हूँ गुड बाय, टाटा, खत्म, ठीक है, हो गया फिनिश, सब कुछ खत्म हो गया, बाय। <laughs> ठीक है, तो मिलते हैं आपसे अब डायरेक्ट कल। कल होगा महासंग्राम, क्योंकि कल हमें दो चैप्टर्स को टारगेट करना है, fluid static plus buoyancy and flotation, जिसमें बच्चे हर बार गड़बड़ाते हैं। तीन घंटा मेरे साथ पढ़ लेना, पंद्रह मिनट और एक्स्ट्रा रेडी रहना, सारी चीज़ें कवर हो जाएंगी। ठीक है, मज़ा आएगी नहीं आई भाई, फटाफट बता दो, उसके बाद क्लास ख़त्म करते हैं। Thank you very much for trusting on my content, and I am assuring you, you will get one of the best marks in the fluid mechanics, because मुझे पता है कि what I am sharing to you. ठीक है, चलो ठीक है, बहुत ही बढ़िया। ओहो ओहो ओहो, इतना सारा प्यार, क्या ही बात है, बहुत मज़ा आया। और जो फ्लूइड है ना, हिंदी इंग्लिश की कोई समस्या नहीं है, टेक्निकल सब्जेक्ट है, इसको क्या ही मैं हिंदी में बताऊं। ठीक है, ठीक है, चलो पीडीएफ आपको पीडब्ल्यू के एप्लीकेशन पर मिल जाएगी। और मेरे साथ अगर आपको कोई डिस्कशन करना है तो एट द रेट मैं एक लास्ट टाइम और ये टेलीग्राम ग्रुप लिख देती हूँ, जो भी बच्चे लास्ट में ज्वाइन करे हैं वो बेटा इस टेलीग्राम ग्रुप की मदद से मेरे से ज्वाइन कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं और आप अपने डाउट्स भी डिस्कस कर सकते हो। ठीक है, so thank you very much, good night, take care. मिलते हैं आपसे कल शाम सात बजे with two two very new chapters. First one is the fluid static and second one is the buoyancy and flotation. कल भी मचाएंगे, इसी एनर्जी के साथ क्लास में आइएगा, आपको सारी चीजें समझ आएंगी, आई प्रॉमिस। ठीक है, थैंक यू, गुड बाय।